हेलो एब्रीवन वेलकम अगेन इन लर्ण बिद दितिमन बच्चों आज हम स्टार्ट करें क्लास 10 चैप्टर नमबर 8 जो की जोगरफी का 1st चैप्टर है 10th क्लास का और जिसका नाम है जलसंजादन क्या एक्जाम के सबसे काफी इंपोर्टेंट होगा तो चलिए बिनादिरी के स्टार्ट करते हैं हमीजा की तरह कोशन नमबर 1 है आपका प्रित्वी पर धराते लिए छेत्र है उसमें कितना प्रितिसाद जल पाया जाता है तो उसमें 70% 71% जल पाया जाता है 29% इस ठल पाया हैं नेक कोशन प्रित्वी के संपूर्ण जल का कितना प्रितिसाद महासागरों में इस्तित है प्रित्वी में जो 71% जल पाया जाता है उसमें जो संपूर्ण जल को अगर 100% मान लिया जाए तो महासागरों में कितना प्रितिसाद है तो 97% जो जल है वो महासागरों में पाय ही है ना नेक क्वेशन पिर्थी पर उपलब महासागरी जल के सिवाए यानि खारे पानी के अत्रिक जल किस रूप में पाया जाता है जो पिर्थी पर उपलब महासागरी जल के सिवाए जो अत्रिक जल है खारे पानी के अत्रिक जल है वो किस रूप में पाया जाता है तो मु पिरूप में तोटल में उसमें जो तीन पर्सेंट वो आपका सुधन जल जो तीन पर्सेंट मौनलीया चाय करता है हूं उस पुर्ती सद भूमिगत है यानी जल जमीन के अंदर बैसा है और से सीख पुर्ती सद जल जो हमेगत जल की विवेस्था भी करता है सिंचाई भी हमें उसे कर ने और आर्थिक किया जा सकता है, तो वह है 1869 billion cubic meter जल, यानी 1889 billion cubic meter जल है, जो भारत में कुल उपयोग योगे जल मना जाता है, नए question, भारत में उपयोग किया जाने वाला कुल जल, 1123 billion cubic meter का कितना भाग सतही जल है, जो आपके भारत में, टोटल जल 1123 यानि 1123 बिलियन क्यूबिक मीटर का जो जल है वो भाग यूज किया जाता है उसमें सतही भाग कितना है उसका सतही भाग 690 बिलियन क्यूबिक मीटर जल है जो कि कैसा है सतही जल है यानि सतही के ओपर पाय जाता है से 433 बिलियन क्यूबिक मीटर भू जल है यान धर्ती के अंदर पाया जाता है 433 ब्लियन क्यूबिक जो हमारे भारत देश में यूज किया जाता है सन 2000 में भारत में जल की कितनी आवशक्ता संभावित बताई गई थी तो इसका आंसर है 635 ब्लियन क्यूबिक मीठे जल की आवशक्ता बताई गई थी 2000 में Next question, सन 2025 में भारत में जल की कितनी आवश्कता संभावित बताई गई है, तो यह आपका 1023 billion cubic meter जल है, आपका कितना है 1023 billion cubic meter जल Next question, भारत के पृसंप्रधानमति जवालला नहरू ने किसे आदोनिक भार्त का मंदर कहा था ये देखिए काफी important है बहुत सारे एक्जम्स में आ भी चुका है और ये फिर से भी आ सकता है और ये आप चोटी classic में आप ने इसको देखा है तो भारत के जो प्रतम प्रधार मनते थी जवालन लेरों उन्होंने आदुनिक भारत का मंदर किसे कहा था तो इसे बहुत देशी जल परियोजना को मुखह थे बांदों के लिए इस वक्त का यूज क्या था आदुनिक भारत का मंदर नेक कोशन, भारत में केंद्र सरकार द्वारा किन परियोजना को क्रियाणविन किया जा रहा है? भारत में केंद्र सरकार द्वारा किन जल परियोजना को क्रियाणविन किया जा रहा है? तो ये मुख्य जो जल परियोजना है वो हैं भाकडा नागल, रीहंद, दामोदर, हीरा तुम्भद्रा पर्योजना किन राज्यों के द्वारा संचालित की जा रही है। तुम्भद्रा पर्योजना किन राज्यों की संचालित की जा रही है। तुम्भद्रा पर्योजना किन राज्यों का संचालित की जा रही है। तुम्भद्रा पर्योजना किन राज्यों की संचालित की जा रही है। भारत देश की सबसे बड़ी जल पर्योजना कौन सी है। तो हम जानते हैं जो भाक्रा नागल डैम है। भाक्रा नागल जो है 1948 से जो 1963 तक इस पर्योजना पर करेक्षे तक किया गया इसका निर्माण किया गया था। भाक्रा नागल डैम का ये देश की सबसे बड़ी जल पर्योजना मानी जाती है। भाक्रा नागल कहां परिस्तित है। ये देखिए ये कौस्चन काफी भाक्रा नागल है, हीरा कुंड है। इनसे कंसर्णिंग जो कोस्टन है, सरदार सरोवर है। ये जो छोटे-चोटे डैम से इनकी बारे में बहुत ज़्यादा को टप किये जाता है। ये जनका अब इशी तरूप से डिटा याद रखिएगा। भाक्रा नागल कहां पर इसे थे थे? 17 नदी पर किस नदी पर है? 17 नदी पर है, हिमाचल परदिश राज्यमें में है और बिलास्पूर के निकर ये है। बाक्रा नागल किसकी पंजाब हर्याना तथा राजिस्थान? नेक कोशन, भाकडा नागल परियुजना का उद्दीश है क्या है? तो भाकड़ा नागल परिजना का उद्धिश है 17 वही अमना के जो मद्धेवर्ती लाके हैं उनमें सिचाई, विद्धोत और पेजलापूर्ती यही इसका मुख्य उद्धिश यह है नेक क्वेशन भाकड़ा नागल परिजना के तहट कितने बांद वक कहां बनाए गए है ज़दे कि यह भाकड़ा बांद जो खुद है सबसे मुख्य वो 518.16 मिटर लंबा और 16.64 मिटर उंचा है दूसरा है नागल बांद जो भाकड़ा से 13 किलो मिटर नीचे है इसके अत्रिक जल को संशित करने ही तो भी निर्मिट किये गए है तो मुख्य जो बांद कौन से है भाकड़ा और नागल यह दो अलग अलग डैम है ठीक है भाकड़ा उपर बनाए गया है यह करीवन 518.16 मि से 17 करा स सबसे बड़ा बांध कहना है बाकड़ा नागल से किन नह्रों को विक्सित किया गया है तो भाकड़ा नहर सरहिंद नहर नागल नागल नहर, बिस्त दोवाब नहर और नर्वाना नहरें ये सभी क्या हैं ये भाक्रा नागल से निकली हुई नहरें हैं भाक्रा नहर, सरहिंद नहर, नागल नहर, बिस्त दोवाब नहर और नर्वाना नहरें नर्वाना नहरें काफी इंपोर्टेंट है इसे चाहिए के स्वितंतर भारत की पहली जल परेयोजना कौन सी है? देखे, जो आपका भागरान अगल डैम फेले से स्टार्ट हो चूपी थी लेकिन स्वात्रधिन पहली जल पार्योजना कौन सी है? दामोदर घाटी पार्योजना है जो 1948 में स्टार्ट हो थी पश्चिम बंगाल और जारकंड की संइख तो परिजना ये मानी जाती है पश्चिम बंगाल का सोख किसे कहा जाता है यह है दामोदर नदी क्योंकि दामोदर नदी को जब तक और्गनाइज नहीं किया गया इसलिए वज़े से इसको पश्चिम बंगाल का सोख कहा जाता था लेकिन फिलाल यही वर्दान साबित हो चुकी है नहीं क्योंकि दामोदर नदी से बाड़ प्रभावित छेत्र कितना है तो यह 18,000 वर किलोमेटर के लगवक्यों छेत्र है नहीं क्योंकि दामोदर नदी का किनंस्तानों से बैती है दामोदर नदी की साहिक नदिया कौन सी है दामोदर जो नदी है उसकी साहिक नदिया कौन सी है तो बाराकर, बोकारो और कौनार ये तीनों ही काफी इंपोर्टेंट हैं बाराकर, बोकारो और कौनार ये तीनों दामोदर नदी की साहिक नदिया है नेक कोईशन भारत द्वारा दामोदर घाटी निगम DBS की स्थापना अमेरिका की किस प्रयूजना के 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 प्रयूजन पे जानी जाती हैं, गांपर 오ंडर घाटी परिजना के तहत कितनी लंबी नहर परिणालि का विकास किया गया है, so यह आपके फचीन सो किलोमिटर राहूं का विकास कि इसमिं किया गया है, दामोदर घाटी परिजना के तहट कितने जल विद्दूत ग्रहों का निर्मान किया गया है दामोदर घाटी परिजना के तहट कितने जल विद्दूत ग्रहों का निर्मान किया गया है ने कोशिन दा मोदर घाटी परियूजना के अंतरगत कितने बांदों का निरुमाण किया गया है। किये गए हैं दामोदर गाटी प्रजुना के रह हिराकुन पर्योजना को किस राज्य में इस्थापित किया गया है। हिराकुन पर्योजना को कितनी लागत द्वारा निर्मित कराया गया है। हिराकुन पर्योजना को कितनी है। हिराकुन पर्योजना को कितनी है। और उसकी लंबाई अर्टालिस सो एक मीटर यानि लगभग लगभग पांच किलो मीटर के एक्विलेंट है। और 810 करोड घन मीटर जल संचित करने की इसकी कैपेसिटी है। हिराकुन पर्योजना में हिराकुन बांध के अलावा तिकर पड़ा वे नराज का जो बांधे हैं इनका भी निर्मान किया गया है। हिराकुन पर्योजना को कितने चर्णों में पूरा किया गया है। हिराकुन पर्योजना को हमने देखा कि दो चर्ण में पूरी हुई है। हिराकुन के पर्योजना में हिराकुन बांध रुमान करवाया गया। उसके अत्रिक दाहनी ओर से बोरगर नहर और दाहनी ओर से से संभलपूर नहर पिया लेग्विकशित की गई। हिराकुन पर्योजना में पर्थम चर्ण के तायथ कौन से कारी किये गया हुई हिराकुन पर्योजना ÖN 2 चर्ण में पूरुई तो इसके जो प्रिथम चर्ण था उसके तहित कौन से कारे किये गए हैं तो हीरा कुण बांध कर निर्मान करवाया गया दाहीनी ओर से बोरगर्ड नहर निकाली और बाई ओर से सेशन और संभलपूर नहर परिणाली विक्सित कर दी गई यह कारे प्रिथम चर्ण में किया गय 43 नमर कोशन है पूर्ट चंबल घाटी परियोजना किन राज्यों का संयुक्त तत्वाधान है यानि किन राज्यों के द्वारा यह जो चंबल घाटी परियोजना है किन राज्यों के द्वारा से नचालित की जाती है तो वो कौन से हैं राज्थान और मध्य प्रदेश जो पर्योजना है उसको कितने चर्णों में किया गया है तो चंबल घाटी पर्योजना का जो कारे है वो तीन चर्णों में किया गया है तो नेक कोशिन देखिए चंबल घाटी पर्योजना में प्रिथम चर्ण के तहत किये जाने वाले कारे थे चंबल घाटी जो पर्योजना का नर्माण किया गया था तो देखिए दो चीजें हैं मदह प्र्देशँ में मन्दसौर जिले में गंधी सागरबंद बनाय गया है तो इसमें कोशोन ये भी पूठ भोता गें 스가 buttons कहाँ बनाया गया तो मद्यप्रदेश में मन्ध्य सौर चिले अंतर और दूसरा सात में नहरी पिड़णाली का विकास भी किया गया था इसमें. नेक क्वेश्ण देखें चम्बल घाटी परज्ड़ में दित्यशन के gracinas के तारत किया बना रावत भाटा नाम के इस्थान पर राना प्रताप सागर बाद, कौन सा राना प्रताप सागर बाद? Next question देखिए, संबल घाटी परिजना में तिर्तिय चरण के तहत किये जाने वाले कारे थे, संबल घाटी में जो तिर्तिय चरण था, उसमें कौन से कारे किये गए थे, तो कोटा बूंदी जिले की जो सीमा है, कोटा बूंदी जो जिलों की जो सीमा है, सीमा चेत्र है, वहाँ पर जवाहर सागर पिकप बांद बनाया गया और विद्दुत ग्रहों का नर्मान किया गया, यहां से आपको यह समझना चाहिए, पिकप मुझे निशित पता है कि आप लोगों को निशित रुख से आता होगा पिकप बांद क्या होता है, लेकिन फिर भी में बता देता हूँ, जब ढाल वाले छेत्र होते हैं, वहाँ पर तो क्या है, पानी अपने आप ढहर के चला जाता है, लेकिन जब मान लेजे आपकी नहर नीची है, यह आपके जो जल स्रॉथ है, वो नीचा है, और आपको पहुंचाना उसको दूसरे ऐसी चोड़ा जाता है, तो इससे क्या होता है, तो इससे पानी का ढहलान बन जाती है, और वो सही जगे पोहुंच जाता है, तो इसलिए पिक अप बांध बनाये जाते हैं, पिक अप याइनि ऊपर उठाना एक तरीकी से, और विद्दुद ग्रहों का निर्मान किया गया, तो चमलगाटी प्रविजना के 33 चरण में कोटा बुंदी जिले की सीमा पर जवार सागर पिक अप बांध बनाया गया और विद्दुद ग्रहों का निर्मान किया गया, नेक कोशन देखी, इंद्रा गांधी नहर किस इस्थान से निकाली गई है, तो सतलज और रावी नदी का जो संगम इस्थाल है, वहाँ पर हरी के बेराज नम जगे जो है, वहाँ से इंद्रा गांधी नहर को निकाला गया है, सतलज और रावी नदी का संगम इस्थाल हरी के बेराज नम किसान से, नेक कोशन, इस्या की सबसे बड़ी मानव निर्मित नहर कौन सी है, इस्या की सब इंद्रा गांदी नहर की लंबाई कितनी है तो इंद्रा गांदी नहर की लंबाई कितनी है और इसके अलावा जितना भी भाग है वह राजिस्थान में है यानि 169 km पंजाब में, 14 km हरियाना में और सेष राजिस्थान में होता है इंद्रा गांधी नहर की जो लंबाई है कितनी है टोटल 649 km नेक क्योशन देखिए, आप इंद्रा गांदी नहर द्वारा राइस्थान में पेजल आपूर्ती की जाती है, कहां पर की जाती है पेजल आपूर्ती इंद्रा गांदी नहर से, तो 9 जिले, 39 कस्बे और 3461 गाओं में इसके द्वारा पेजल के आपूर्ती की जाती है, देखि इंद्रा गांदी नहर को कितने चर्णों में बनाया गया है इंद्रा गांदी नहर को कितने चर्णों में बनाया गया है इंद्रा गांदी नहर दो चर्णों में बनाया गया है इंद्रा गांदी नहर जो है उसको दो चर्णों में बनाया गया है राजिस्थान फीडर और से हरी के बैराज नम्मक किस्ताल से और कहां तक है यह होता है। महतवली से कहां तक है? महतवली से इसको आगे कहां तक ले जाए गया? मोहनगड के अंतिम बिंदू तक ले जाए गया? यह कितनी है? 445 किलोमेटर लंबाई है. कहां तक मोहनगड के अंतिम बिंदु तक ले जाए गया और इसकी 445 किलोमेटर लंबाई है ने कोश्चन देखिए इंद्रा गांधी नहर का राइस्थान में प्राकर्तिक ढाल किस दिशा में है तो इसका प्राकर्तिक ढाल है वो पश्चिम दिशा की ओर है यानि राइस्था इंद्रा गांधी नहर से कितनी लिफ्ट नहरे पूर की ओर निकाले गई है इंद्रा गांधी नहर से कितनी लिफ्ट नहरे पूर की ओर निकाले गई है देखिए आपको पता होना चाहिए इंद्रा गांधी जो नहरे आपको पता है प्राकर्तिक जो धलान है वो किस ओर है पश्चिम की और है, तो जब पूर्व की और हमें पानी ले जाना है, जिस साइट धलान नहीं है, तो हमें क्या करना होगा, लिफ्ट नहरे बनाने पड़ेंगे, तो जो इंद्रागांदी नहर से उससे लिफ्ट नहरे बनाई गई, पूरव की और और कितनी लिफ्ट नहरे न तो आपको पता हैं, इंदरा गांदी जो नहर है, उसके पश्यम दिसा की तरफ अंतराष्टी सीमाई हैं। और आपको पता है अंतराष्टी सीमा जो पश्रिम दिशा की ओर है और पश्रिम दिशा की तरफ ही ढलान है तो वहाँ पर यह साखें आसानी से निकल जाती है तो इस वज़े से पूरुप की ओर तो साथ लिफ्ट नहरों के द्वारा निकाला गया है लेकिन जो इस साइड में नो साखाए निकाले गई हैं से कितनी साखाए निकाले गई हैं नो साखाए नेक क्वेशन देखिए इंद्रा गांदी नहर द्वारा कितनी भूमी की सिचाई की जाती है इंद्रा गांदी जो नहर है उसके द्वारा कितनी भूमी की सिचाई की जाती है तो इंद्रा गांद जो नहर निर्मान जो है उसको किस स्थान तक बढ़ा दिया गया है तो इसका बाड मेर के गड़रा रोड तक इसको बढ़ा दिया गया है। माही बजाज सागर परियोजना किन राज्यों की संयुक्त परियोजना है तो यह आपके रायस्थान और गुजरात की संयुक्त परियोजना है जो 1971 में प्रारम की गई थी माही बजाज सागर परियोजना के निर्माण मुख्य उद्धिश से क्या था? माही बजाज सागर परियोजना के तहत रायस्थान में कौन सा बांध बनाया गया? तो देखिए माही बजाज सागर बांध ही इससे बनाया गया है इसके नाम से ही दिख रहा है हमें माही बजाज सागर परियोजना के तहत गुजरात में कौन सा बांध बनाया गया है? माही बजाज सागर जो बांध है उतरायस्थान में बनाया गया था लेकिन माही बजाज सागर परियोजना के तहत गुजरात में कौन सा बांध बनाया गया है? कौन सा बांध बना है? कडाना बांध नेक कुशन माही बजाज सागर परियोजना के तहत कागदी पिकप बांध कहा निर्मित किया गया है? जो माही बजाज सागर परियोजना है उसके तहत जो कागदी पिकप बांध है वो कहा निर्मित किया गया है? तो यह आपका माही बजासागर बांद से 500 मीटर नीचे ही बनाया गया है माही बजासागर बांद से 500 मीटर नीचे इसको बनाया गया है नहीं कुशन देखिए माही बजासागर परजना के तहट कितने विद्दुत ग्रहों का नर्मान किया गया है माही बजास सागर परिजना के तहत कितने विदूत ग्रहों का नर्मान किया गया है? यहाँ पर दो विदूत ग्रहों का नर्मान इसके तहत किया गया है। पर ये बांध बनाये गया है सदो अबनाई गया है तो देखिए दो नहरे इसे बनाई गई हैं तो देखिए बैद के बाएं और दाएं दोनों तरफ है नरूँ के घए ओरएं नरू परएं दो नहरे बनाई गई है डाई से की जाती है विसलपूर पर नाईratic किन इस चांथ हैं। पेज़ालापूर्ती की जाती है, यह काफी important question है, क्योंकि यह आपके राजधानी, यानि जैपूर से जुड़ा हुआ है, तो सवाई मादोपूर, जैपूर, अजमेर वे केकडी, सरवाड, ब्यावर और रास्ते मैने वाली बहुत सारे जो गाउं हैं, उन सभी को पेज़ाला पूर्ती की जाती है, विशलपूर परिजना के तहट, नेक question देखिए, विशलपूर परिजना के तहट, सिचाई किन स्थानों में की जाती है, विशलपूर परिजना के तहट, सिचाई किन स्थानों में की जाती है, तो यह आपका टॉंक जिले के 256 गाउं हैं, जहां पर परेज़ना केता है सचाई के लिए पानी अप्लब्द कराया जाता है टॉंग जी लेखे दोसों चिपन गाओं में विशलपूर परेज़ना केता है सचाई ही तो पानी दिया जाता है जाकम बांद के तहट बांद का निर्मान के सचाई ही तो जाकम बांद के तहट बांद का निर्मान कहां किया गया है जाकम बांद के तहट बांद का निर्मान कहां किया गया है तो जाकम बांद के तहट जो निर्मान किया गया है वो अनुग पूरा में जाकम नदी पर किया गया है जाखम बांद कहा बना है जाखम नदी पर है अनुपुरा में और ये कहा है तेरा किलोमेटर दूर नागरिया गाओं में पिकप नहर पर नाली का भी निर्मान किया गया है जाखम बांद के साथ में तेरा किलोमेटर दूर इसे नागरिया गाओं है और पे पिकप नहर पर ना तो देखिए, Somm, Ambar, Camla'y के नाम से भी समझ में आ रहा है। सौम क्या है? सौम आपकी नदी है, तो सौम नदी पर सौम, Ambar nAam का जो गाउँ हैं वहाँ पर इसका निमद क्या गया है? बांगाड शेत्र में सचाई हिदू उसका यूज किया जाता है। इसका उद्देश क्या है? बांगाड शेत्र की सचाई हिदू का यूज किया जाता है। बांगाड शेत्र की सचाई हिदू किया जाता है। इसका उद्देश क्या जाता है। बांगाड शेत्र की सचाई हिदू किया जाता है। जवाई जो बांग परयूजना है उसमें पश्चिम राजिस्थान में लूनी की सहयक नदी है जवाई आपको पता है। जो जवाई नदी है उस पर एरिन पुरा जो पाली में है वहाँ पर जवाई बांग बनाया गया है। जवाई बांग परयूजना के तहत किस छेत्र में सचाई की जाती है। नएक कोश्चन देखिए। पांचना बांध परयूजना क्या है। यह काफी इंप्रोटेंट कोश्चन है। यह एक बार आभी चुका है तो इसका याद रखिएगा। पांचना बांध क्या है? पांचना बांध आपकी करॉली जिले की है, जिसमें गोडली जिले की है? ये सब मिटी के बने वे बांध है. करॉली जिले में गोडला गाउं के समय पांच नदियों, बरखेडा, बद्रावती, माची, भैसावड व अटा. इनका जो संगम है, जल संरक्षन है, उसका टोडा भीम हिंडो और गंगापुर के जो गाउं है, उनके सिचाई है, तो इसका उपयोग किया जाता है. तो बचों, आपका ये चैप्टर का सेकंड पार्ट था, और लास्ट पार्ट और बनेगा इसका, जो तर्ब पार्ट होगा, जिसमें हम जो जल संरक्षन की जो चीजें हैं, जो आक्तियां बनाई जाती हैं हमारे राजस्तान में मुक्य तोर पे, बावरी है, जोहर है, टाका है, बेरी, खडीन, ये जीले, तालाब, कोशन नमबर 79, सिंदू सब बेता की खुजाई में प्राप्ट कौन सी अफसिस जल संरक्षन को द कूप है और नहरे हैं, जिस प्रकार की जो अफसिस हैं, सिंदू सब बेता में देखने को मिले हैं, जो जल संरक्षन की विदी को प्रदर्शित करते हैं, नेक कोशन देखी, कौटिल्या के अर्थसास के अनुसार, चंद्रगुप मौरे ने किस जील का निर्मान करवाया था तो उन्होंने किस जील का निर्मान करवाया है, सुदर्शन जील का निर्मान करवाया था, चंद्रगुप मौरे ने सुदर्शन जील का निर्मान करवाया था, नेक कोशन देखी, जल संरक्षन से सम्मदित निर्मान कौन कौन से हैं, जल संरक्षन से सम्मदित जो निर्मान और टांका, ये सभी कैसे हैं, ये सभी जल्स और रिक्षंड से सम्मदित निर्मान हैं, नेक कोशन देखी, राइस्थान के किस सहर को city of step wells कहा जाता है, यानि ऐसा सहर जो, ऐसे कोई, मालब सिध्धी वाले कूर का सहर किसको कहा जाएगा, अगर हिंदी में बात करें तो, वैस जो बूंदी है, उसको city of step wells कहा जाता है, क्योंकि city of step wells का मतलब, बावडी को हम कहते हैं, step wells, और क्यों कहते हैं, क्योंकि कुए के अंदर जब सिध्धी रुमाकरती बनी होती है, उतरने के लिए जब सिधिया बनी होती है, तो उसको बावडी कहा जाता है, राइस्थान में जो बावडी है वो सबसे जदा बूंदी में देखने को मिलती है तो बूंदी में जो बावडी की अधिकता है उसकी वज़े से बूंदी को City of Stepwells कहा जाता है Next question देखिए सामने तहा बावडी की आकरती किस प्रकार की होती है तो आकरती चतुसकोणिया होती है यानि चोकर होती है गोल भी देखने को मिलती है कही जगे पर गोल वर्तुल भी आकार की होती है और जल सौत का एक साधन होती है क्योंकि बिल्कुल क्वे जैसी होती है और काफी गहराई में होती है और इसमें अंगन नूबा भाग होता है जो सिढ्डियां लगी होती है जिसमें और सिढ्डियां जिस पर इस्थानी जल्देवता जो होते हैं उनकी मूर्तियां यहां देखने को मिलती हैं नेक क्वेशन देखिए राइस्थान के प्रिसिद बावडियां कौन कौन सी हैं तो देखिए तापी बावडी जोतपूर में हैं भंडारेज बावडी दोसा के अंदर विनाता बावडी चित्तार के अंदर और चांद बावडी आभा नेरी में यह सभी क्या हैं यह के पिरसिद्द तालाब कौन कौन से हैं तो राइसान के जो पिरसिद्द तालाब हैं उसमें हेमाबास तालाब पाली के अंदर है सरेरी और मेजा तालाब धीलवारा के अंदर है बांकिया और सेना पानी तालाब जित्वार में हैं और गड़ी सर और गजरूप सागर तालाब जो हैं वो जैसलमेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंग जील उदैपूर में हैं, तालचापर जील चूरू, बाकली बान, जालोर, टोडी सागर, टॉंक, सरदार समंद, पाली, नवलखा जील, बूंदी में और नौचो की जील रास समंद के अंदर थे, नौचो की जील भी आपका एक पार आ चुका है, और आना सागर जील भी आ जालोर में, टोडी सागर, टॉंक में, सरदार समंद, पाली में, नवलखा जील बूंदी में, और नौचो की जील रास समंद के अंदर है, नहीं कोशन देखिए, जल संरक्षण में, फिर पश्यमी राजिस्थान में, रेतीले स्थानों में, वर्षा जल का संच्चन करने ही नर्मित नाडियां होती हैं, जो जल संरक्षण के लिए, रेतीले स्थानों में, पश्यमी राजिस्थान के अंदर वर्षा जल को संच्चत करने के लिए बनाई जाती नाडियां होती हैं, कैसी होती हैं, तो देखिए, वो तालाप का वासिकता में छोटा रूप होती हैं, कैसी होती है वो तलाप का छोटा रूप होती है और सामने ताज चार से पांच मीटर गहरी भी होती है नएक कुछन देखिए पश्चिमी राइस्थान जल सनरक्षण हितु टांका का निर्मान आंत्रिक भाग में किसका लेप किया जाता है पश्चिमी राइस्थान में जल सनरक्षण हितु जो टांके का बनाए जाते हैं उसका जो आंत्रिक भाग होता है उसमें किसका लेप किया जाता है किसका राक और बजरी का क्यों किया जाता है ताकि पानी रिसका बाहर ना चला जाए तो किसका राक और बजरी का लेप किया जाता है नेक क्वेशन देखी टाका का निर्मान के लिए कितने गहरे गड़े खोद कर बनाए जाता है टाका जो है उसको निर्मान के लिए कितने गहरे गड़े खbor जाते हैं तो इसके लिए 5-6 मीटर गहरे गड़े खोजाते हैं घरिया खेत में और इसको बना कर इसके अंदर लेप कर दिया जाता है राक का और बजड़ी का उसके बाद सिक्क वपर से ढग दिया जाता है इस तर पहस्द भी ताकों का निवरंण काफी ज़्यादा मत्रह मिं किया गया है। यह दोर जहुआ और टाके के निवरंण में मुकटर क्या भिनेता है। जोहड़ और टांके दोनों दिखने में और करने में लगभाग एक जैसी दिखते हैं। लेकिन इन दोनों में क्या difference है, क्या अंतर है जोहड़ और टांकों में, तो जोहड़ और टांके में एक मुखे जो difference ये है, जो टांका होता है, उसको उपर से बंद कर दिया जाता है, लेकिन जोहड़ होता है, उसका जो मुख होता है, वो खुला होता है, बड़ा भी होता है सामने तोर पर और गोल भी होता है जब कि टाके में क्या होता है ओपरी भाग धका हुआ होता है यही इसमें मुख्य डिफ्रेंस है नेक क्विश्चन देखिए जोहर किस छेत्र में जल संग्रहन का मुख्य सादन है तो कौन सी छेत्र में है ये शेखावटी छेत्र में जोहर बहुत देखने को मिलती है और दूसरा हरियाना के अंदर जोहर काफी देखने को मिलती है जल संग्रेंड के लिए नेक क्वेशन देखिए तालाब या खडीन में आगोर की भूमे में पांच से च्छे मीटर के गड़े खोद कर किस जल संग्राह का आकरती का नर्मान किया जाता है तालाब या जो खडीन होती है उसमें जो भूमी होती है उसमें पांच से च्छे मीटर तक के गड़े खोद द कोई नेक क्रेसंट देखिए 2 ready या च्छोटी कोई का V teeth कितना होता है बेडिया जो छोटी कोई है उसका जो व्यास होता है सांवगे कितना होता है तो वह आपका 2-3 go सकता है 2-3 फिट तक होता है नैक क्रेस्टuit बेरी या छोटी कोई की दिवारों का निर्मान पत्थरों से क्यों किया जाता है उसका निर्मान किस से किया जाता है पत्थरों से किया जाता है और क्यों किया जाता है क्योंकि भूमी गजल जल है जो रिष्टा रहता है तो रिष्टे हुए भूमी गजल को एकर्टित करने ही लो, इसका दिवारों पर दिवारों को पत्थरों से बनाया जाता है Next question देख किं बेरी या चोटीकोई का अफ्योग किस मौसम में किया जाता है तो बेरी या चोटीकोई का अप्योग, घरिश्म रितु झूपने वड़ साजल सूपने के बात किया जाता है Next question बेरी या छोटी कोई सामय तहां तरह राहिस्तान में किन जिलों में पाई जाती हैं किन जिलों में पाई जाती है ये बार्ड मेर और जैसल मेर मेर ये देखने को मिलती है बाड मेर या जैसल मेर में देखने को ये मिलती है सामने तोर पे नेक क्वेश्टन देखीं खडी जलस अरक्षन तक्नीक सम्मंदित है खडी जो जलस अरक्षन तक्नीक है वो किसने बनाई थी या ये काफी important कोशिशन है करीं जरसरख्षण Weak TV इसे जूडु उड़ी हुई है किससे संबनंद था ऐसे ये आपके जो मध्य का लीन में सब्जाय की जो पालिवाल ब्राह्मान दें उनके द्वारा ये셔야खरीं जरसरख्षण तक्निक का ईप्योग किया अश्या प्रत्म उनन उनके द्वारा ये बनाई गई है खड़ी इंजल सेलेक्शन तखनीक तो ये question important है और ये आ चुका है मध्यकालीन में जैसल मेर के जो पालिवाल ब्रामन है उनके द्वारा खड़ी इंजल सेलेक्शन तखनीक का उपयोग किया गया था और ये जो है पेजल और किर्सी की सिचा जाती है किर्सी और पेजल ही तू खड़ी जल सेलेक्शन तखनीक का उपयोग किया जाता है कि पहाड़ों की नीचे ड़लानों पर दिवाने बना दी जाती है पहाडी बागों में, वरसा काल में जो जल वहरा होता है उसको ढालू बागों पर रोप दिया जाता है ? किसकी साइत ऐसे दिवारिया मेड लगा कर तो इस प्रकार की जो जलसनरक्षण तकनीक है, वो क्या कहलाती है? वो आपकी खड़ीन प्रक्रिया या खड़ीन तकनीक कहलाती है, ठीक है? नेक क्वेश्चन देखिए भारत सरकार द्वारा इस्थानिया अधार पर जल सरक्षन ही तो कौन सी यूज़ना लागू की है तो इस देखिए भारत सरकार ने जल सरक्षन के लिए जल करांती अभियान प्राणुम किया जल करांती अभियान भारा सरकार दोरा जल सरक्षन ही तो इस्टार्ट किया गया है नहीं कुश्चन देखिए राइस्थान सरकार दोरा इस्थानी आधार पर जल सरक्षन ही तो कौन सी योजना लागू की है तो वह आपकी मुख्य मंत्री जल स्वावलंबन योजना है जो चा बावर्य मंधिस जो निर्माण हैं जैसे की बावडिया हो गई हुए हो गए तलाब हो गए तो इनकी जो मरम्मद कारे हैं या फिर नए टाके खुदवाना यह सब क्या है यह मुख्यमन्ती जल्साव लंबन यूजना का मुख्यों देश्य हैं इनक्कॉशन देखिए मुख्यमंती जल स्वावलंबन परियोजना के थैत कितने गाउं को लाबहनवित किया जाना तैह हुआ है मुख्यमंती जो जल स्वावलंबन यूजना है उसमें एक निशित छेतर को ही टारगेट किया है तो उसमें कितने गाउं को माना है इसके लिए टारगेट तो यह आपके 21,000 गाओं हैं जिनको इससे लाबनवित करने का उदेश्य तेह किया गया है तो इसका मुख्यमंती जल स्वावलंबन परियोजना के वह है 21,000 गाओं को लाबनवित किया जाना तेह हुआ है तो बच्चों इसी के साथ आपका होता है यह चैप्टर समा अब क्लास 10 का चैप्टर नंबर 9 स्टार्ट करिए फर्स्ट नंबर कोशन है भारत जनसंख्या का कितना प्रतियक शुरूप से किरसी पर निर्भर है तो कितना निर्भर है चैप्वन पॉइंट 6 प्रतिशत है 7.6 प्रतिशत कई जगे पर हमें इसी इन ही बुक में देखने को मिलता है जहां 60 प्रतिशत दिया हुआ है तो देखिए पहली बात तो दोनों आप्शन आएंगे नहीं और अगर दोनों आप्शन आते हैं तो आपको 7.6 प्रतिशत पर क्लिक करना है ठीक है और इनके सकर 7.6 प्रतिशत ना आकर 60 प्रतिशत भी आता है तो वो भी आपके प्लिक किया जा सकता है बहरत के कुल सकल घरीलूतपाद यानि GDP का कितना प्रितिसत किरसी से प्राप्त होता है तो ये किरसी से 17.4% मांत्रा प्राप्त होता है जबकि ये कितना है 54.6% भाग कवर करती है तो ये बहुत ही ज्यादा कम है नेक कुश्चन करिए भारत में कृसी को रितों के आधार पर किस प्रकार वर्गी करत किया गया है भारत में कृसी को रितों के आधार पर किस प्रकार वर्गी करत किया गया है तो हम जानते हैं पढ़ते आ रहे हैं बचपन से खरीफ, रवी और जायत ये तीन करकार की फसलों के रूप में वर्गी करत किया गया है रेतों के आधार पर नेक कुश्चन देखिए खरीब की फसलों की बुवाई का समय होता है खरीब की फसलों की जो बुवाई होती है उसका समय कब होता है तो वो आपका जून से जुलाई में होता है और ये अप्टूर नवमर में कटाई कर ली जाती है इन फसलों की जून से जुलाई में खरीब की फसलों को बोया जाता है और अप्टूर नवमर में काट लिया जाता है खरीब की मुख्य फसलें कौन कौन सी हैं तो खरीब की मुख्य फसलें कौन कौन सी हैं तो खरीब की जो मुख्य पसलें हैं चावल, मक्का, बाजरा, बुंग, बाजरा, बुंग, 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 बुं कौन सि फसले निर्भर करती है, खरीब की, रभी की अजयत की, तो इसका enseñ है, खरीब की फसले मनसुन की वर्षा पर समने तोर पर निर्भर करती है, नेक ट्र dol careful देखिए, रभी की फसलों की बोवाई का समय होता है, नहीं बसल आ हैं जायत की फद्दों की बुवाई का समय होता है जायत की जो फद्दों होती है उनकी बुवाई का समय क्या होता है तो जायद की फसलों में फरवरी और अप्रेल महाई में बूई जाती है और जून जुलाई में एक काट ली जाती है और अप्रेल के महीने तक एक बूई जाती है और जून जुलाई में इनकी कटाई हो जाती है जायद की मुखे फसले कौन कौन से हैं? जायद की जो मुखे फसले हैं तरपूज, लौकी, ककड़ी, खीरा, यह मुखे तर हरी सबजें और जो चारी की फसले हैं वो मुखे तर जायद की उस फसलों के अंतरगत आती हैं नेक कुशन देखिए, भारत में किरसी विदियों के उपयोग के आधार पर फसलों को किन भागों में वर्गी करत किया गया है, तो यह आपके खाद्यान, वेबसाइक, बागानी और उद्धान फसले हैं, यह टोटल चार प्रकार हैं, किरसी विदियों के उपयोग के आधार खाद्यान जो खाई जाती है counselors when compared to stories उनको वैपसे माल के तर पर जिन फसलों का यूज किया जाता है उनको website प Dollar आग वागानी और उद्यान फसले इस तरह टos चार फसले हैं थो नेक क्योशन देखिए, भारत की जो मुक्य खाध्यान फसले हैं, वो कौन कौन सी हैं, भारत की जो मुक्य खाध्यान फसले हैं, वो कौन कौन सी हैं, तो आपकी चावल, केहु, मक्का, जुआर, बाजरा, जौन और दाले, ये सभी क्या हैं, भारत की मुक्य खाध्यान फसले ह तो आपको तीनों में ही एक ही जवाब देना है ठेक है और वो क्या है गन्ना कपास जूट तबाकू और तिलहन यह सभी क्या है यह आपकी website फसलें कही जाती है गन्ना आपके मुख्य तोर पे जो आपके सुगर मील से उसमें यूज होती है कपास आपके कुपड़े बनाने मे होती है जूट पीशी में होती है तबाकू आपके बहुत सारे प्रड़क्स बनते हैं तबाकू उसे दवाईयां भी बनती है और तेलहन आपकी जो तेल वगएर की जो निकालने की जो है उनसे सब क्या है इस सब ही टोटल में आके website फसले है नेक कोशन देखिए उद्ध्या ग्यहूं की फसल के लिए अनुकूल परिस्तितिया है तो क्या अनुकूल परिस्तितिया है उत्री भारत का समसीत ओष्ण भाग 10-25 cm तापान यहां पर ही हम पिछली वीडियो में गलत कर दिया था 10-25 cm का तापान होता है 25-35 cm वर्सा होती है और हल्की दोमट और चिकनी मिट कि में ग्यहूं की फसल को उगाया जाता है ने कुशन देखिए भारत में सरवादिक ग्यहूं किन राज्यों में पैदा होता है मैं जासार ओंपच्टार में और बिहार में ग्यहूं कि किन पैदा जाता है राइस्थान में गेहुं का उत्पादन किन जिलों में किया जाता है तो राइस्थान में गंगा नगर, हन्मानगर, अलवर, भरतपुर, जैपुर और कोटाई सबी क्या है यहाँ पर गेहुं का उत्पादन किया जाता है राइस्थान के अंदर नेक कुश्चन देखें भारत में गेहूं उत्पादन की दर्ष्टी से विश्ट में किस स्थान पर आता है ये तो भारत में भारत जो है विश्ट में तीसरे स्थान पर आता है और इससे पहले कौन है चीन और अमेरिका में भारत से ज़्यादा गेहूं का दवार होती है ठेक चावल की फसल के लिए अनुकूल परिस्तितियां क्या हो सकती हैं? गुष्ण कटे बंदिया भागों में पैदा होता है एक तो यह तापान 19 से 27 सेंटी ग्रेट होता है वर्णा 55 से 200 सेंटीमेटर के मद्य होती है चावल की फसल हे तो किस प्रकार की मिट्टी उप्युक्त मानी जाती है उसको चावल की फसल के लिए उप्युक्त माना जाता है और पहली जो होती है मांसून कालेंड फसल होती है उसको आमन कहा जाता है शीत कालेंड फसल को उसको आ जाता है और बोरो यह भ्रिस्म कालेंड फसल ठीक है तो ये तीनों समय, तीनों मसम में मुख्य तोर पर उगाई जाती है, मांसून कालीन में भी, सीथ कालीन में भी और ग्रिस्म कालीन में भी, और क्रम से इसको अमन, ओस और बोरो कहा जाता है, ठीक है, नेक कुशन देखिए, चावल की खेती को वर्ट्सबर पैदा होने पर भी खरीब की फसल क्यों कहा जाता है, देखिए, आपने देखा, इसमें तीन ग्रिस्म कालीन में भी हो रही है, मांसून कालीन में भी हो रही है, और आपके सीथ कालीन में भी हो रही है, लेकिन फिर भी इसको ऐसा क्यों कहा गया, कि ये खरीब की फसल है, जब खरीब की फसल बहा जाता है नेक वेशन देखिए भारत में किन राजों में मुक्रत है चावल की खेती की जाती है तो भारत में जो केती की जाती है पश्चिम बंगाल में 15.22% अंधर प्रदेश में 14.3% उद्धर प्रदेश में 11.83% उड़ीशा में 9.2% बिहार में 8% तमिलनाड में 8.2% इन्यासम, चतिसगर, जारकरण, महराष्ट, पंजाब आदी में भी इनको उगाया जाता है नेक वेशन देखिए राजथान में चावल उत्पादन किन जिलों में किया जाता है तो यह आपके गंगानगर, हनमानगर, कोटा और बूंदी जिलों में समय तोर पर देखने को म जिलता है नेक वेशन चावल उत्पादन में भारत का विश्व में किस इस्थान पर आता है चावल उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा इस्थान है तो आपका दित्य स्थान पर है इससे ज़्यादा पैदावार चीन के अंदर होती है तो चीन इसमें प्रिथमिस् देतिय स्थान पर भारत होता है विसमें, नेक कोशन, भारत में खरीब की फसलों में सरवादिक किस फसल का उत्पादन किया जाता है, तो चावल और मक्का का सरवादिक उपयोग किया जाता है, सरवादिक पैदावार की जाती है और जिसमें चावल भी पृतम है और मक्का दे बंठरगत ढला यह ज expect ऊप्योग पtsåड़ प्र inside dal इस पृप्रिकार के ऑप्योगे नियुक होग किया जाता है जो किस के दौरा सारप्रतम भारत में आई थी जो फसल है भारत में सरफितम कहां से आई थी, तो ये पूर्थगाली लेके आया थी, शत्रवी सदी के अंदर, शत्रवी सदी में पूर्थगाली द्वारा मक्का को भारत लेके आ रहाए गया है, मक्का की फसल हेतु किस प्रकार की परिस्तेतिया अनुकूल होती है, ये आपकी पंदर, बारा से पैंती सेंटी केटर अपमान इसके लिए जरूरी होता है, पचास से सौ सेंटी मिटर वर्षा, नाइट्रोजन युक्त गहरी मिटी जिसमें जल निकासी परियाप मात्रा में हो इस प्रकार की मिटी, इस प्रकार की परिस्तेतियां मक्का के लिए अनुकूल होती है, नेक क्वेशन, भारत में सरवादिक मक्का उत्पादन किन राज्यों में किया जाता है, तो सरवादिक उत्पादन देखे, आंधु परिदेस में 19.3%, करनाटक में 16.88%, राजिस्थान म 10%, गुजरात में 7% किया जाता है, और मध्य प्रिदेस और पंजाब में भी मक्का का उत्पादन किया जाता है, नेक क्वेशन देखे, राजिस्थान के किन जिलों में मक्का उत्पादन किया जाता है, तो आपका कोटा, बूंदी, बारा, जालावार, उदैपूर, डूंग नगर और हन्वानगर, यह सभी जिले ऐसे हैं, जहां पर मक्का उत्पादन देखा जाता है, नेक क्वेशन देखे, भारत का मक्का उत्पादन में विसमें कौन सा इस्थान है, भारत का मक्का उत्पादन है, विसमें कौन से इस्थान पर आता है, तो यह दस्वे इस्थान पर आता है, उत्पादन कम होने के कारण इसका निर्यात नहीं किया जाता है, मक्का का उत्पादन बहुत कम होता है, आवशक्ता के अनुसार, तो इस वज़े से इस फसल का निर्यात नहीं किया जाता है, यह याद रखिएगा, नेक क्योशन, बाजरा फसल का उप्योग किस प तो किया जाता है, नेक कोशन, बाजरा की खेती किस प्रकार की जलवायों में की जाती है, बाजरा की जो खेती है, वो किस प्रकार की जलवायों में की जाती है, आपको पता है, बाजरा सबसे ज़्यादा राइस्तान में होता है, तो यहां का मौसम और यहां की जलवायों कैसी इसकी एप संदाज अलगा सकते हैं, गर्म और सुस्क जलवाईयों में बाजरा की खेती की जाती है, और जून से अक्टोबर के मद्धे इसकी खेती सरवादिक होती है. बाजरा की खेती तो कितनी वर्षा वाले छेत रुप्यूक्त होते हैं? बाजरा की खेती तो इस चीज़ से आप समझ गये होंगे कि राजिस्थान में बाजरा सबसे ज़्यादा कहां होता है भारत के अंदर राजिस्थान में और विश्च बाजरा उत्पादन किन जलों में किया जाता है? तो राजिस्थान में जो बाजरा उत्पादन किया जाता है? नेक कोईचन देखिए भारत बाजरा उत्पादन भूमी उरुवरखता बढ़ाने के लिए बोया जाता है जो किस प्रिकार की जो फसल होती है वो उरुवरखता बढ़ाने के लिए Mुखे तोर पर बोया भी जाता है तो कौनसी वो फसल है जो आपके दलहनी फसले हैं जो हैं दलहनी जो फसले हैं उनको भूमी उरवरक्ता बढ़ाने के लिए भी बोया जाता है ठीक है? नेक कोशन देखिए कौन सी दलहन की फसले राइस्थान में रवी की फसले हैं? यानि रवी के मौसम में कौन सी फसले बोई जाती है दलहन की, तो मठर, चना और मसूर की जो फसले हैं, वो सामने तोर पे रवी के मौसम में बोई जाती हैं, और ये तीनों क्या हैं, दलहन की फसले हैं, नेक क्वेशन, कौन सी दलहन की फसले राइस्थान में खरीप की फसल ह रभी की फसल आपने देखी दलहन में जो खरीब की फसल हैं वो कौन सी हैं तो वो आपके मूँ, मौट, उरद और अरहर मूँ, मौट, उरद और अरहर ये क्या हैं ये खरीब की फसले हैं और दलहन हैं ये नेक कोईशन देखी, भारत में दलहन की फसलों में चनी की दाल कितना हिसा है, भारत में जो दलहन की फसले हैं, उसमें चनी की दाल का कितना हिसा होता है, तो यह आपका एक तिहाई हिसा, जो टोटल भारत में जो टोटल दलहनी फसले होती हैं, उसका एक तिहाई हिसा चनी की थेंग है? Next question भारत में उत्री भारत में किन राज्यों में दल्हन की फसनों का उत्पादन किया जाता है तो किन राज्यों में किया जाता है आपका पंजाब, हर्याना, राजस्थान, उतरपिदेभ, तर पष्षी मंगाल और मैदानी पच्ची मंगाल के मैदानी भागों में सामें तरफी क्या दाजाएं देखे बढ़त की बात आती है तो पंजाब जो मुखे जो खादान फसले सामें तौर पंजाब में देखने को मिजाएं कि वहाँ पानी की बहुतायत मातर में उकलब्दी होती है दूसरा जब राइस्थान की बारे में बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा फसलों के बारे में जब कोई अंसर नहीं आ रहा हो तो गंगानगर हर्मांगर साइड में आपको क्लिक कर दीजे, वह आपका सबसे बैस्ट आंसर होगा, इन केस अगर आपको अंसर नहीं आ रहा हो, ठीक है, तो इस चीज का, क्योंकि मैक्जिम का अंसर क्या है, गंगानगर है, तो चलिए, यहाँ पर बात हम कर रहे हैं तो भारत के बारे में, तो भारत में पंजाब, हरियाना, राइस्थान, उतरप्रदेश और पश्चिम बंगाल के जो मैदानी भाग है, उसमें दलहनी ठीक है, तो देखे, गंगानगर तो है, गंगानगर, हनमानगर, विकानेर के जो नहरी सिसाही छेत्रे हैं, उनमें भी यह इनका दलहनी पसलों का अउतपादन किया जाता है, एक कुश्चिम भारत में चनी की फसल के बास सर्वाधिक उतपादे दलहनी पसले कौन सी हैं? भारत में जो चनी की फसल है आपको पता है यह एक तिहाई फसल जो दलन है वो चनी की होती है फिर उसके बाद जो सरवादी फसल सबसे ज़्यादा बुई जाती है और अरहर की फसल जौर बाजर और राई के साथ बुई जाती है कब बुई जाते हैं? ज़ार बाजर और राइ के साथ बोई जाती है नेक क्योशन देखें भारत में अरहर की फसल का सरवादी कुथपादन किन राज्यों में होता है? तो अरहर की फसल आप महराषट में सबसे ज़्यादा होती है पिर्थमिस्तान पे आता है, उत्रप्रदेश में दूसरा सबसे ज़्यादा होता है, कर्णाटक तिर्थिय इस्तान पे आता है और बिहार, मद्ध प्रदेश और आंध प्रदेश में ये भी अरहर की फसल की जाती है भारत में उडद में मुंग को ज्वार, बाजर, और कपास के साथ किस भाग में बोया जाता है बादन में राजस्थान का भारत में कौन सा इस्थान है, तो कौन सा इस्थान है, ये प्रिथमिस्थान पर आता है, राजस्थान के अंदर भारत में जो मुंग होती है, उस राजस्थान में सरवाधिक पैदावार राजस्थान के अंदर होती है, ठीक है, नेक क्वेशन द यहां पर क्या है मूं का सरवाधिक उत्पादन किया जाता है नेक क्वेशन देखिए राइस्थान में उड़त का उत्पादन किंजिलों में किया जाता है तो यह आपके हाड़ोती में पोटा बूंदी भीलवाडा छेतर में होता है तथा मिवाड में छित्तौर उदयपूर भीलवाडा और दक्षिन राइस्थान में बास्वाडा में इसका उत्पादन किया जाता है नेक क्वेशन देखिए राइस्थान में मसूर उत्पादन किंजिलों में किया जाता है तो पूरी राइस्थान में अलवर भरतपूर और धौलपूर के अंदर यह होता है और मुद्रदाइनी पसले भी कहते हैं वो कौन सी हैं तो यह आपकी गन्ना कपास, तिलहन, जूट और तंबाकु यह मुख्य वबसाइक फसले हैं गन्ना कपास, तिलहन, जूट और तंबाकु. नेक कोईशन, भारत में सरवादिक बोई जाने वाली मुद्रदाईनी फसल कौन सी है, यानि वेबसाइक फसल कौन सी है, तो आपकी गन्ना है, गन्ना आपकी सुगर मील में यूज होती है, अलकोहल बनाने में भी यूज की जाती है, तो इस तरहे गन्ना जो है, वो आपकी सर जवादिक बोई जाने वाली जो वेबसाइक फसल है नेक कोईशन देखिए गन्ना भारतिय मूल का पौदा है जो किस वनस्पति का वनसज माना जाता है गन्ना जो है भारतिय मूल का पौदा है यह हम जानते हैं तो यह किस वनस्पति का वनसज माना जाता है हम जानते हैं कि ग गन्ना जो है बास का वनसज माना जाता है बास की जो बनसपती उसका वनसज माना जाता है गन्ना को नेक कोईशन देखिए गन्ना उत्पादन में भारत का विस्व में कौन सा इस्थान है गन्ना उत्पादन में भारत का विस्व में कौन सा इस्थान है तो भारत का यहां पर प्रिथम इस्थान है विस्व का जो 50% गन्ना है वो केवल भारत में होता है भारत के अंदर विस्व का 50% गन्ना केवल भारत में ही होता है इसलिए विस्व में प्रिथम इस्थान पे है नेक क्वेशन देखिए गन्ना उत्पादन ही तो अनुकूल परिस्थितिया है भारत मे कौन सी परिस्तितियों में होता है यह उस्ट का टीवंद यह भागों में होता है एक तो यह 15 से 40 डिगरी सेंटीग्रेट का टेंपरिचर इसको चाहिए होता है 100 से 200 सेंटी मिटर का वर्षा चेतर इसके लिए उक्युक्त होते हैं और नदी घाटी चेतर की जो नमी उक्त मिट्टी है जो चिकनी और दोमट और कछारी मिट्टी है वो इसके लिए सरवाधी का नुकूल होती है गन्नी की पैदावार चेतर की दर्ष्टी से उत्री भारत अग्रणी है गन्नी की जो पैदा होती है उसमें जब चेतर की बात की जाए तो कितनी चेतर में बोया जाता है तो गन्ना उत्री भारत में ज्यादा चेतर में बोया जाता है लेकिन पैदावार दक्षिन भारत में होती है पैदावार जो होती है टोटल पैदा जो होती है वो दक्षिन भारत में ज्यादा होती है जब कि छेत्र की दर्ष्टी से देखा जाया तो उत्री भारत में ज्यादा छेत्र फल में बोया जाता है और पैदावार दक्षिन भारत में होती है क्यों होता है? एसा इसलिए होता है क्या जाधर जलवाईव कहाण करन possess तो यह जाधा होता है औरश से यहा氣 पैदावार अधिक होती है तुभारत में मुक्य तक किन राज्यों में गarnya तन किया हैं जहां पर गन्ना का सरवाधिक उत्पादन किया जाता है ने कुश्चन देखिए राइस्थान में मुक्त किन जिलों में गन्ना उत्पादन किया जाता है तो आपका जो उदैपूर गंगा नगर भीलवाड़ा चित्तौर और बूंदी यह ऐसी जिले हैं जहां पर सरवाधिक जन्नी का उत्पादन किया जाता है ने कुश्चन देखिए गन्ना की फसल का उप्योग कच्छे माल के तौर पर मुक्त किन उत्पादन किया जाता है तो हम बहुत अच्छे से जानते हैं गन्ना गुर बनाने के काम आता है चीनी बनाने के काम आता है अलकोहल ब मिलता है भारत में जो सूती वा सुध्योग था जिसके बारे में ऐसा माना जाता है कि भारत में सूती वा सुध्योग का जो व्यापार है वो बहुत पुराना है बहुत समय से जानकारी है इसकी तो इस प्रकार का किस ग्रंथ में विवरण मिलता है तो यह ग्रंथ है मनुवस् भारत की कुल कृसी भूमी में कितना पृतिसात हिस्जा कपास की फसलों का हैं, बारत की जो कृसी भूमी है इसमें 6.7% में केवल कपास बोया जाता है, 4.7% किसी भूम्य में केवल कपास बोया जाता है कपास सामेंге 35 ना और उनके रेशों के आधा पर देखा जाता है करसी नबए रेशे होते हैं मध्यम रेशे होते हैं किस परकार की परिस्थित JENह काम पास की फसल के लिए उपयूकत होती है किस प्रकार की परिस्टियां है कपास की फसल के लिए उप्युक्त होती है, तो आपकी खरीब का सामय जो होता है वो इसके लिए भारत में उप्युक्त माना जाता है, तापान 20-35 centigrade होता है, वर्सा जो है 80-150 cm के बीच होना इसके लिए उप्युक्त होता है, गहरी और काली गयना की फसल के लिए अच्छा माने जाती है, और चूने वा पोटास की मात्रा वाली जो भूमी होती है, वो ज्यादा इसके लिए उप्युक्त मानी जाती है, नेक कोश्यन देखिए, लंबे वे महीन रेशे वाली, देखिए, जब कपास की बात करते हैं, तो यह हमारे भा कपास का 50% उत्पादन करता है, तो यह एक्च्छल में किस देख का मूल पौदा है, यह भारत मूल का पौधा नहीं है, जो कपास का जब लंबा और महीन रेशे वाली, जो कपास सरवादिक हमारे भारत में वही जाती है, लगो 50% इसका उत्पादन होता है, टोटल कपास का 50-35% भाग मातर लंबे और महीन रेशे वाली कपास होती है, तो यह भारतिय मूल का पैदान ना होकर किस देख का मूल पौदा है, तो यह है आपका अमेरिका का पौदा, इसलिए इसको अमेरिकन का पास भी बोलते हैं, भारत में, पंजाब, हर्याना और राइस्थान में इ जो लंबे और महीन रेशे वाली कपास होती है, तो किसी और नाम से भी जाना जाता है, तो क्या नाम है, वो है नर्मा, इसको नर्मा के नाम से भी जाना जाता है। नाइक क्वेशन देखी, मध्यम रेशे वाली कपास का उतपादन भारत में कुल कपास उतपादन का कितना प्रतिसत है, मध्यम रेशे वाली जो कपास है, देखी लंबे रेशे वाली का 50 प्रतिसत है, बाकी बची 50 प्रतिसत, तो उसमें से मध्यम रेशे वाली का उतपादन क तो ठीक है अब मध्यम रेशे वाली कहां कहां होती है तो गुजराज, महराश्ट, हर्याना, आंद्रपदेश, करनाटक और तमिल नाड़ो में मध्यम रेशे वाली कपास होती है भारत में कुल कपास का ये 40% इसा उत्पादन बताती है नेक क्वेशन देखिए चोटे रेशे वाली कपास का भारत के कुल कपास उत्पादन का कितना प्रतिसत है ये हमने बात करी थी तोटे रेशे वाली 10% कपास जो होती है भारत के अंदर होती है लगवग सभी राज्यों में बहुत कम मात्रा में बोई जाती है नेक क्वेशन देखिए देश में कपास उत्पादन क इसमें आता है, next question देखिए, कपास के मांग अधिक होने के कारण किन देशों से आयात किया जाता है, कपास जो है, उसकी मांग बहुत ज़्यादा होती है, और हमारे यहां पर उतना अत्पादन नहीं होता, उतनी पैदावार कपास के नहीं होती है, तो जिन देशों से आयात क आपका अमेरिका, सूडान, केनिया और मिस्ट जो है, इसको केनिया बी बोलते हैं बहुत सारी जगह पर, इसमें कन्फीूज मत होईएगा, अमेरिका, आस डान, केनिया और मिस्ट, यह देश हैं जहां पर कपास हमारी आयात किय जाती है, नहीं कॉर्षिन देखिए, राइस्थान में कपास उत्पादन किन जिलों में मुखिते किया जाता है तो यह आपका गंगानगर, हनमानगर, बीकाने, कोटा, बूंदी और जालावार में इसका उत्पादन किया जाता है राहिस्तान में कपास का जो उत्पादन है वो किंजिलों में उखित किया जाता है गंगानगर, अनमानगर, विकानेर, कोटा, बूंदी और जलावार में ठीक है नेक कोईशन देखी भारत में विश्व का कितना पृतिसात तिलहन उत्पादन होता है भारत में विश्व का कितना पृतिसात तिलहन उत्पादन होता है तो भारत में जो विश्व का कितना पृतिसात है ये मात दस पृतिसात है वो टोटल विश्व का दस पृतिसात जो तिलहन है वो भारत में उत्पादन होता है नेक कोईशन देखी भारत में तिलहन की मुख्य फसने कौन सी है? भारत में जो तिलहन है उसकी मुख्य फसने कौन सी है? तो भारत में जो मुख्यली, सरसों, तिल, सूरज मुख्य, अलसी, अरंडी, सोया बीन, ये सबी कैसी है? ये तिलहन फसले हैं और इसमें सबसे ज़्यादा क्या है? सरसों औ मूल फसल है देखें मूंगफली भी हमारे देश की मूल फसल नहीं है तो मूंगफली किस देश की मूल फसल है कहां से आई है यह आपके ब्राजील से है ब्राजील से आपकी मूंगफली आई है ब्राजील का मूंगफली जो है वो ब्राजील का मूल पौदा है नेक कोशन मुंगफली से होता है ने कुछन देखी बहरत में मुंगफली का उतपादन वर्स में कब किया जाता है यह घरीब का जो मौसम माना जाता है उसमें सरवाधिक मुंगफली का उत्पादन किया जाता है ने कोशन देखिए भारत में मुंगफली का उत्पादन किन राज्यों में मुक्ते किया जाता है कहां कहां पर किया जाता है भारत में मुंगफली का उत्पादन तो यह आपका गुजरात में सबसे ज्यादा होता है प्रसमस्तान पर आता ए और अंदप्रदेश दिते अस्थान पर आता है इस तरहीं जो तरु है उस्तरत है तर्थी सब्सेज्ञा ज्यादस मुंफली उतपादन तमिल्णाड़ में होती है महराश्ट तुथी नंब्र पर आता है करनाटक में इसका उतपादन अच्छी किया जाता है। राइस्थान के किन जिलों में मुंखवली का उत्पादन किया जाता है। तो राइस्थान में चित्तोड, सवाई मादोपूर, भीलवाड़ा, जैपूर, गंगानगर, विकानेर, हन्मानगर और राइस्थान का जो नहरी सिचाए इस सभी में क्या है? मुंखवली का उत्पादन किया जाता है। ने क्योश्चन देखी। विस्व का कितना प्रतिसद सर्सों का उत्पादन भारत में किया जाता है? तो 70 प्रतिसद जो भाग है, सर्सों का उत्पादन वो केवल भारत में होता है, जो भारत में कुल तिलहन फस का 35ृतिक चै Dienst का टो्टल के चोंट में थी हुत्य है व मैं भारत में पेहते हैं राज्जे में हे राइस्ठान हे हमारे हैं भारत में सरवादीक सरी किस राज्य के हुव्टा है तो इसके बारे में अपने इसी तुझ रूप से जानते हैं, राइस्थान हमारा है, जहां पर भारत में सर्वादिक सर्सों उत्पादन होता है, भारत का जो टोटल सर्सों होती है, उसका 41.30 केवल राइस्थान से प्राप्त होता है, भारत में जो टोटल सर्सों उत्पादन है, उसका 41.30 केवल राइस्थान से मिलता है, नेक शर्सों की पैदावार ने क्वेशन देखें। किन जिलों में सर्जों का उत्पादन मुखिते किया जाता है तो राईस्थान में अलवर, भरतपूर, हनमानगड, गंगानगर, सवाई माधुपूर, भीलवाडा, जैपूर, बीकाने, राजस्थान की नहरी सिचाई छेत्रों में सरवाधिक सर्शों का उत्पादन किया जात है अलवर, भरतपूर, हनमानगड, गंगानगर, सवाई माधुपूर, भीलवाडा, जैपूर, बीकाने, वे राजस्थान की नहरी सिचाई छेत्रों में इसका उत्पादन सरवाधिक किया जाता है ने कोशन देखिए अरंडी का उप्यों किन कारिया होतु मुख्य तक किया उसके लिए यूज किया जाता है सावन बनाने में अरंडी के तेल का यूज किया जाता है और चमडा सोधन में भी अरंडी का उप्यों किया जाता है ने कोशन देखिए अरंडी का उत्पादन भारत के किन राज्यों में सरवाधिक होता है अरंडी का उत्पादन है भारत मे सरवादिक किनराज्यों में हैं, तो यह आपकी गुजरात में 65% अरंडी होती है, और राइस्थान में जो टोटल भारत का 25% अरंडी की फसल है, वो राइस्थान से प्राप्त होती है, ठीक है? नए कुश्चन देखी, सोयवीन का सरवादिक उत्पादन भारत की किनराज्यों में होता है, सोयवीन का सरवादिक उत्पादन भारत की किनराज्यों में होता है, तो यह आपका मध्य प्रिदेश में 70% भाग जो होता है, वो सोयवीन का होता है, तो टोटल भारत में जो सोयवीन की फसल होता है, 70% केवल मध्य प्रिदेश से मिलता है, 20% महराष्य और 10% र इस नहीं ठीज को समझने में तूर्श है, ऑपके कितनी प्रतिसत्र जन रूम से उखान है। या सब्सक्राइब कितनी प्रतिस्टे सस्टाइब क्रिस्ति निएक कुछें जी दें किक्ड़िकी काुकूर्ट एक्रतिस्त्र योग यह जो वैल्यू है यह काफी इंपोर्टेंट है देखें, 1903 में चुराने की जो कीमत हैं उसके 1905 ने कुल GDP का कितना प्रतिसत योगदान था यह आपका 55.11 प्रतिसत योगदान था किरसी का भारत की जो टूटल GDP है उसको 1905 में 55.11 प्रतिसत योगदान था कुल GDP यह थे जो टूटल भारत की कितना प्रतिसत योगदान था तो किरसी का कितना प्रतिसत योगदान था आपका 54.26 प्रतिसत योगदान था इसी तरह किर्सी द्वारा भारत में 2007-08 में 1999 में 2000 की कीमतों पर आधारित कुल GDP का कितना पृतिसत योगदान था तो यह आपका 17.8 पृतिसत योगदान इस साल रहा नेक क्मोरा भारत में 2015-16 में किर्सी द्वारा भारत में 2015-12 कीअतों पर याद रखेंसे कि लगातार यह धीरे-धीरे कम होता आ रहा है है ना जबकि भारत की जन्सेंग क्या है वो लगभग लगभग 60% इसके उपर dependent है तो ऐसी स्थीति में भारत किरसी प्रदान होकर भी वो किरसी से जब उपस नहीं ले पा रहा है किरसी में अपने GDP को अधारित नहीं कर पा रहा है तो ये इसका एक नुकसान वाला फेक्टर है इस चीज़ को ख़र हम आगे डिसकस करेंगी चलिए नएक क्योशन देखी भारत का वैस्विक करसी उत्पादों में निर्याद का कितना प्रतिसत योगदान है तो भारत का दो पॉइंट 07% मात जो टोटल निर्याद का जो है वैस्विक करसी उत्पाद में मात दो पॉइं की दिश्टी से किया उसकी दिश्टी से अगर देखा जाये तो विजव का दस्वा बड़ा देशली कहलता है ठीक लेकर नेक्ट को बहुएं प्रम भारत में किन क्रिशी और सम्मंदित उत्पादों का निर्याद किया जाता है? भारत में जो कौन सी क्रिशी है या उनसे सम्मंदित उत्पाद है जिनका निर्याद सरवादिक किया जाता है? तो ये आपके हैं चाय, चीनी, तिलहन, तवाकू, मसाले, ताजेफल, बासमती, चावल, ये सभी क्या हैं? ये सभी आपके वो उत्पाद हैं, वो किसी उत्पाद हैं जिनका सम्मने तोर पर निर्यात किया जाता है और भी हैं जैसे जूट, कपड़े, मुर्गी पालन से सम्म जो प्रोडेक्ट हैं उनका भी यहाँ पर निर्यात यानि एक्सपोर्ट किया जाता है तो बच्चों इसी के साथ आपका होता है ये चैप्टर समा प्लास 10 का चैप्टर नमबर 10 खनीजवय उर्जा संसादन तो चलिए बिनादेरी के स्टार्ट करते हैं कोशन नमर 1 है आप खनीज का क्या अप्राय है खनीज जो होता है उसका अप्राय क्या है तो खनीज वो है खनन क्रिया द्वारा प्राप्त मानव उपयोगी रासायनिक और भाधित पतार्ट यानि खनन क्रिया के द्वारा जितने भी मानव की उपयोग में आने वाले रासायनिक और भाधित पत उत्पत्ति के आधार पर खनीजों को कितने भागों में वर्गी क्रित किया जाता है तो आप बहुत अच्छे से जानते हैं यह आपके जैविक और अजैविक जिनको बायोटिक और अबायोटिक कहा जाता है नेक क्योशन राशायनी गुणों के आधार पर खनीजों को कितने भागों में वर्गी क्रित किया जाता है तो वह आपके हैं धात्विक और अधात्विक धात्विक में लोह और अलह धात्विक के तोर पर भी इनको और वर्गी क्रित किया जा सकता है धात्विक और अधात्व नेक कोशन देखिए लोह खनीज के उधारन हैं लोह खनीज के उधारन कौन-कौन से हैं तो लोह एस्क, क्रॉमाइट, पायराइट, टंग्स्टन, कोबार्ट ये सबी क्या हैं ये लोह खनीज के अंतरगत आते हैं नेक कोशन, अलोह खनीज के उधारन हैं अलोह खनीज कौन से हैं जिन में लोहिका अंस नहीं पाया जाता है जैसे सोना हैं, चांदी, तामबा, जस्ता बॉक्साइट, टीन, मैगनेशिम ये सबी क्या हैं ये अलोह कनीज के उधारन हैं नेक्क्वेशन, आधात्विक खनीज की उधारण कौन कौन से हैं? चूना पत्तर, डालोमाइट, अबरक और जिपसम. चूना पत्तर, डोलामाइट है मेरी जानकारी में यह, और अबरक और जिपसम. नेक्क्वेशन, उर्जा खनीज किसे कहा जाता हैं? तो उर्जा खनीच कौन कौन से हैं? उर्जा खनीच जिनसे उस्मा और उर्जा प्राप्त हो. वो सभी खनीच जिनसे उस्मा और उर्जा प्राप्त होती है, वो क्या कहलाते हैं? उर्जा खनीच कहलाते हैं. नेक क्रेशन देखिए, ऊर्जा खनीच को कितने भागों में वर्गीकरत किया गया है, तो कितने भागों में वर्गीकरत किया गया है, इधन और अनुसक्ति खनीच, इधन खनीच और अनुसक्ति खनीच के तौर पे इनको और वर्गीकरत किया गया है, नेक क्रेशन देखिए इधन खनीज के उधान कौन कौन से है इधन खनीज के उधान क्या है पोईला हो गया पैट्रॉलियम गैस हो गया यह सब यह किस प्रकार के एक्जामपल है यह इधन खनीज के जो डिरेक्ली इधन के तौर पर लिया जाता है नेक क्वेशन देखिए, अनुसक्ती खनीज के उधार्ण क्या है, अनुसक्ती खनीज के उधार्ण कौन से है, यूरेनियम हो गया, थोरियम हो गया, बेरीलियम, इलमिनाइट, इसमें क्या है, अनुसक्ती खनीज के तौर पर जाना जाता है, नेक क्वेशन देखिए, भारत म जो टोटल खनीज होते हैं उन कितने खनीजों करन किया जाता है कितने खनीज सामिनताओ पर देखे जाते हैं तो वह आपके 89 जो है 89 खनीज है जिसमें से 52 अधात्विक हैं 10 धात्विक हैं तेई सुक्षम खनीज हैं और चार इधन खनीज के तौर पर वर्गी करत किये गए हैं नेक क्वेश्चन देखिए निर्मान सामगरी वे इधन खनीज भारत की सकल घरील उत्पात का कितना प्रतिशत पागया है सकल घरील उत्पात का मतलब जीडीप ड्रॉस डॉमेस्टिक प यह हो गया यह फिरय्मिनियं हो गया यह पिर्टोरियम हो गया इसली क्या है इधन खनीज रहे तो इनका जब्सक्रों सखल घरीलो उत्पात कितना प्रतिशत भाग होता है तो यह आपका माथा 3.4 प्रतिशत भाग उता है नेकशन देखिए आई निर्मान सामगरी वे इधन सामगरी इधन खनीज भारत के और दोगिक उत्पाद का कितना प्रतिसद भागें टोटल जीडीपी में वो कितना हिस्सा बनाते हैं यानि उनकी वैलिएशन कितनी होती है वो अलग है देकिन जब निर्वान सामग्री और इधन खनीज भारत के ओध्धोगिक उत्पाद का जो प्रतिसद निकाला जाता है तो वो अलग होता है और वो लगभग 11 प्रतिसद है ठीक है नेक क्वेशन देखिए वर्तमान ओध्धोगिक अर्थवरस्था का आधारभूत इस्थम यानि लोहो ऐस्थ हमारे ये भी क्वेशन पूछा जासकता है कि वर्तमान ओध्धोगिक अर्थवरस्था का आधारभूत इस्थम किसे कहा जाता है तो लोहो ऐस्थ का जो खन एक मरत बर्वोत सिस्तम् sedik का गया है वह किस प्रकार की चत्तानों से प्राप्त होते ही तो वो होते हैं आपके अग्नी चत्तानों के द्वरा बात्त होते हैं निए कॉश्यन दिखि ब्लोह्यस्थ भंडार के आधार पर भारत का विस्मे कौन सहस्थान है लोह-थ Jobs भंडार के आधार पर, मतलब कितना ज़्यादा लोहा हमारे देश में मिलता है, विस्व के comparatively, तो देखे, दूसरा सबसे बड़ा देश है, जान दूसरा सबसे ज़्यादा लोहा मिलता है, पहले नमबर पर रूस आता है, और दूसरे नमबर पर भारत, नेक कोश्यन देखिए भारत में लोहास के कितने प्रकार पाए जाते हैं, भारत में जो लोहास के हैं, उसके कितने प्रकार पाए जाते हैं, तो यह आपके पांच प्रकार हैं, मेगनेटाइट, हेमेटाइट, लीमोनाइट, सेडेराइट और लेटेराइट, ठीक है, भारत में लोहास के पांच प भारत में जो लोह ऐस्क भंडार है वो संपूर्ण विस्तु की कमपरेटेबल देखा जाए तो कितने प्रतिसत भाग है पूर विस्तु का तो वह आपका 20 प्रतिसत भाग अकेला भारत में है ये करीवन कितना है तेई सो करोर टन लोह ऐस्क यहाँ पर भंडार अविलेबल है ने कुश्चन देखिए भारत में किस प्रकार का लोह ऐस्क सरवाधिक पाया जाता है तो किस प्रकार का पाया जाता है हेमिटाइट हेमिटाइट का जो लोह ऐस्क है हेमिटाइट टूप में जो पाया जाता है वो सबसे ज़्यादा पाया जाता है यानि 85% हिस्टा जो है भ बहुत important question है, क्योंकि ये questions repeat होते हैं, तो इसका ध्यान रखेगा हेमिटाइट हमारे देश में सबसे ज़्यादा पाया जाता है, और उसमें भी लोही की मात्रा कितनी होती है, तो लोह उन्स की मात्रा उसमें 70-80% होती है, इसी वज़े से ये बहुत अच्छे प्रकृति का लो है, भारत में लोह उन्डार का कितना प्रतिसद मेगनेटाइट का बंडार है, देखिए हमारे यहां पर सबसे ज़्यादा हेमिटाइट पा जाता है, दूसरे नमबर मेगनेटाइट पाया जाता है, जो की गरिबन 8% है, कितना है, 8% और इसके अलावा जितने भी हैं वो बा बात करें, तो उसके कंपडाइट कम है, लेकिन फिर भी 60-70% तक इसमें लोह उन्ड पाया जाता है, कितना पाया जाता है, 60-70%, जब कि हमेटाइट में 70-80% तक पाया जाता है, नट कोशेंट देखिए, भारत में किन राज्यों में मुख्यता लोह एस्क पाया जाता है तो आपका उडिशा हो गया करनाटक, च्छतिसगर्ड, गोवा, जारकन और जारकन ये पांच स्टेट्स तो ऐसे हैं जिनमें सरवादिक लोह एस्क पाया जाता है और उसी क्रम में लिखे गया है यानि भारत म पर करनाटक आता है तीसरे नमबर पर च्छतिसगर्ड, चौथे नमबर पर जारकन गजाता है तो ये सबसे ज़्यादा ये जह सबसे जादा है इसके अलावा जो है आन्द प्रदेश जिसमें तेलांगणा जो छेत्र है देखिए तेलांगणा अलग स्टेट्स लेकिन लाड़ों में सलेम दिला है, वहाँ पर भी कापी मात्रा में मिलता है, राइजिस्थान के अंदर उदैपूर, जैपूर, भीलवाड़ा और अलवर में मिलता है, और हरियाना के अंदर महिंद्रगड में राइस्क पाया जाता है, नेक कुशन देखिए, भारत में सरवादिक लोह खनीज बंडार किस राज्य में से थे, देखिए, हमने अभी बात की थी, सरवादिक लोह खनीज बंडार किस राज्य में है, तो वह आपके उरिशा में है, यानि 30% जो टोटल भारत का जो लोह खनीज पाया जाता है, उसका 30% अकिले उरिशा में पाया जाता है, लेकि बारत में दूसरा सबसे अधिक लोह खनीजबंडार किस राज्य में जित है तो हम जानते हैं करनाटक दूसरे इस्थान पर आता है जिसमें टोटल भारत का 25% जो लोहा है वो करनाटक में मिलता है और उटपादन यहां पर 26% लोहे का किया जाता है नेक कुशन इसी तरह भारत में लोह खनीजबंडार के आदा पर तीसरा सबसे बड़ा राज्य कौन सा है हमने पांच राज्यों की बात की ती और तीसरा राज्य कौन सा है 36 गड़ है जिसमें 16% खनीजबंडार लोहे के पाए जाते हैं और उतपादन का 15.02% उतपादन यहां पर लोह खनीजबंडार के आदार पर चौथा सबसे बड़ा राज्य कौन सा है चौथा जो बड़ा राज्य है वो आपका गोवा है और गोवा में उतपादन क्या है 13.15% तक होता है नेक कुशन देखिए इसी तरह भारत में लोह खनीजबंडार के आदार पर पांच वा नेक कुशन देखिए उरिसा में किन जिलो में हेमेटाइट लोह खनीजबंडार पाए जाते हैं ये कुशन इतना इंपोर्टेंट नहीं है लेकिन फिर भी आपको याद होना चाहिए उरिसा में किन जिलो में हेमेटाइट लोह खनीजबंडार पाए जाते हैं किन पे पाए जिला ये जो तीन जिले हैं मेयोरगंज, क्योज़र और संदरगड इन तीनों में ये हेमेटाइक लोहखनी जैस्क पाये जाते हैं इसमें मेयोरगंज के च्छेत्र हैं वो गुरु महिसनी, सुले पात और बादाम पाड़ हैं और क्योज़र जिले के अंदर बास, पानी, नैक क्वोशन देखी, उडिषा से लोहो आएस का निर्यात किन बंदरगाओं से किया जाता है? ये काफ़ी इंप्वाटेंट है उडिषा से लोहो आएसक जो निर्यात किया जाता है, कौन से बंदरगाओ पास हैं построers सका पटणना और पारादीब जो बंदरगाओं से यहां पर लोयस का निर्यात किया जाता है निर्यात यानि जापान और अन्य जो देश हैं उनको यहां से निर्यात किया जाता है करनाटक में किन जिलों में हेमेटाइट लोह खनीज भंडार पाये जाते हैं करनाटक जिसमें की दित्तिय सबसे ज़्यादा लोह खनीज पाये जाते हैं हमारे देश में तो उसमें सबसे ज़्यादा किन जिलों में पाये जाते हैं करणाटक के तो वह हैं बेलारी, चिकमंगलूर, चित्रदुर्ग और सिमोगा बेलारी, चिकमंगलूर, चित्रदुर्ग और सिमोगा के अंदर करणाटक में करणाटक के जो जिले हैं इचार उसमें हमेटाइट लो पाया जाते हैं, next question देखिए, करनाटक में प्राप्त लोह एसकों का सोधन मुखे तक किन कार खानों में किया जाता है, तो वो आपके भद्रावती और विजयनगर कार खाने है, भद्रावती और विजयनगर कार खानों में इस लोह एसकों का सोधन किया जाता है, next question देखिए, 36 गड़ में किन हेमेटाइट जिलों में सॉरी ये है किन जिलों में हेमेटाइट लोहरस के बंदार पाए जाते हैं 36 गड़ में किन जिलों में हेमेटाइट लोहरस के बंदार पाए जाते हैं तो किन में पाए जाते हैं वो बस्तर, दुर्ग, दातेवाडा, बिलासपुर और राजनन्द गाओं में इस प्रिकार के, हेमेटाइट प्रिकार के जो लोह ऐसके हैं, वो सरवाधिक चतिसगर में पाए जाते हैं, ठीक है? नेक कोशन देखी, चतिसगर में किन स्थानों से हेमेटाइट लोह ऐसके भंडार प्राप्त हुए हैं, तो जिले आपने अभी देखे थे, अभी इसमें इस्थानों की बात करें तो धली, राजहराश्रेणी, बेलाडीला छेत्र, रावगाट छेत्र और जगदलपुर छेत् झा त्तिस गोड़ में पाएसका शोदन मुक्तिक किया जाता है? 36 गड़ में पाये जाने वाले लोह आयस का सोधन मुक्तिक किस कार खाने में किया जाता है तो वह आपका भिलाई जो कार काना है वहाँ पर इनका सरवाजिक सोधन किया जाता है Next question देखिए 36 गड़ में अत्रिक्त लोह आयस को किस देश को निर्यात किया जाता है देखिए 36 गड़ में अत्रिक्त लोह आयस का मतलब किया है इसमें जो 36 गड़ में जो लोह आया जाता है उसका भिलाई जो कार काना है उसमें में अग्दियूम का सोधन हो जाता है लेकिन फिर भी बहुत सारा लोह जो बच जाता है उसको निर्यात कर दिया जाता है तो किस देश को निर्यात किया जाता है तो वो आपको सामाने तोर पर जापान को हमारा लोह एस्क सर्वाधिक जाता है और विशाखा पटनमबंदर गादवारा इसको भीजा जाता है नेक क्वेशन देखिए गोवा में किस प्रकार के लोह एस्क पाये जाते हैं? गोवा में किस प्रकार के लोह एस्क पाये जाता है, देख्चे हमारे देश में unter Preindo में उसमें लहांज भी होता है दो वा Cubic का हता है कि लेकिन जो गोभ है उसमें बहुत हल्की क्वालिटि के लोहां के जो सुडूप हैं वह मिलने को देखने को मिलते हैं लीमॉनाइट है लेटेरैट है कीडियरैट है यह बहुत नेक क्योशन देखिए, गोवा में लोहास के भंडार किन छेत्रों में पाये जाते हैं, तो गोवा में आपका पिर्णा आदेल, वाले अनेडा, कदनेम सुर्ला, तोसिल्ला, बोरगाड और छेत्र, ये सभी क्या हैं, ये गोवा में लोहास के भंडार छेत्र हैं, नेक कुशन देखिए, गोवा में प्राप संपून लेह को किस बंदरगा से निर्यात किया जाता है, देखें, गोवा में जो लोहा है वो बहुत हलकी क्वालिटी का होता है, तो इसलिए प्रयास किया जाता है, यो पूरी तरीके से निर्यात कर दिया जाता है, तो उसमें जो म लोहो स्क हेमेटाइट वै मेगनेटाइट किन चेत्रों में पाये जाते हैं? तो कौन-कौन से चेत्रे हैं? सिंग भूमी, पलामु जिलों के नौवन्डी, गुआवय, डाल्टनु गंजु चेत्रे में ये पाये जाते हैं. ठीक है? नेक Qson देखी। जारकंड से प्राफ लोह एसकों का सोधन किन कार खानों में किया जाता है, जारकंड से जो प्राफ लोह एसक हैं, उनका सोधन किन कार खानों में किया जाता है, तो आपका कुल्टी और बर्ण पुरुज के जो कार खाने हैं, उहां पर इसका सोधन किया जाता है, सोधन से आप कि किस राज्य में लोह ऐसक के खनन का कारे प्रारंब हुआ था ये कुश्चन काफी इंपोर्टेंट है सरुपर्थम भारत में जो फर्स्ट टाइम जो लोह ऐसक का जो खनन स्टार्ट हुआ वो कहां पे हुआ था तो वो आपका जहार घंड के अंदर ही हुआ था यह आपको याद रखना है ने कुसें देखिए भारत के विदेशी वियपार के अंतरग़ जो निर्यात होता है डोनटर विदेशी वियपार के अंतरगर जितना भी जाता है नेक क्वेशन देखिए तामबे के एस्क भारत में किस रूप में प्राप्त होते हैं तो आपका धारवाडवे अरावली स्रंक्टा की जो कायंतित चट्टानों की जो नसें नसों का मतलब जो छोटी छोटी नालियां अंतर भूमिगत जो नालियां बन जाती हैं उनक तार का पाई राइट एस्क के रूपह में तामबा हमें देखने को भारत में मिलता है नेक क्वेशन देखिए तामबे का उपयोग किस प्रकार के उध्योगों में किया जाता है तामबे का उपयोग देखिए विद्धूत उध्योगों में किया जाता है आपको तार बनाते हैं तारों में बहुत सारे अपने ताबे के तार देखे होंगे बेतार उद्ध्योग बेतार उद्ध्योग का मतलब जितने भी आपके सेंसर होते हैं उसमें सामने तोर पर क्या है कि इसकी कंड्रेक्टिविटी इसका मतलब विदुचा लगता अच्छी होने की वज़े से इसको सेंसर में बहुत यूज़ किया जाता है तीसरा प्रसीत लख उद्ध्योग जैसे आपके एसी वगरा हो गया फ्रीज हो गया तो इस में जो रॉड लगती है एक नली लगती है वो आपकी किसकी लगती है तांबे की लगती है तो इस प्रकार ये इन तीन उद्ध्योग में सबसे ज़्यादा उप्योग इसका किया जाता है विदुद उद्ध्योग बेतार उद्ध्योग प्रसीत लख उद्ध्योग नह कोश चीक है भारत में जो टूटल विसुख का जो तामभा है वो मांत्र एक प्रतीसत तामभा ही मिलता है। नेक कुश्टन देखी। भारत में प्राप्त तामभा किन छेत्रों से प्राप्त होता है। तो आपका मध्य प्रदेश जिसमें बालागाट और बेतुल। जारखंड में सिंग भूबी, हजारी बाग और पलामु जिला, राइस्थान के अंदर जुन जुनु, अलवर, राजसमन, इलवाडा और उद्यपुर जिले, आंद्परदेस के अंदर गुंटोर्ता, कोर्नोल और करनाटा के अंदर चित्व दुरुग जिला जहां पर तांब पानी, राखा, ये चारों क्या हैं, ये भारत की तांबे की प्रिशिद्ध दखाने हैं, ठीक हैं, और इनको आपको याद भी रखना है, ये काफी इंपॉर्डेंट होगी, नेक क्वेशन देखी, भारत में तांबे का खनन, एक अधिकार किसे प्राप्त है, भारत में जो पानबे का खनन है, आपको पता है, तांबा बहुत कम मात्रा में हमारे भारत में मिलता है, तो SC स्थिति में जो एक अधिकार जिसे पाते हैं, यानि उसी के पास खनन का जो है, एक अधिकार जिसे है, वो कौन सी है, SCL, यानि हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड, SCL ये दोनो आपका SORT में हो गया, तो ये दोनों रूप में आता है, तो इस चीज वएजे से आपको दोनों ही तरिके से आपको याद करना चाहिए, नेक कोशन देखिए, राइस्थान में तामे के भंडार किन छेत्रों में पाए जाते हैं, इस में से कोशन काफी ज़्यादा संभावन बनती है कि ये आते हैं, तो इस टेबिल है ये, टेबिल को मैंने कोशन के पॉर्मेट में लिखने का लिखा है, लेकिन फिर भी आपको इसको याद करना होगा, देखिए इसका अंसर क्या है, अजमेर के अंदर जो हनोतिया और सेवर है, क्या है, हनोतिया और सेवर, यहाँ परतांबे के बंडार मिलते हैं, अलवर में भगोनी छेत्र में मिलते हैं, भीलवाड़ा के अंदर पुड़ दरीबा, बनेड़ा, देवपुरा और देवतलाई हैं, छेत्र हैं जहां परतांबे के सुमों मिलते हैं, इसी तरह चितोड में वारी और अंकोला है, जुन-जुन म में कोलिहान, बस्वास, डोला-माला, चिचॉली, टूंडा और अंकवाली हैं, राजसमन्द के अंदर मजेरा, कारॉली, गोपा-कॉरा और सिरोही हैं, गोलिया, पी-पेला, देरी, बसंत-गर्ण हैं सिरोही के अंदर हैं और उद्यपूर में अजनी, बेदावल की पाल, चा अंकवाली हैं, यहां पर और एकी मात्रा का डिफ्राइंस हैं, इसी तरह यहां पर जब जुन-जुनी की बात करें तो अंकवाली हैं, तो अंकवाली हैं, तो अंकवाली हैं आपका जुन-जुनों में और अंकवाली हैं आपका जुन-जुनों में और अंकवाला हो रहा है नहीं हैं आपको पता हुगा निश्यत रुप से नए हुर सय देखी बाक साइट ऐस्क किन उध्णों में वह प्योग किया जाता है, Mexico गाध हुर्ध रहता है न हम जानते हैं में जानते है आलमीनियम का डस इत, भारत में जो बाक्साइट है आएसख वो कहां से प्राप्त होता है तो यह आपका धारवाड और विंध्याचल की जो क्रम की लावा जो चट्टाने हैं वहां से शामने तर प्राकर्थिक रूप से पाया जाता है ठीके न्यकॉशन भारत का बाकसाइट S के उत्पादन में विष्व में कौन सो स्थान है? बलब भारत में जो उत्पादन होता है विष्व में किस स्थान पर आता है सरवादर? तो पांचवी स्थान पर 500 सबसे बड़ा देश है जहां पर बाकसाइट S बंडार मिलते हैं. ठीक है? Next question. भारत में बाकसाइट S का उत्पादन कहां किया जाता है? कहां मिल रहा है यह, अगने चेटानों के रूप में बल रहा है, तो यह कहां पर बें पाया जाएगा? उसी छेत्र में उडिशा के कॉर्पूर्ट, कालाहाडी जिलों में, जारखंड में राची, पलामू, गिरीडी, लोहा दर्गा, मध्यप्रदेश में बालगहाट, कटनी, जबलपूर, गुजरात में खेडा, जामनगर, जूनागर और कच्छ जिले में और च्छतीस गड़ मे कोलापूर, रतनगरी, पूने, तथा अन्यराज्यों में करनाटा, गोवा और तमिलाडू भी सामिल हैं, तो आपने देखा एक किन खेत्रों में पाया जा रहा है, इसी से आप अंदाजे से लगा सकते हैं कि किस खेत्र में समाने तोर पे पाया जाता है, ने क्वेशन देख है, तो वो आपका मात्र 80% है, ठीक है, 80% बाकसाइट से हम अलुवीनियम बना देते हैं, ने क्वेशन, भारत में उत्पादित कितना प्रतिसद बाकसाइट घरेलू पयोग में आता है, जो टोटल आपका बाकसाइट उत्पादित हो रहा है, उसमें कितना यूज हमारे घर बारी जो देश हैं, उन भी निर्यात कर दिया जाता है, ठीक है, ने क्वेशन देखिए, अब्रक उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा इस्थान है, आपको जानकारी निश्यत रूप से होगी, अब्रक उत्पादन में भारत का विश्व प्रिथम इस्थान है, बन गुलाबी अब्रग जिनों का आप याद रखेगा क्योंकि यह भी कोश्चन का इवार फूच ले जाते हैं मस्कोवाइट क्या है रूबी अब्रग है और बायरोइट क्या है गुलाबी अब्रग यह किस प्रकार की चटानों से प्राप्त होता है यह यह आगने और प्रतदार होता है चमकीला होता है और इसका उच गलनांग होता है ठीक है अब्रग जो होता है बहुत एक टूप से कुछालक होता है यानि विद्धुद्चालन नहीं होता है इसमें प्रतदार होता है दिखने में चमकीला होता है और उच गलनांग की यानि काफी उच टें जोग सैने साथ सामान में उप्योगी होता है ठीक है नेक क्वेशन भारत में अब्रक का भंडार कहां पाए जाते हैं भारत में जो अब्रक का भंडार हो कहां पाए जाते हैं तो आपको जानकरी होगी कि भारत में सरवादिक जो अब्रक के भंडार हो आदर प्रदेश में पा मौक में पाये जाते हैं इसी तरह जारकंड जो तीसरे स्थान पर आता है उसमें हजारी वाग, कोड रमा, गेड़ी, धनबाद और बोकार और पलावू यह जो छेत्रे जारकंड के हैं जहां पर अभ्रग पाये जाता है इसके अलावा बिहार में औरंगबाद, गया, नवादा, बेगू सराय, तथा अन्य राजों में जैसे तमिल लाडू, कोयमबटूर, मदुरई, तथा मद्य परदेश में बालागाट और चिंद वाड़ा, यह सभी क्या हैं यह अभ्रग भंडार के छेत्रे हैं, नेक क्वेशन देखें, सीसावे जस्ता भारत में कहा पाया जाता है, सीसावे जस्ता भारत में कहां पाया जाता है, तो देखें, सीसा और जो जस्ता है, वो कहां पाया जाता है, अरावली शंकला जो है आपकी, जैस्तान की जो अरावली शंकला है, उसकी जो अपसादी और परददार जो चट्टाने है, वहाँ पे गैलेना एस के रूप में मिश्रित अवस्था में जी START inherent के गेलियना एक्क आप लोगां घाया से क्या निकलता वाड़ने का उपयोग किस परकारके उध्योगम। किया जाता है यानि सीशा जस्ता का उपयोग कि प्रकार के उध्यों किया जाता है तो देखिए जस्ता का उपयोग रसायन सुस्क बैटरी बनाने जंग रूदक कारियों आधी के लिए किया जाता है और सीशी का उपयोग हम जानते हैं उपयोग पीतल बनाने सैन्ने सामगरी म और rail engine ये तू किया जाता है, ठीक है, नेक question देखिए, भारत में सरवादिक गयलेने का उत्पादन किस राज्य में किया जाता है, ये आपके read case सबसे काफी important है, क्योंकि राइस्थान राज्य में ही सरफिर जादा सीसा और जस्ते का उत्पादन होता है, यानि गयलेने का उत् इसमें चित्तोर, रास्मंद, भीलबाड़ा, उदपुर जिले हैं, इसमें सरोपरी है, ठीक है, नेक question देखिए, भारत में सीसे वे जस्ते का सोधनकारे किसके द्वारक किया जाता है, भारत में सीसे वे जस्ते का सोधनकारे है, यानि सीसा जस्ता उसकी गयलेना-स से निका किन राज्यों में पाया जाता है तो राइस्थान के अत्रिक ये आंद्रप्रदेश, ओड़िशा, जार्खंड और तमिल नाड़ों में सामने तर पे देखने को मिलते हैं ओर्जाखनीच के उधारन हैं, उर्जाखनीच के उधारन कौन कौन से हैं? तो वो हैं आपके कोईला, पैट्रोलियम, प्राकर्तिक गैस, जल विद्धूत, परमाने और्जाई, ये सभी क्या हैं? ये ओर्जाखनीच के शॉत है, ठीक है? ये उनके एक्जामबल हैं, नेक और अमेरिका है पहले और दूसरे स्थानप आते हैं सबसे पहला स्थान किसका है उसरी सबसे तीसरा स्थान किसका है भारत का है ऐस्टोजिय ने क्यों देखी और भारत में तकalie कैसे गया तो वो आपके किया गए था चाहं राणी गंज के अंदर, है न, 1814 में रानी गंज के अंदर सरफदम कोईला उत्पादन किया गया था, नहीं कोशन देखिए, भारत में कोईले की गुणवत्ता के आधार पर कितने प्रिकार पाये जाते हैं, भारत में जो कोईले की गुणवत्ता है, उसके आधार पर अगर खनीजों को वि होने चाहिए, ठीक है, नहीं कोशन देखिए, एंत्रासाइट में कोईले की कितनी मात्रा पाये जाती है, तो कितनी मात्रा पाये जाती है, इसमें आपके 80-90 प्रितिसत कोईला पाये जाता है, इसी तरीके से नहीं देखिए, बिटुमिनस में कोईले की कितनी मात्रा पाये तो यह आपकी 75 से 80% तक होता है, फिछेतर से 80% तक bituminous में koila पाया जाता है, ठीक है, नेक कुशन, लिगनाइट में koila की कितनी मात्रा पाया जाती है, लिगनाइट में koila की कितनी मात्रा पाया जाती है, तो लिगनाइट के अंदर आपका 35 से 50% पाया जाता है, कितना पाया ज कोईला माना जाता है यह ना पीट में कितने परसेंट मात्रा पाई जाती है कोईले की तो आपका पंद्रा से 35% तक ही कोईला इसमें पाया जाता है ने कोशन देखी भारत में स्थित कोईला भंडार सरवादिक किस छेत्र में स्थित हैं भारत में स्थित कोईला भंडार जो है हैं वो सवर्वादिक के सेत्र में हैं को आपके गौधुवाना कालीन जो अवसादी चत्तानों वाला जो सेत्र है गौधुवाना आपको पता है गौधुवाना कालीन तरी 35 सागरु वाला इस तरESE भान पर भात dalla चान जयतिंदे और प्रतिसत भंडार और 99 प्रतिसत कोला उत्पादन होता है देखे यह question आपको confusion कर सकता है क्या भंडार और उत्पादन किसी की सीज का क्या हे कोले का जो भंडार है वह तो 98.5 परसेंट century लेकिन उत्पादन 99 परसेंट है ये दोनौं अलग-अलग कैसे यह उत्पाधन उसमें से principle निकाल पाना इस सो अग्वालिक आधार भारत में कोहीला बंडार कहा है इस्धित हैं ? भागौलिक आधार पर भारत में कोईला भंडार कहांच देते हैं तो भागौलिक आधार पर महा नदी, दामोदर, सौन, गोदावरी वर्धा, ब्रामणी, इंद्रावती और कोले और पंच नदी की जो घाटी छेत्रे हैं इन सभी नदियों के जो घाटी छेत्रे हैं यहाँ पर सामने तोर पर कोईला भंडार देखने को मिलता है ठीक है, नेक कोशन, भारत में इस्तित कोईला भंडार नदी घाटियों में कोईलों के किस की रूप में मानाज पाया जाता है, भारत में इस्तित कोईला भंडार है नदी घाटियों में, वो कोईले की किस प्रकार की कि किसम पाई जाते हैं, कौन सा प्रिकार का कोला जो खनीज है, अपने पास कौन कौन, ऐंतराषाइट, बिटोमिनेस, लिगनाई्ट और पीट, नगेर वूह तो इसमें बिटोमिनेस प्रिकार का कोला पाई जाता है, जिसमें 10-10침मी टर्शियरी कालिन कभ है 15 से 30 लाख वर्षपूर की बात है यह 15 से 30 लाख वर्षपूर की बात है टर्शियरी कालिन निम्निश्रेणी का लिगनाइट कोईला कहां पाया जाता है निम्निश्रेणी का जो लिगनाइट कोईला है भारत में वो कहां पाया जाता है तो यह आपके आसाम, मेगाले, अरुनाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, नागालेट, तमिल लाडु, तमिल लाडु में नवेरी छेतर है, राजिस्थान में पाया जाता है, और यह सभी क्या है, चूना पत्थर के साथ मिर्षित अवस्था में पाया जाता है, तो तर्शेई कालीन जो आपका लिग्नाइट कोला है तो संवाने तवर पे चुना पत्तर की साथ मिंश्रित अवस्था में पाया जाता है ठीक है आपका बाढ मे बाढ मेर के अंदर कपूरडि जलिपा गिरल भाढखा गुंगा और सिव छेत्रों में पाया जाता है इसी तरह बीका नेर में बर्सिंग सर, पलाना गुडा, बिठनोग यहाँ पर पाया जाता है और नागोर के अंदर मेरता, कस्नोग, कुचेरा और माता सुक्षेत्रों में पाया जाता है ठीक है, नेक क्वेशन देखी राईस्थान में पाया जाने वाले लिग्नाइट में प्योग किस ही तुर सामने तो किया जाता है भारत में सरवादी कोईला भंडार किस राज्य में पाया जाता है भारत में जो सरवादी कोईला भंडार है वो किस राज्य में है तो वो आपके जारखंड राज्य में है जिसमें 28% भंडार और उत्पादन 22% है ठीक है जारखंड में 28% भंडार पाये जाते हैं पूरे भारत में जो टोटल जो कोईला पाये जाता है उसका 28% भंडार अकेले जारकर्ण में पाए जाता है और उसी तरह भारत में जो टोटल उत्पादन होता है उसका 22% केवल जारकर्ण में होता है ठीक है तो यह उत्पादन की द्रश्टी से और भंडार की द्रश्टी से दोनों द्रश्टी से ही भारत का प्रिथम राज्य है ठीक है नेक कुश्चन द उत्पादन की चम्तारीश correspondence 16 प्रतिसत है भारत में 30 सब्सकी ज्यादा किस राजीय में हुखितेते हैं। तो तीसरा आपका 36 गण में इस्थित हैं, ये भी उत्पादन और भंडार दोनों की इस्थिति से ही तीसरे इस्थान पर आता है, यानि 16 प्रितिसद भंडार और उत्पादन 14 प्रितिसद नेक कोईशन देखिए, भारत में चौथा सबसे ज़्यादा कोईला भंडार किस राज्य है, ठीक है, उत्पादन की दर्ष्टी से इसमें 6 प्रितिसद उत्पादन होता है, इस वजी से पांच वे इस्थान पर आता है, लेकिन भंडार की इस्थिति में चौथे इस्थान पर रहाता है, ठीक है, नेक कोशन देखिए, भारत में पांच वा सबसे बड़ा कोईला भंडार किस राज्य मिश्थी थे भारत में पांचवा सबसे ज्यादा कोईला भंडार किस राज्य मिश्थी थे तो आपके मध्य प्रतिस मिश्थी थे यानि ये भंडार की स्थिति से आप पांचवा राज्य है लेकिन उत्पादन की द्रिश्टी से अगर द पाया जाता है आपको पता है जारखन में सबसे ज़्यादा कोईला बंडार पाया जाता है यह आपका जारिया बोकारो राजमहल देवगण और डालटन गंज में पाया जाता है जारिया बोकारो राजमहल देवगण और डालटन गंज नेक क्वेशन देखिए उडिशा में स् ने कुशन, छतीस गड़ में इस्थित कोला भंदार को इन छेत्रों में पाए जाता है, तो वो आपके सरगुजा, विलासपूर, रामगड, कॉरबार, विश्रामपूर, ये सबी क्या है। छतीस गड़ में इस्थित कोला भंदार के लिए प्रिसिद्धे हैं। नहीं क्वेशन देखिए, पंच्छिम बंगाल में इस्थित कोईला भंडार किन छेत्रों में पाया जाता है। नहीं क्वेशन देखिए, पंच्छिम बंगाल में इस्थित कोईला भंडार किन छेत्रों में पाया जाता है। पंच्छिम बंगाल में इस्थित कोईला भंडार किन छेत्रों में पाया जाता है। उद्धर प्रदेश में इस्थित जो बंडार हैं वो सौनबद्र जिला में समने थे, देखने को मिलता है। भारत में पैटॉलियम पदार्थ कितने छेत्रों में पाया जाता है। प्रदेश में पैटॉलियम पदार्थ कितने छेत्रों में पाया जाता है। तो आपका सत्रा पॉइंट दो लाख वर किलोमेटर छेत्रों में पाया जाता है। तो आप साधी चट्टों में स्पंज की भाती और प्राकर्तिक गैस के नीचे इस्तित होता है। तो यह आपके आसाम के अंदर ब्रह्मपत और सुल्माघाटी में, प्रेशिम मंगाल के अंदर सुंदरवल डेल्टा, ओडिशा में पूरवी तटिय भाग में, आजिसान का स्वराष्ट में, हिमाले के तराई भाग में, उत्त्री वे मध्धय गुजरात में, मुंबई वे आसाम में पैट्रोलिम किन प्रमुक्षेत्रों में पाया जाता है, तो आपका डिगबोई, लखीमपूर, हंसापूग, बंदरपूर, बदरपूर, मसीमपूर, पथरिया, नाहर काटिया, हुगरी गंज और मौरेन, कहां कहां पे रहे है, डिगबोई, लखीमपूर, नाहर काटिया, हुगरी गंज और मौरेन, इस स्थानों में देखने को मिलता है, नेक कुश्चन देखिए, गुजरात में पैट्रोलिम किन प्रमुक्षेत्रों में पाया जाता है, तो आपका अंकलेश्वर, लूनेल, कलोल, महसाना, और अर्वसागर में अलिया बेट जो है, यहां पर आपको पैट्रोलिम पदार देखने को मिलेंगे, नेक कुश्चन देखिए, महराष्ठ में पैट्रोलिम किन प्रमुक्षेत्रों में पाया जाता है, तो यहापके अरव सागर में जो बॉम्बे हाई है, और बसाई, अब तक ये जो छेत्रे हैं, यहां पर यिन सरवादिक देखने को मिलते हैं, अरब सागर में बॉंबे हाई और वसाई में 30 चेत्रों, नेक कोशिन, राइस्थान में पैट्रोलिम किन पूमुख किन प्रुमुख चेत्रों में पाया जाता है, तो आपके 12 ब्लोक्ते में मुखेता पाया जाता है, जिसमें से भीकाने जसल मेर बार्ड मेर वह गंगा नगर जिलो में मुखेत देखने को मिलता है नेक कोशन आंद परदेश में पैट्रोलियम किन प्रमुक छेत्रों में पाया जाता है तो यह आपके गोदाब रिवीशन में केलालूर और अमलापुर्जामिक छेत्र है वहाँ पर सरवादिक पैट्रोलियम देखने को मिलता है नेक कोशन देखिए तमिल लाडों में पैट्रोलियम किन प्रमुक छेत्रों में पाया जाता है तो तमिल लाडों के अंदर मदनम तड है नाग पिटम तड और कोवी कॉलम छेत्रे इन छेत्रों में यह सामनेता है बड़ी रिफाइनरी लगाई गई हैं जिसमें पाइप्लाइन के माध्यम से गुवाहर्टी, बरौनी, बरौद्रा, हल्दिया, मुत्रा, डिगबोई और जामनगर में इसको भिजा जाता है ने कोशन देखिए भारत में मुक्तिया प्राकर्तिक गैस बंडार कहां पाये जात प्राकर्तिक गैस के नीचे पाये जाती है उस वो कहां पाई जाएगी तो तमिल लानु, हिमाचल प्रदेश, बंजाब, राईस्थान, पशिम, बंगाल और तुप्रा, और रोणाचल प्रदेश में ये पाई जाती हैं नेक कुश्यन देखिए भारत में मुक्रते प्राकरतिक गैस का उत्पादन कहां किया जाता है भारत में जो प्राकरतिक गैस का उत्पादन कहां किया जाता है तो यह आपका महराष्ट जहां पर 21% अकेला महराष्ट में प्राकरतिक गैस उत्पादन की जाती है याद रखे उ उत्पादन है यह भंडार नहीं है ठीक है यहाँ पर उत्पादन की बात की जा रहे है भंडार प्राकृतिक गैस की भंडार की नहीं तो प्रहारत में मुक्रतिक गैस को उत्पादन कहां किया जाता है तो महराष्ट में इतर प्रतिसत किया जाता है गुजरात में अकेले ग्य द्वारा किया जाता है भारत में जो प्राकृतिक गैस है उसको प्रवंधन कारे किसके द्वारा किया जाएगा तो भारतिये गैस प्राधिकर्ण जो है वो इसका कारे करती है प्रवंधन का कारे करती है नए क्वेश्चन देखिए भारतिये गैस प्राधिकर्ण का जो याद रखीएगा, यह कभी भ्याइए सकता है. भारतिय गैस प्राधिकरंड कंपनी द्वारा विद्धोत उत्पादन में कितना प्रति प्रतिसत्थ प्राक्रतिक गैस का दोहन होता है। भारत गैस प्रादिकन कंपनी जारा जो विद्धोथ उत्पादित की जाती है, वो कितना प्रितीसद भाग उसमें का दोहन होता है, तो वो आपका 38 प्रितीसद दोहन होता है, और उड़वरक निर्वान में 31 प्रितीसद और सेश जो बच जाता है, उनको उधोग और असोई जह्यों हितू प्यूक्त किया जाता है कि नेक dakika हिरा स्थान एक प्रदानörtौं के मुख्य ब्लॉक है थे यहां के मुख्य ब्लॉक जो है जयसल मेरे ब्लॉक談 सांच और के मालानी ब्लॉक लोक बिकानये का ने चार मुख्य ब्लॉक कि नकरते हैं कि नेक 빠 Kern देखिए सांच और गुडा मलानी ब्लॉग जो है आपका उसमें किस विदेशी कंपनी दोरा तेल के एकन में क्याण में कोई खो सका क्या नाम है उसका नाम है केरन इंडिया है बारेक हुए 2005 से वेबसाइट उत्पादन है तो प्राइब कर देगा है इसमें से ठीक है नएक कोश्चन देखिए परमानू उर्जा है तो किन खनी जो का उप्योग किया जाता है परमानू उर्जा जो हम प्राप्त करते हैं वो किन खनी जो के 49 है ठोरियम, बेरिलियम, जिरकन आदे भी ऐसे परमानू उर्जा संसाधन के तौर पर उप्योग किया जाता है नेक क्वेश्चन देखिए एक औंस यूर्इनियम कितने कोईले की मात्रा के समान विद्धोत उत्पादन करता है जो एक औंस जो होता है यूर्इनियम का वो क कोईले की कितनी मात्रा के समान विद्धोत उत्पादन करता है तो वो आपका 100 मिट्रिक टन कोईला जो होता है उसके बराबर जो उर्जा हमें मिलती है वो अकेला एक औंस यूर्इनियम से हमें प्राप्थ हो जाती है नेक क्वेश्चन देखिए परमानू उर्जा आयो की स इस्थापना किस वर्स की गई थी तो यह आपके 1948 में ही कर दी गई थी फरमानू उर्जा आयोग की स्थापना नीम से एक इस्थापना की थी नेक कोश्चन देखिए बारत में से परमानू रिक्टर्या का कितनी विद्धोत उत्पादन किया जाता है भारत में इस्थे परम जो परमानुई रेक्टर है उसके द्वारत कितनी विद्धुत उत्पदन किया जाता है तो यह आपका 4800 मेगावाट विद्धुत का जो निर्मान है वो केवल परमानुई रेक्टर नो द्वारत किया जाता है ने कुशन देखिए भारत में यूरेनियम खनीज बंडार कहां द्वार्चित हैं तो यह आपके धारवाड में, आरकेंज जट्टानों में, बिहार की सिंग भूमी में, राइस्थान में, अब्रक्चेत में के अंदर में पैग में टाइट सैलों के रूप में, केरल समुद्रटर भाग की मानोजाईट जट्टानों में इस प्रकार ये के बंडार देखने को मिलते हैं नेक क्वेश्चन देखिए भारत में थोरियम खनीज बंडार कहां पाये जाते हैं भारत जो है उसमें थोरियम खनीज बंडार कहां पाये जाते हैं तो केरल और बिहार के अंदर ये देखने को मिलते हैं बारत में इलमेनाइड बंडार कहां पाये जाते हैं? खनीजों का अजायब घर किसे कहा जाता है? That's a very very important question. क्योंकि यह बहुत बार, बहुत सारे एक्जाम्स में repeat हुआ है, तो निश्चित रुप से यह अभी भी आ जाएगा, तो कोई अतीश योगती नहीं होगी. तो खनीजों का अजायब घर किसे कहा जाता है? वो राजिस्थान को कहा जाता है. Next question. राजिस्थान में कितने प्रकार के खनीज पाये जाते हैं? राजिस्थान में कितने प्रकार के खनीज पाये जाते हैं? तो राजिस्थान के अंदर 79 टाइप्स के खनीज पाये जाते हैं, जिसमें सी 44 प्रिकार के बड़े खनीज हैं, 23 प्रिकार के लगू खनीजों के अंतर गताते हैं और 12 गौन खनीज, यानि सबसे कम जो 12 गौन खनीज हैं मिलते हैं ठीक है, नेक कोशन देखी भारत में खनीजों के उपलबदता के आधार पर तीसा सबसे बड़ा राज्य कौन सा है यानि भारत में जो टोटल खनीज मिलते हैं, अगर राइस्थान का इस्थान देखा जाए तो ये तीसा सबसे बड़ा राज्य कौन सा है तो राज्थान जो है वो 3 सबसे बड़ा राज्य है जो मध्धय परदिश और 36 गड़ के बाद आता है ठीक है? यानि मध्धय परदिश और 36 गड़ यहां पर प्रथम व lugस्था में होते हैं प्रथम और दित्यों में तीसरे सबसे बड़ा जो राज्य है खरीज की उपलबदा के मामले में वो राजिस्थान है नेक क्वेशन देखिए राजिस्थान में तामबा नगरी किसे कहा जाता है तो यह आपको पता होना चाहिए क्योंकि यह बहुत ज़्यदा इंपोर्टेंट है आपने खेतरी सुना होगा खेतरी कौपर प्रोजेक्ट के नाम से तो यह कहां पर है? ये जृंजृनों के अंदर है और इसी वजह से इसको तामबा नगरी कहा जाता है नेक क्वेशन देखिए राजिस्थान की संगमर मर नगरी किसे कहा जाता है? तो हम जानते हैं संगमरमर कहां का परचित है मकराना का और मकराना ही जो है वो संगमरमर नगरी के नम से जाना जाता है नए कोशन देखिए भारत में किन खनीजों में राइस्थान का लगभग एक आधिकार माना जाता है भारत में किन खनीजों में राइस्थान का लगभग एक आधिकार माना जाता है तो वो कौन-कौन से हैं संगमरमर, सीशा, जस्ता, चांदी, तांबा, बॉल्स्टोनाइट, जासफर, फलोराइट, जिप्सम, मार्बल, एबेस्टॉक, रॉक पास्फे, टंग्स्टन और सरवाधिक होते हैं या फिर यह कहें कि भारत के अंदर लगभग लवक यह जो होते हैं इस सभी राइस्थान के अंदर ही सरवाधिक होने की वज़े से इसका एक आधिकार माना जाता है तो यह बहुत ज़्यादा कम मात्रा में होते हैं इस वज़े से इसको राइस्थान का एक अधिकार इन खनीजों के उपर मना जाता है, ठीक है, नेक्स देखिए, नेक्स आपकी एक टेबिल मैंने आपको दे दी है, क्योंकि इसमें से एक भी पॉइंट ऐसा नहीं है, जिसको इक्नौर किया ज़सके या फिर इसके उपर कोशन ना बने, तो इस पूरी टेबिल को ह मैंने आपके सामने रख दिया है, और इसके अंदर जो है तांबा है, वो आपका खोद अरीबा छेत, अलवर में, देवारी सलूमबर उदैपूर में, भीम रेल मगरा, रास समन्द में, बीदा सर जो है आपका बिकानेर में, खेटडी और सिंगाना जो है, वो जुन-जुन के अंदर आता है, और इसमें अर तांबे के ममने में जो important जो जिला है, वो काउन जुन-जुन है, इसी तरह जो सीशा जस्ता है, सीशा जस्ता जावर और राजपूरा देवारी में, ये कब हैं, उदैपूर के अंदर हैं, रामपुरा और आगुचा भीलवारा में है, पू लोहायस्स की बायत करें तो राइस्थान में जो है मौरीला बनौल ज़ापुर कें अंदर आता है, डाबला जुझुझुरू कें अंदर आता है, नीमला और रायसेला नाथ्रा की पूर, थूर, हुंडेर, वास्वाडा अता था भीलवाडा जैसे छेतरी भी आते हैं, और लो टॉंक, जैपूर और सीकर इनमें ये पाया जाता है ठीक है? नेक कोशन देखिए टंग्स्टन की बात करें तो डेगाना, भाकरी ये सब नागौर में हैं इसी तरह अजमेर, पाली और सिरोही जो हैं इसमें भी टंग्स्टन पाया जाता है लेकिन नागौर इसमें सबसी महतपूर जिला है इसी तरह रॉक फॉस्टन की बात करें तो डककन, कोटर था जामर, कोटर ये उदैपूर के अंदर है बिर्मानिया, जैसल मेर के अंदर है और सीकर, जैपूर, पाली और भी जिले है इसमें सरवादी की इंपॉर्टन आपका उदैपूर है रॉक पॉस्टन के मौल में इसी तरह जिप्सम में बात करें तो जाम सर और लून करण सर ये आपको पता है, बहुत ज़्यदा इंपॉर्टन है विकानेर के अंदर आते हैं ये और गौट मागलोद नागौर में आता है मोहनगर, वे नाशना जैसलमेर में आता है और इसमें इंपॉर्टन कौन सा है ये गौट मागलोद है जो की नागौर में है इसी तरह तामडा, तामडा, राजमहल और कल्यान खान जो की टौक में सित है सरवार तता खरकारी अजमीर महुआ तता बंगेश्वर फीलवाड़ में है ना तो इसमें सबसे जाए इंपोर्टेंट आपका टौक आता है इस तरह हम बात करें कोईले की तो कोईले की जो खाने है राइसान के अंदर पलाना गोड़ा बर्सिकसर रानेरी हाडला विकानेर मे इसी तरीके से पैटॉलिम पदार्थों की बात करें तो गुड़ा मलानी जो बाड़मेर में सित है जैसल मेर तता गंगानगर जिलों में भी ये पाई जाते हैं बाड़मेर इसमें इंपोर्टेंट छेत्र है रायस्तान के अंदर प्राकर्तिक गैस की बात करें तो सहागर, तनोट, मनीहारिटीबा, चिमने वाला, घोटाडू, वे गमने वाला ये सब जैसल मेर हैं और बागे वाला बिकानेर के अंदर जैसल मेर इसमें प्राकर्तिक गैस के मार्टर में इंपोर्टेंट जिला है तो इस तरीके से आपका ये चैप्टर होता है समाब क्लास 10 का बिना देरी के हमेशा की तरह स्टार्ट करते हैं कोशन नमर वन है आपके सामने भारत आधोनिक उद्योग का प्रारम किन उद्योगों से माना जाता है भारत में जो आधोनिक उद्योग है उनका प्रारम किन उद्योगों से माना जाता है तो वो आपके सूतिवस्त उद्यो वारत की जो प्रिथम औध्योगिक नहीं थी वो किस वर जारी की गई है तो यह आपकी 1948 में सर प्रिथम जारी की गई है ठीक है नेक कोश्चन देखिए किस उद्योग को औध्योगिक विकास का आधार इस्थम वै उद्योगों की जननी कहा जाता है तो उद्योगों की जननिया आप जान सकते हैं लोह इस्पात उद्योग जो होता है उसको उद्योगों की जननिया औध्योग की विकास का आधार इस्थम कहा जाता है ठीक है नेक कोश्चन भारत में लोह इस्पात उद्योग की स्थापना कहा मानी जाती है जो सर प्रिथम लो लोईज पास्टों सुस्टीं कंपनी की स्थापना कब कहां और किस ने ओकि तो इसकी जो स्थापना 1907 में हुई साख्ची में हुई और जम सेज जी व्रम दो से उन्हों ने हैं इसकी स्थापना कि तो कब हुई, 1907 में हुई, कहां हुई, साक्ची में हुई, और किसने की, जमसेजी टाटा द्वारा इसके स्थापना की गई तो कब की गई, यह 1909 में की गई और आसन सॉल के निकट हीरापुर में इसके स्थापना हुई थी बारत लौह इसके स्थापत कमपनी जो है, 1909 में इस्थापत हुई थी, आसन सॉल में, और जो हीरापुर, वो सारी, आसन सॉल के निकट हीरापुर में स्थापत की गई, नेक कैसे कोशन देखी, तर वो नाम क्या था? वो था Indian Iron and Steel Company. इंडियन आइरन एंड इस्टील कपनी. तो यह आपकी 1937 में बर्नपुर, आपको पता है, बर्नपुर काफी important है, जो इसको के पार्ट में मना जाता है, तो 1953 में इसको में विले कर लिया गया, 1937 में इस्तापित होई थी और बर्ण पूर्ट के अंदर इस्तापित होई थी ठीक है नएक क्वेशन जितनी भी आपका लोह इस्पात उद्यों गया उसका मुख्यत है जो विकास हुआ हो पंचवर्णी उजनाओं के तहट किया गया तो इसमें पंचवर्णी उजनाओं से सम लोह इस्पात करकाना कहां इस्तापित किया गया तो यह आपका दुर्गापूर पशिम बंगाल के अंदर इस्तापित किया गया था दुर्गापूर पशिम बंगाल में दित्य पंचवर्षी उजना के तहत किया गया था ठीक है नेक क्वेशन दित्य पंचवर्षी उजना केता है जर्मनी के सहयोग से देखे पिसला कोशन क्या था बिटिस के सहयोग से लेकिन यहां पर क्या है जर्मनी देश का जो सहयोग तो यहां पर केवल देश बदला है बाकि कोशन एजटीज है तो जर्मनी के सहयोग से कौंसा लॉइस पात कार खाना इस्तापित हुआ दित्न पंचवर्शे उजना केता है जर्मनी के सहियोग से स्थापित किया गया रूस के सहيोग से लोह इस्पात कारका तो यह आपका भिलाई के अंदर जो 36 गड़ में हैं इस्थापित किया गया था आपको पता है भिलाई दुर्गापूर राउल के लाई ये सभी की सभी बहुत इंपोर्टेंट कार खाने हैं लोहों के आज के वक्त में भी ठीक है चौति पंचवर्ची यूजना जो ही उसमें इश्या का सबसे बड़ा लाई इसपात कारखाना इस्थापित किया गया में ना कतार है यह enduring सिंप आपको फुल फौम भी याद वनानी चाहिये, कि इस्तापना किस वर्स की गई, तो ऑपी कार जाता है, प्रसासनिक कारे जितने भी सार्वजिंग चेत्री की जो कारखाने है उनका प्रसासनिक कारे किसके द्वारा किया जाता है तो उसका आपकी स्टील आथराइटी आफ इंडिया यह नहीं सेल के पास है ठीक है हमारा जो भारत देश है वो 2015 से कच्छे लोह उत्पादन में 300 सबसे बड़ा उत्पादक देश है ठीक है नेक कोशन डाइरेक्ट रेड्यूस्ट आईरेंड को किस अन्य नाम से जाना जाता है तो यह आपका है स्पंज आईरेंड के नाम से बिच को जाना जाता है और आपको जानकारी होनी चाहिए sponge iron का उत्पादन हमारे भारत देश में सबसे ज़्यादा होता है next question देखी sponge iron का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौनचा है sponge iron का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौनचा है तो मैंने आपको बताया था इस पंजायरन का उत्पादन हमारे देश में सबसे ज़्यादा होता है मतलब भारत ही ऐसा देश है जिसमें सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है भारत है इस पंजायरन का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है भारत नेक कोशन विश्व में इस पाथ उभोगता के तौर पर भारत किस इस्थान पर आता है विश्व में इस पाथ उभोगता यानि जो हमारे यहां खपत होती है या यूटलाइज किया जाता है इस पाथ को यूटलाइजिशन के तरह से देखा जाए तो भारत का किस स्थान पर आता है तो विश्च में तीसरा स्थान इसका आता है तीसरा सबसे बड़ा भोगता है चीन और अमेरिका इसमें प्रताम बहुत देते हैं ठीक है दो पर दिसद यूगदान है इसपात छेत्र का हमारे देश की gdp में नेक क bakery विशाखा पतनम सिथितिसपात उध्योग के तहत लह एसकी प्राप्ते किन खानों द्वारा की जाती है इस chapter के अंदर इक table दिया गया है लह एसपात से concerning या इसपात उध्योगों से concerning तो उसमें जो important ज्यादा मुझे लगे, उन questions को मैंने निकाल दिया है, बाकी मैंने table आपको इस वीडियो के last meal प्रोवाइट करा दिया है, मुझे लगता है कि वो table ही आपको एक बार अच्छे से देख लेनी चाहिए, ठीक है, तो जो important questions थे, वो मैंने निकालने का फ्यास किया है, और जो बाकी questions है, उनको आपको खुद को देखना होगा, ठीक है, next answer देखिए इसका, बैला डिला की खाने, जो विशाखा पत्न में से इसपात उद्ध्योग है, वहाँ पे जो लोह स की प्राप्ति जो होती है, वो बैला डिला की खानों से होती है, next question देखिए, बोकार हुआ, दुर्गापुर हुआ, विशाका पंड़ना हुआ, राउल केरा हुआ, इन सब की location हम पिछले questions में याद कर चुके हैं, देख चुके हैं, तो वह आपको बार बार रिपीट भी करना है, ठीक है, तो हमें इसका answer होना पता होना चाहिए, बोकारोस पात उद्ध्योग में लोहस की प्राप्ति क्योजर की किरी बुर्ग खाने के द्वारा प्राप्त होता है, ने question देखिए, दुर्गापुर इस्थित इसपात उद्ध्योग के तहत लोहस की प्राप्ति किन खानों द्वारा की जाती है, दुर्गापुर जो इसथित इसपात उद्ध्योग है यहाँ पर लोह एस की प्राप्ति किन खानों द्वारा की जाती है तो यह आपकी नोवा मंडी गुआ की खाने हैं नोवा मंडी गुआ की खाने के द्वारा यहाँ पर लोह एस प्राप्ति किया जाता है नहीं कोशन देखी बिलाई इस्थित इस्पात उद्योग के तहट लोह एस की प्राप्तिक किन खानों द्वारा की जाती है तो कौन से हैं ये डली की खानों के द्वारा यहां पर की जाती है नेक कुश्चन देखिए तो सुन्दर गढ़ और क्योजर की खाने है 허हाँ से यहाँ पर लहौस प्राप्त होता है विस्को इसपात उद्जग के तहत लहौस की प्राप्ति किन खानों द्वारा की जाती है विसको यानि V-I-S-C-O विसको इसपात उद्योग के तहट लोह S की प्राप्ति किन खानों द्वारा की जाती है तो यह आपकी केमन गुड़ी की खानों से इसे प्राप्ति किया जाता है नेक कोशन इसको इसपात उद्योग डबल आई S-C-O ठीक है इसको इसपात उद्योग के तहट आयसक की प्राप्ति किन खानों द्वारा की जाती है तो वह सिंग भूमी, मयूर गंज, कॉलहन, वे क्योजर की खानों से आपका लोह S की प्राप्त होता है नेक कोशन देखी टिसको T-I-S-C-O ठीक है टिसको इसपात उद्योग के तहट लोह S की प्राप्ति किन खानों द्वारा की जाती है टिसको कहां पे है जमसेद पूर, टाटा वाला है कहां किसे आयाता है यहां लोह S तो वह आपका आता है नोवमंडी और गुर महिसानी खानों से नौवा मंडी और गुरु महिसानी खानों से यहां पर लो एस्क राप्त होता है नहीं कोशन देखिए टिस्को इसपात उद्धों की उत्पादन चमता कितनी आपको पता होना चाहिए हमारे यहां पर जो इसपात उद्धों की सबसे ज़्यादा चमता है वह ठिस्को की है, हो कितनी है? 40,00,00,00 है ठिस्को की आटेले की जो उत्पादन चमता है वह 40,00,00,00 है तो बचों इस चैप्टर में इस चैप्टर के इस पार्ट में मैं इतनी ही कोशन देता हूं next part में हम् और discussion करेंगे जिसमें हम सुतिवस्त उद्धोग के बारे में और कागज उद्धोग और बहुत सारे अभी उद्धोग बाकी हैं, उनके बारे में हम बात करेंगे, इसके यह जो आपके questions हैं, यह एक table से लिए गये हैं, जो कि आपके सामने यह रही, इसमें जो important line है, एक तो यह है, टेस्को यह है कहाँ पर, यह detail आपको इसमें दे रहा कि है, टेस्को जमसेतपुर में हैं, इसको आपकी कल्टी, हिरापुर, अबर्णपुर के अंदर है, जिसको आपकी भधरावती बे है, राउल के रहा के अंदर है, दुर्गापूर, दुर्गापुर के अंदर है, वोकारो, वो इसाखा पटनम के अंदर है यह question जो है आपकी लोयस्टी जो प्राप्ति के जो छेत्र हैं जो खाने हैं उनके मैंने सभी questions में आपको डाल दिये हैं कोईला प्राप्ति के छेत्र कोईला के जो काम किया था अपने कोईला से कंसर्णिंग जो डेटेल हमने पढ़ी ते उसमें काफी हत्ता की नाम आ चुके हैं और जो नहीं आये वह आप एक वा इनको देख लिजेगा इसी तरह मैगनीज है मैगनीज से कोशन जादा नहीं किये जाते हैं इसलिए मैंने इसको इंपोर्टेंस नहीं दी है ठीक है तूसरा जल प्राप्ति छेत्र से कंसर्णिंग कोशन आते तो नहीं है लेकिन यह काफी इंपोर्टेंस रखते हैं यह जैसे कि आप माल लीजे भद्रावती है जो विसको के पास में है विसको जो प्राप्त होता है या फिर किस सहक नदी के आसपास यह इस्तित है या किस जल स्रॉत के आसपास यह जित तो यह चीजे हमें पता होनी चाहिए तो इसके लिए आपको एक बारे इनको भी नजर गुहांकर देख लिए जीगा बजार है बजार में से कोशन सामयने तोर पर नह दूसरा आपका जो है बोकारो स्पात कारकाना है जिसमें 25 लाग टन की इसमें दिखाई गई है तो आपका टोटल यह जो आपकी टेबिल है इसके उपर एक अच्छे से एक बार देख लीजेगा किस प्राचीन भारतिय धार्मिक ग्रंथ में सूति वस्त उध्योग का वर्णर मिलता है तो हमारा जो भारत में जो वेद हैं उनके अंदर सूति वस्त उध्योग का वर्णर मिलता है भारत में सर्वादिक रोजगार परक उध्योग कौन सा है भारत में सर्वादिक रोजगार कौन सा उध्योग दे रहा है तो वह आपका सूति वस्त उध्योग है इसके अंदर करें 40 लाग लोगों को प्रत्यक्स रोजगार मिलता है ठीक है है नेक्स्ट क्уется ऐकेर विसमें भारत को सूथी वस्थान प्रॉप्त है। विसमें भारत को सूथी वस्थान प्रॉपत है और वहां चीन में है नवे के बिधोお願いします का नाम आता है भारत का आधुनिक स्वरूप का प्रथम सूती वस्तर कार खाना कहां खोला गया यह आपका 1818 में कलकाता के फोर्ट ग्लास्टर में खोला गया था और यह असफल भी रहा था इतने उत्पादा नहीं हो गाया था किन कारणों से तो इस वज़े से यह आधुनिक स्वरूप कर नहीं दिया जाता है बल्कि नेक कोशन देखते हैं भारत का प्रिथम सफल सूती वस्तर कार खाना या फिर प्रिथम भारतिये सूती वस्तर मील किसके द्वारा स्थापित की गई तो यह जो सूती वस्तर मील थी यह 1864 में मंबाई में कवास जी डाबर द्वार स्टार्ट की गई थी और 1856 में उत्पादन था प्रोड्वा था अत्रास पर में स्टार्ट हुआ था और ये भारत की पितम सफल मिल कही जा सकती है पितम सफल सूतिवस्तре का खाना कहा जाता है ठीक है जो अठारा से चोवन में मंबई में कवाश जी डावर के द्वारा कुल अगया था यह 40,00,000,000 लोकों को लग भग प्रितीक्ष रोजगार पर दान करता है तक मतलब directly इस में involved है जिसकी वज़े से और भी बहुत सारे अलग अलग परिकार के रोजगार पनप्टे हैं जिनको है क्रितेक्ष रोजगार कहा जाता है वह बहुत ज्यादा मत्राफि होते हैं ठीक है नेक क्वेशन देखिए भारत के सकल घरी लुदपाद यानि GDP में कितने प्रतिस्यत का योगदान सूती वस्तुद्योग का है भारत के सकल घरी लुदपाद में कितने प्रतिस्यत का योगदान सूती वस्तुद्योग का है तो कितना है यह आपका 14 प्रतिस्यत सूती वस्त्र उद्ध्योग में प्रिथम राज्य कौन चाहिए, मतलब सबसे ज़्यादा जो प्रोडक्शन होता है हमाले देश में, वो किस राज्य में होता है तो वो आपका महराश्ट्र है, महराश्ट्र में 112 मिले हैं, मुख्य तोर पे मुंबई, सोलापूर, अकोला, अम किसे कहा जाता है, मुंबई को कहा जाता है, और इस मुंबई के अकेले के अंदर 49 मिले हैं, 54 मिले यहाँ पर इस्तापित हैं, सूती वस्त्र की राज़ानी किसे कहा जाता है, मुंबई को, नेक कोश्चन देखिए, महराश्ट में सूती वस्त्योग के विक्सित होने का क्या कारण है यह काफी important question है देखें महराष्ट की बात करें या फिर किसी भी state की बात करें तो सूतिवर सुद्योग कहाँ पनपेगा जहां पर कपास होगी जहां पर काली मिट्टी पाई जाएगी जहां की जो जलवाई हो नम हो ऐसे स्थानों पर या फिर यहां के production को import करने के लि जिसकी वज़े से कपास होती है और कपास एक कच्छे माल के तोर पर सूतिवर सुद्योग में उपयोग की जाती है इस वज़े से इसका यहां पर अपना लाजमी है दूसरा है समुद्र की नम जलवाईयू कहोना यह भी इसके लिए बहुत आवश्यक है और तीसरा है बंद महाराष्ट द्वाराव होता है देस में जो टोटल प्रडक्षैन होता है सुतिवर स्त्र का उसमें सबसे जाएदा जो महाराश्ट आपको वता है पिर ठाम इस तर्टा पर यहlardan जाता है प्रतिस्ट यह जाता है गर्बात तो यह 39 पर्यंट्र शीर थिंप से जो ध्योग का दूसरा सबसे अधिकुत पादत किस राज्य में किया जाता है तो वह आपका गुजरात है जिसमें 135 मीले हैं जिसमें 135 मीले हैं यहाँ पर एहमदाबाद, सूरत, पड़ोद्र, भावनगर, पोरवंदर, राजगोट और भरूज यह वो छेत्र हैं जहाँ पर सबसे ज़्यादा मीलें वस्तर की देखने को मिलती हैं नेक क्वेशन देखिए पूरू का बॉस्टन किसे कहा जाता है यह क्वेशन भी आपके एक्जाम में कई बार आ चुका है इस चीज को ध्यान रखेगा इस टाइप की क्वेशन से आपके एक्जाम में पूछे जाते हैं तो पूर्व का बॉस्टन किसे कहा जाता है तो पूर्व का बॉस्टन आपके एहमदाबाद को कहा जाता है जो की गुजरात में है और इसके अकेले के अंदर 67 मिले हैं ठीक है आपको जब वस्तरों की राजधानी या सूती वस्त की राजधानी की बात करी थी हमने तो हमने पत सूती वस उत्पादन विक्सित होने का क्या करने हैं देखिए आपने इस चीज को नौट किया कि जहां कपास ज्यादा उत्पादित हो रही है वहां पर ही सूती वस उत्योग यहां वह पनपते हैं तो आप महराश्ट के बाद गुजरात ही एक ऐसे चाहरे जहां सुरी इस्ट दिला बंदर्गा की निकट्हा ये तीन इसके मूल कारण हैं ठीक है नहां क्वेशन देखिए गुजरात में भारत का कितना पिर्ति सquito हुझी सूतिवस्च का उत्पाधन किया Flat में जो production होता है भारत का total production का कितना percent है तो pend gelecek साथ है 35% ठीक है गुजरात में 35% सूती वस्तर का अकेले गुजरात में production होता है नेक कुशन देखें देक्षिन भारत का सबसे बड़ा सूती वस्त उत्पादक राज्य कौन सा है तो कौन सा है आपका तमिलारू है जिसमें 205 मिले हैं इस चीज से आप confusion हो सकते हैं कि यहां पर तो 205 मिले हैं गुजरात में उसे कम थी और उसके महराश में तो उससे भी कम थी फिर वो प्रतम देती है इस्तान पर कैसे आये तो उसका एक कारण है कि मीले बड़ा होने मीलों की संख्या जादा होने से इसका प्राइए बिलकुल नहीं है ऐसा भी हो सकता है कि छोटी-छोटी मीले हो ठीक हैं तो इस वजे चेननेई, बेरामबुर्द, तिरुचरापल्य और रामनात पुरम देखने को मिलती हैं नाक कोसिन देखे तमिलाडो में भारत का कितना पृतिसा सूती वस्तर का उतपादन किया जाता है तमिलाडो में भारत का कितना पृतिसा सूती वस्तर का उतपादन किया जाता है तो कितना किया जाता है 6 पृतिसात मात्र 6% जो योगदान है, टोटल भारत के जो टोटल सूती वस्त उत्पादन है, उसका 6% अकेरे तमिलाणों में होता है नेकोशन तमिलाणों में सरवादिक मीले कहां इस्तेत हैं? तमिलाणों में सरवादिक मीले कोयमटूर के अंदर इस्तेत हैं? नेकोशन तमिल्लाडों में सूती वस उत्पादन का विक्सित होने का क्या कारण है देखे सामने वो ही कारण होते हैं हर जगे के और इसका अंसर क्या है इसका अंसर है नम जलवाई और चेन्नेई बंदरगा यानि आप कि पास टांद्पोर्टर इस्टम है दूसरा नम जलवाई हो है दूसरा कापास की उपलब देता भी निकट है तो इस वज़े से नम जलवाई हो और चेन्नेई बंदरगा इसके मुख्य कारण है नेक क्योशन देखी मद्यप्रदेश में सूती वस उद्योग की कितनी मिले इस्थापित हैं तो यह आपकी 36 मिले है देश की उत्पादन का 5% मद्य प्रदेश में होता है और इसमें मुख्य तोर पे इंदौर, ग्वालियर, उजयन, देबास, जवलपुर और रतलाम यह सामने तोर पे मुख्य छेत्र है जहाँ पर मिले इस्थापित है नेक क्वेशन देखिए पच्चिम बंगाल में कितनी सूती वस्त उद्यों की मिले है तो यह आपकी 45 मिले है सरवादिक जो है हुगली नदी छेत्रों में कलकता, हुगली रहावड़ा परगना में विकास हुआ है इसका और उसके कारण क्या है सुस्तिर ह्रा में क्लकता बंदर रगाल के कि निकारता यहीं के मूल कारण है देखिये किस में किसी पर को देते हैं कि आपको पता हो ना चाहिए किस में प्रकार का कपड़ा बनता है, तो हमारे यहाँ पर सूटिंग और सर्टिंग का कपड़ा बनता है भारत का जो टोटल प्रोडेक्शन है सूटी वस्त का उसमें 4% योगदान हुआ के लिए राजिस्थान के दौरा दिया जाता है ठीक है बहुत आसान हो गई और जो आपकी दूसरा है सस्ते विद्धुत काफी हद तक डवलप हो गई है तो इस वज़े से यहाँ पर उत्योग पर अपने में मदद मिलती है दूसरा हाड़ोती को जो पठारी चेत्र है वहाँ पर कपास की विद्धुत है श्रमिक भी यहां काफी मूल कारण है जो राइसान में सूति वस्त उद्धियों के विक्षित होने का कारण है नहीं कुशन देखी राइसान में मुकते किन जिलों में हुआ है तो आपका भीलवाड़ा, उदैपुल, कोटा, गंगानगर और पाली यहां पर सूति वस्त उद्धियों का विकास तब उनके वहाँ पर production नहीं होता है उन राज्यों में, उनको अन्य राज्ये से उनको आयात करना पड़ता है और उसके द्वारा वो सूती वस्तों का निर्मान करते हैं, तो ये कौन से states हैं, आपका उतरप्देश जिसमें कानपूर, मुरादबास, हादरस, वाराणासी में, उसी तरह पंजाब हैं, अमरसर, लोधियाना, पगवाणा में हैं, उसी तरह करनाटक, बेललारी, मैसूर, बैंगलॉर, आंप्रजे, इस्तेलागना, केरियल, बिहार जैसे, बहुत से ऐसी राज्ये हैं, जिसमें मुख्य तोर पे आयातित कपास से सूती वस्तों का निर्मा अपने वाले उद्धोगों में से एक आई है, तो भारत में वर्तमाने सूती वस्तों कितना होता है, तो पैसट सू करोड़ मीटर के अप्राव सूती वस्तों का निर्मान किया जाता है, जो कि 1948 में 351 करोड़ मीटर की लगभग था, तो इसी से आप अंदाजा लगा सकते है कि भारत देश की आजाद इसे यहां पर कितनी तीवधा से इसका विकास हुआ है, कोशन है आपका प्रकृति से वर्तमान सीमेंट, जिसे पोर्टलेंड सीमेंट का भी कहा जाता है, पोर्टलेंड सीमेंट कहते हैं, जो सीमेंट हम यूज़ करते हैं उसको, उसका अविसकार किसके द्वारा किया गया था, उसका अविस्कार किसके द्वारा किया गया था, तो कौन थे वो, वो आपके 1824 में पोर्टलेंड जो इंगलेंड के अंदर है, वहां के जॉसेफ थे, जिन्होंने इसका फर्स टाइम अविस्कार किया था, एक क्वेशन देखीं, भारत में आध 2004 में छेन तमिलाडों में पुला ग़या था लेकिन इसमें production इस ट आर इंहीं और प्यास नेकिन आज विपसर रूप में पहला missing का रंखाना उन्ने सो इसार में में चेन लगा तुरह । धे भारत का पहला सीमेंट कंपनी के नम से जना जाता था 1914 में पूर्बंदर के अंदर इंडियन चीमेंट कंपनी यह भारत का पहला सफल सीमेंट कारखाना था नायक question देखframes को हम सीमेंट कारखाने के साथ ताथ काले कौणoder कारखानि कहले गए यह पहला जो सिमेंट का कार खाना हुआ, जो सफल था, उसके साथ और भी सिमेंट के कार खाने खुले थे, वो कौन-कौन से थे, तो यह आपके राइस्थान में लाकेरी, जो किलिक कनेक्शन कंपनी द्वारा खोला गया था, मद्ध्य प्रदेश में सतना में खोला गया था, जो कंपनी के द्वारा खोला गया था, गुजरात में पोर बंदर के अंदर कोला गया था, जो टारा एंड संस कंपनी के द्वारा खोला गया था, यहां पर यह पोरबंदर है, मिस्टेक है इसमें, तो देख लिजएगा, नैक क्वेस्चन देखिए, भारत उतपाद वैं, जख चुरूप से रोजगार देता है, ठीक है, नहीं कुश्चन देखिए, भारत का सीमेंट उत्पादन में विश्व में कौन सा इस्थान है, तो विश्व में इसका दूसरा इस्थान है, पहला इस्थान पर चीन का आता है, चीन में सबसे ज़्यादा प्रड़क्शन होता ह है सिमेंट का और दूसरे नंबर पर भारत में होता है, नहीं कुश्चन देखिए, एक टन सिमेंट रमान है तो आवश्चक पदात कौन से हैं, एक टन सिमेंट बनाने के लिए क्या-क्या हमें चाहिए होता है, तो वो हमें चाहिए होता है, एक पॉइंट शे टन इसमें कुईला इन सब को आविश्क तरुंक सार यूज करने पर हमें एक टन सीमेंट राप्त होता है ने कुश्चन देखिए भारत में कौन सा राज्य सीमेंट का सबसे बड़ा उत्पादक है तो आपका राजस्थान है यह इसलिए भी इंपोर्टेंट है क्योंकि यह राजस्थान सीमेंट उद्योग का प्रारम जो है राजस्थान में कहां से माना जाता है तो 1913 में लाखेडि में इसस्वक रायस्थान के अंदर है उसमें सबसे ज़्यादा सीमेंट उद्योग पनपा हुआ है तो कौन सा चेत्र है तो वह है निमबा हेडा, चित्तोडगर, कोटा, भूंदी, सवाई मादोपुर यह वो चेत्र है जहां पर सीमेंट उद्योगों का केंद्रिय करण हो गया है इसके अत्रिक उदैपुर, नाग बड़ी काईया हैं, पांच मध्यम हैं और 130 निजी हैं निजी यानि प्राइवेट, 16 बड़ी सिमेंट उद्पादन काईया हैं, पांच मध्यम की हैं और 130 निजी एकाईया हैं, नाएक क्वेशन देखी, राजिस्ताल में किस जिल्योगों सिमेंट नगरी कहा जाता है, तो और राज्य का 16 प्रतिसत उत्पादन अकेला चिताओडगर जारत मिलता है तो इस वज़े से राइस्थान की जो चिताओडगर है उसको सीमेंट नगरी कहा जाता है नेक क्वेश्चन देखिए राइस्थान में किस प्रकार की सेमेंट का उप्योग किया जाता है देखिए सीम देखिए ड और दूसरी हमारे पास होती है वह प्रत्लेंट सेमेंट रती है जो 90-3 तक बनती है और सफेज सीमेंट मात्र 10% यहां production होता है तेक है नेक कुश्चन देखीं राइस्तान में सफेज सीमेंट के कार खाने कहां इस्तित है राइस्तान में जो सफेज सीमेंट है उसके कार खाने कहां पर है तो यह आपका गौटन जो नागौन में है और खारिया खंगार जो की नेक क्वेश्चन देखिए। सिमेंट उद्योग से मुख्यता सम्मंद छेत्र हैं कौन-कौन से छेत्रों में मुख्यता सिमेंट उद्योग हैं तो वह है कटनी, सतना, दुर्ग, मंधार, बनमौर, नीमच, रतलाम, देवास, नागदा, अकलतारा, जामुल, तिल्दा और महर, यह वो मुख्य इस्तान है ज भारत में चौथा बड़ा राज्य कौन सा है तो वह आपका गुजरात है और इसमें सिमेंट की 16 बड़ी काईयां इस्तित हैं और देश का 9.4% उत्पादन गुजरात के द्वारा दिया जाता है नेक कुश्चन देखिए गुजरात में सिमेंट उत्पादन की मुख्य छेत्र कौन से है तो वह आपके एहमदाबाद, भावनगर, पोरबंदर, राजकोट, ओखा, वेरावल, जामनगर और द्वारका यह मुख्य छेत्र हैं जहां पर गुजरात के अंदर सिमेंट उत्पादन होता है एमदाबाद, भावनगर, पोरबंदर, राजकोट, ओखा, वेरावल, जामनगर और द्वारका नहीं क्यूशन देखिए किन मूल कारणों से गुजरात में सिमेंट उत्पादन का विकास हुआ है किन मूल कारणों से गुजरात में सिमेंट उत्पादन का विकास हुआ है तो किन कारणों से हुआ है ये? समुद्री सिप्यों के उपलब देता है एक तो दूसरे सस्ते स्रमिक यहां मिलते हैं और तीसरा कांडला बंदरगा का सामिप है ये मूल कारण है जिसकी विज़े यहां सिमेंट उत्पादन चेत्र कौन से है ये सभी क्या है तमिल लाणों में मुखे सिमेंट उत्पादन के छेत्र है तमिल लाणों में सिमेंट उत्पादन के विकास का मूल कारण क्या है तमिल लाणों में जो सिमेंट उत्पादन के विक्सित हुए उसका कारण क्या है nex question देखिए भारत में ुत्पादन का कितना पृतिसत पृत्पादन जारखंड में होता है जारखंड जो राजय है उसमें कितना पृतिसत पृत्पादन होता है टोटल भारत के जो plantation उसका तो वह आपका 4.4 पृतिसत होता है और इस sensitivity करनाटक में सीमेंट उत्पादन भद्रावती बागल कोट बैंगलोर बीजापुर और गुलबरगा में विक्सित होने का मूल कारण क्या है करनाटक में जो सीमेंट उत्योग जो भद्रावती बागल कोट बंगलोर बीजापुर गुलबरगा में विक्सित जो हुआ है उसका म कारण है पश्यमी घाट और करनाटक पठार के कारण आपको पता है पठारी भाग में बहुत सारे खनीच और बहुत सारी चीजि़ें हमें मिल जाती हैं तो इसकी वज़े से यहाँ पर कच्छे माल की उप्रब्दिता के कारण यहाँ पर यह विखसित हुआ है जो की पश्यमी पादन शेत्र हैं वो क्यों विक्सित हो एं तो उसका मूझ कारण है तेलांगना और रायल सीमा चेत्र में कच्छा माल उपलब्दी देखें सीमेंट में सबसे महत्पूण क्या होता है कच्छा अमाल की उपलब्दी वो कहां मिल रहा है और यह सामने तरप पठारी भागों मि मिलता है यहां पर रायल सीमत छेत्रों तेलंगना में यह उपलब्दी हो रहे हैं तो इस वज़ेशा अंद्रप्रदेश के यह चेत्र हैं यहां पर क्या हो गया सीमेंट का जो उध्योग है वो विक्षित हो गया नएक क्रूशन देखें भारत के मुख्य सीमेंट उत्पादक कौन से हैं यह हम देख चुके हैं हमने बहुत सारे स्टेट्स के और उनकी सेत्रों के बारे में देखा तो कौन से उत्पादक चेत्र हैं आपको याद होगा राजिस्थान जो सबसे टॉप पे है मंदर प्रिदेश चतिसगर्ड गुजात आपका सौथा है तमिल नाडू औ करनाटा कंथे, केरा लुप पिहार, इनके आंदर भी सिमेंट रुपादन होता है फोफिस्थान नेगा व क्रेशन देखी आजादी के समय सीमें के कितने कार काने भारत में इस्थे थे तो आजादी पसमें 23 आवρηभायरत में थे भारत में इस्थे तो भाहर पाक्वी बहज भारत की वर्तमान सीमेंट उत्पादन की चमता कितनी है तो वह आपकी 2250 लाग टन है और उसका कारण क्या है 124 बड़े कार खाने और 300 चोटे कार खाने हमारे देश में विखसित हैं भारत में घरे लूपियों के बाद से सीमेंट उत्पादन का किन देशों को निर्यात किया जाता है तो यह आपका पूर्वी एशिया और अफरीकी देशों को इसका नियात कर दिया जाता है कोशन नमबर 85 है आपका भारत में तैयार 70% कागज किस से निर्मित किये जाते हैं भारत में जो टोटल जो कागज होते हैं वो सबसे जादे जो निर्मित किये जाते हैं किस के दोरा निर्मित किये जाते हैं तो वो है गन्नी की खोई गन्नी का जो खोई होता है उससे सबसे ज़्यादा हमारे भारत देश में कागज निर्मान किया जाता है, नेक्स क्योशन देखी, भारत में आधुनिक स्वरुप का पहला कागज उद्योग का कारखाना कहां स्थापित किया गया था, भारत में जो आधुनिक स्वरुप का पहला कागज कारखाना कहां स्थापित हु हुआ था और इसके बाद 1810 में मदरास में हुआ था और 1860 में भूगली के अंदर हुआ था ने क्वेशन देखिए भारत की पहली भारतिय कागज मेल कहां इस्थापित के गई भारत की जो पहली भारतिय कागज मेल ज्यादर की भारतिय कागज मेल है वो क्या थे वो केवल पह 1889 के अंदर 1879 में इंडियन पेपर मिल के नम से इस्टार्ट हो चुछ दिए आजादी के समय कितने कागज के कार खाने भारत में इस्थापित हो चुके थे तो यह आपके 17 कार खाने थे जो आजादी के समय इस्थापित थे और 19,000 उत्पादन की इसकी चमता थी वर्तमान में भारत में इस्थापित कार खानों की कागज उत्पादन चमता कितनी है देखिए जब भारत देश आजाद हुआ था उस वक्त इसमी जो चमता थी 19,000 तन थी और जब वर्तमान इस्थिती हैं तो 128,000,000 तन कागज यहां पर उत्पादित हो रहा है और लगबग 800 बड़े और छोटे कार खाने यहां पर इस्थापित हो चुके हैं भारत के अंदर हैं नेक क्वेश्चन देखिए किन राज्यों में कागज के कार खाने मुख्य था इस्थापित हैं किन राज्यों में हैं कागज के कार खाने तीर बात आप समझ सकते हैं कहा हो सकते हैं यह तीटागर, राणीगंज, त्रिवेणी और कोलकता इसके लिए फेमस हैं। इसी तरह महाराश जिसमें मुंबई, पूना, चंदरपूर, खपोली, पीप्री और कामपटी। उतरप्रदेश के अंदर लखनौ, मेरट, सहारनपुर, जफर नगर, पंत नगर, बस्ती, मध्यप् के अंदर सूरत, वापी, बड़ोद्रा और राजकोट, ये सब ही क्या हैं? ये सब ही वो जगए हैं जहां पर कागज के कारखाने इस्थापित हैं। नेपा नगर के अंदर सरवादिक का अकबारी कागज के कारखाने इस्थाथ हैं। तो नेपा नगर के अंदर सरवादिक हैं चाहर नोंट बनाने में प्रियोट कागज है कारखाना काहां इस्ताफित किया गया है देखें देश के सरकारी नोट आपको पता है यहां पर चार टोटल प्रेस रेकर कारखा लबागत के दूर्ट इस्ताफित किया गया है, यानि नौट बनाने के लिए जो कागज होता है, वो होसंगाबाद से या फिर विदेशों से आता है, तो हमारे देश में कौन चाह है, होसंगाबाद मधर प्रदेश, नेक कुश्चन देखी, केंद्रिय जल नियामक बोर्ड के अनुसार गोमती नद के लिए कौन सी उद्ध्य मुखेता जिम्मेवार है, किसके कारण ये गोमती नदी सबसे ज़्यादा प्रदूसित हुई है, तो उसका सबसे में कारण आपके गन्य और कागज के उद्ध्यों, गन्य और कागज के उद्ध्यों से जो अपसिस निकलता है, जो वेस्टिज न कारण के फल सुरूप पक्षियों के लुप्त होने का क्या आउसत है, मतलब हमारे देश में जो प्रदूशन हो रहा है, तो प्रकृति को जो नुक्सान हो रहा है उसकी वज़े से, देखिए औध्योगी करने जो है उससे हमारी एकॉनोमी डवलप होती है, लेकिन नीचर हम हमेशा स्पोईल होनी की स्थिती में रहती है, तो हम अपने नीचर को इतना स्पोईल कर चुके हैं कि पक्षियों के लुप्त होने का जो उससत है, वो प्रतेक आठ में से एक पक्षि लुप्त होने के गगार पर है हमारे देश के अंदर, नेक क्वेशन देखिए, राइस् कितना प्रतिसत योगदान है, ठीक है राइस्थान जो है उसमें अनेकों प्रकार के खनीज वगरा पाये जाते हैं, ठीक है, यहाँ पर जो किर्शी सम्मंदित सबसे ज़्यादा प्रडक्शन होता है, लेकिन फिर भी और दोगे कुत पाद में राइस्थान एक प्ष्राच राज्या है और इसी वज़े से यहाँ जो टोटल योगदान है वो मात्र 6 प्रतिसत का है, भारत में राइस्थान सबसे बड़ा राज्या है लेकिन उसके वावजूत यहाँ पर मात्र 6 प्रतिसत उतपाद हैं, टोटल भारत में जो भी टोटल प्रडक्शन होता है, उसका म घरीलू उत्पाद में उद्योगों का कितना पृतिसत योगदान है तो यह आपका मातर 30 पृतिसत है राइस्थान का जो टोटल सकेलू घरीलू पाद यानि GDP जो इस्टेट जीडीपी है याद रखिए भारत की जीडीपी नहीं है यह किसकी है यह स्टेट जीडीपी है ठीक ह सकल घरीलू उत्पाद कहां का है राइस्थान का है और इसमें उद्योगों का कितना पृतिसत योगदान है तो इसमें 30 पृतिसत योगदान उद्योगों का है नेक क्वेशन देखी राइस्थान की सीसा जस्ता उद्योग से भारत के कुल उत्पाद का कितना पृतिसत प्र होता है जो गैलेना के फॉर्मिट में मिलता है ना क्वेशन देखी राइस्थान में सीशा जस्ता के उद्यूग कहां विक्सित हुए है तो यह आपके अरावली परवत के सेत्र में विक्सित हुए है यहां पर जाबर देबारी जो के उद्यापुर में हैं चंदेरिया चितौ होता है भारत के कुल सीमेंट उतपात का कितना के वल राइस्तान से पराप्त होता है तो यह आपका उलाएशृट है राइयन यह पूरै भारतके सिमेंट बन ती है उसका 16 प्रतिश्प के के वल राइस्थान के अंदर okay क्षिन होता है ये कुछ्जन देखेज कर ने रत्य थरावड़ं का का कार की woo किया जाता हर एं के अच्छे answer है, next question देखिए, राहिस्तान में मूर्ती वे कलात्मक सामान का कारे कहां किया जाता है, राहिस्तान में जो मूर्ती और कलात्मक सामान जो art and culture वाली जो product हैं, वो कहां पर सबसे ज़्यादा देखने को मिलते हैं, तो वो भी आपके जैपूर, जोदपूर और उद जोदपूर, next question देखिए, राहिस्तान में लाख का सामान और चूड़ियों का कारे कहां किया जाता है, तो यह आपके जैपूर और जोदपूर के अंदर किया जाता है, next question, राहिस्तान में रंगाई चपाई और बंधेज का कारे कहां किया जाता है, राहिस्तान में जो कपड़ों के रंगाई चपाई होती है, बंधेज के जो कपड़े होते हैं, उनका कारे कहां किया जाता है, तो यह आपके बाडमेर, पाली और संगानेर में किया जाता है, बाड जोदपूर जैपूर और बाडमेर के अंदर यह उध्योग हुचत है राहस्तान में संगमरमर के कटाई पॉलिस और गिसाई करने के कायां कहा है? आपको पता है राहस्तान में जो संगमरमर पाया जाता है वो बहुत अच्छी केटेगरी का होता है तो इसी वज़े से यहां कि इनके संग्मर्मर्ण की कटाई, पॉलिस और गिसाई के काईयां हैं, वो यहां इस्तित हो गई हैं, तो वो कौन-कौन सी हैं, मकराना, सिरोही, राजटंगर, चित्तौर, उदापुर और किशंगड़ी हैं, वो मुख्य काईयां हैं, जो संग्मर् कारे करती हैं, नहीं क्वेशन देखी, भारत में सरवादिक नमक उत्पादन करने वाली जील कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन- बीडवाना के अंदर इस्थत है कहा पर इस्थान में वाना के अंदर इसी तर्गे से ने क्सम देखें वारत में हैं किस राज्या में किया जाता है भारत में सरवादिक जो भेड़ पालन है वो किस राज्य में किया जाता है आपको पता है भेड़ पालन में जो दूद के बाद फिर आप यूद और मीट के बाद इसमें सबसे ज़्यादा जो यूज किया जाता है वो उनके लिए इसको मुक्रूप से पाला जाता है तो ये हमारे राहिष्थान के अंदर ही सबसे ज़्धा पाली जाती है तिकिंगे? राहिष्थान में सरवादिक भेड़ पालन किया जाता है Nex question राहिष्थान में उनी कंबल बनाने का कारे कहा किया जाता है? जहां भेड ज़्यादा पाली जाएंगी वहीं उनी कप्रें भी आराम से मिलेंगे तो यह कहां किया जाएगा बीका नेर जूदपूर बाड मेर और पाली में बीका नेर जूदपूर बाड मेर और पाली में उनी कमबलाजी बनाने का कारे किया जाता है नेक क्योशन देखिए भारत में तिलहन उत्पादन में राजिस्थान किस इस्थान पर आता है भारत में तिलहन उत्पादन है उसमें राजिस्थान किस नमबर पर आते है तो देखे आपको यह पता होना चाहिए तिलहन क्या होती है तिलहन वो फसले होती है हम जानते हैं तिलहन वो फसले हैं जहां तेtechn हैं इसकता है तो क parlar आसे होता है जैसे आपका सर्सौुन हो गएप सर्सौून हो गया है जैसे आपका स्वैय Hahn हो गया जैसे आपका स्वैय सबक्व है इस अपक 87 ADC अर्णी振िक निकालने के काई हैं गया कहहां इस्तित है राइस्थान में भूंग फली, सरसों, सरवाबीन, अलसी, अरंडी का जो तेल निकालने के कई हैं वो कहा है इस्थित हैं तो यह आपकी अलवर्ज, जैपूर, दौसा, कोटा और भूंदी छेत्र में सरवाधिक विक्सित हैं नेक कुश्चन देखिए राइस्थान में चीनी उद्योग कहा है इस्थित हैं तो बूंदी चितोड़ और भिलवाड़ा में यह कौन सी जगह है यह यहाँ पे गन्ना पास में होता है यहाँ यह हरोती के पठार यानि काली मुठी का शेत्र है तो यहाँ पे क्या होगा गन्ना होगा और गन्ना होगा चीनी के उद्योग लगेंगे और चीनी के उद्योग लगेंगे तो यहाँ पे चीनी उद्योग का काट खाने भी लगेंगे तो बूंदी चितोड़ भिलवाड़ा क्या है चीनी उद्योग का जगह है राइस्थान में गौारगम उद्योग कहा इस्थित है राइस्थान मे जो कागल जिद्ध होग है वो कहाँ परिस्तित है तो RayaShthân का जो कागल जिद्ध होग हम पहले भी इसके बारे में बात कर चुके है घौसणडा कोटा भीलवाड़ा उद्यपूर और बासवाड़ा में ये इस्तित है और यिए के साथ बचों ये chapter होता है समा आप क्लास 10 का chapter मानव संचादन जिसमें हम पढ़ेंगे भारत की जंगरना के बारे में जो की 2011 में हुई थी उससे concerning facts और इन questions को लाने में समय इसलिए ज़्यादा लग गया क्योंकि हमारी books के अंदर बहुत सारे facts misprinted हैं इसके जो next chapter है transportation system है उसके अंदर भी अभी जो central government ने बहुत सारे national highways के नाम change किये हैं और भी बहुत सारे चेंजमेंट हुआ हैं तो इसकी वज़े से वहांके facts में भी काफी बदलाव हुआ है और जब बदलाव होता है तो definitely question और ज्यादा important हो जाते तो वह ही हमारे यहां पर question देखने को मिले question number first है आपके बास भारत में प्रिथम जंगर्ना कब हुई थी भारत में प्रिथम जंगर्ना कब हुई थी देखे प्रिथम जंगर्ना और प्रिथम व्यवस्थित जंगर्ना यह दोनों अलग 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 लग ती तो प्रिथम जंगर्ना कब हुई थी यह आपके हुई थी हुई थी लाड रिपन के काल में तो ये भी पूशा जाता है कि किस के काल में ये प्रिथम वेश्टे दिनना हुई थी तो लाड रिपन के काल में ये 1881 में हुई थी नेक क्वेशन देखें, सन 2011 में होने वाली जो जनगर्णा है वो भारत की कौन सी जनगर्णा थी, यह आपकी पंदरवी जनगर्णा थी, जो अठारा सो बैतर से 2011 के बीच की थी, तेके, पंदरवी जनगर्णा, नेक क्वेशन देखें, सन 2011 में होने वाली जनगर्णा भारत की कौनसी व्यवस्थित जन्गरना थी, देखें, व्यवस्थित जन्गरना और जन्गरना, मैंने आपको बताया था, उसमें difference है, तो जब आपसे केवल, जब तक व्यवस्थित सब्द का use न किया जाए, जब तक आपको पंदरवा लिखना है, और in case अगर व्यवस्थित सब्द जन्गरना में होने वाली जन्गरना भारत की स्वतंता के पश्चात होने वाली कौन सी जन्गरना थी, हमारा देश स्वतंतर हुआ है, उसके बाद से कौन सी जन्गरना थी है, यह आपकी साथ भी जन्गरना थी, जो 1951 से 2011 के पीच में हुई, नएक क्वेशन देखें, जन् च्छे करोड 85,484,430 ने कुछने देखी जंगंड़ना 2011 की अनुसार राइस्थान का भारत में कौन सा इस्थान है तो इसमें आपको बताना है आठवा इस्थान और इसमें एक और मिस्कंसेप्शन है और वो क्या है आपका तेलंग नारज़े 2011 के बाद बना था और जो की और अगर तेलंगना राज़े के बनने के बाद उस चीज को देखा जाए तो ये सात्वा राज़े होता है जो भारती जंगंड़ना के नुसार आता है तो तेलंगना बनने के बाद इसका इस्थान जो सात्वा है और वैसे 2011 के हिसाप से देखा जाए तो आठवा इस्थान थ कि यह कि यहांना दो हḥजार किनशार में न्यूनत्म संखया कि आवाले कौन से हैं जैसल में पता है जैसलakे मैקजिम नहीं जो छेत रहा हो आपका क्या है मरुस्तल है तो वहाँ पर डेफिनिटली सबते कम लोग पाई जाएंगे दूसा है प्रताब गर्ड फिर से रोही फिर बूंदी और रासमन्द यानि सबसे कम न्यूंतम जन्शन का किसके एजसल मेर की है फिर प्रताब गर्ड दूसरे नं यूंतम और अब हम पढ़ने अधिकतम तो अधिकतम आपको पता है जैपूर है जैपूर हमारे राइस्थन की कैपिटल है तो डेफिनिटली यहाँ पर ही सबसे ज्यादा होने की संभावना होती है दूसरा है जोधपूर जोधपूर भी कैपिटल से कम नहीं है वो भी आप मिनी केपिटल कह सकते हैं तो जैपूर जोदपूर उसके बाद तीसे नमबर पर अलवर्ड चौथे नमबर पर नागार और पाचवे नमबर पर उद्यपूर है नेक क्रेशन देखिए जंगर्णा 2011 के अनुसार राइस्थान में आयू वर्ग जीरो से 6 वर्ग देखिए यह ज जनगर्णा 2011 के नुसार राइस्थान में आयू वर्ग जीरो से 6 वर्ग में अधिक्तम जन्जंग के अवाले पांच जिले कौन से हैं या अब सबसे ज्यादा बच्चे किस जिले के अंदर हैं कौन से जिलों में हैं तो देखिए आप सबसे ज्यादा जैपूर में दूसरे जोदपूर में तीसे नंबर अलवर्ग चौथा नंबर नागौर और वुदैपूर पांच वर्ग तो यही क्रम है इसका नाइक क्वेश्चन देखिए जनगर्णा 2011 के नुटा राइस्थान में आयू वर्ग जीरो से चैवर्ग का यानि आपका बालवर्ग जो है उसमें सरवादिक जन्संग क्या प्रतिसत के जिले में है इसका मतलब क्या हो गया इसका मतलब हो गया मान लीजे आपके यहाँ पर जो किसी छेत्र में 200 लोग हैं 200 लोग में से जो 20 लोग हैं वो कैसे हैं वो 0 से 6 वर्ग में आते हैं तो इसका मतलब क्या हो गया वहां का जन्संग क्या प्रतिसत बालवर्ग का क्या हुआ वहां का 10 प्रतिसत हो गया यानि 200 में से मात्र 20 लोग तो इस वज़े से इस तरीके से जो सरवादिक जन्संग क्या बालवर में आता है, नेक क्रेशन देखिए, जन्संक्या 2011-2019 सार राइस्थान में बालवर गर में न्यून्तम जन्संक्या वाले पांच जिले कौन से हैं, यह आपका जैसल मेर, जिसमें सबसे कम बच्चे पाये जाते हैं, फिर प्रताबगड, फिर भूंदी, फिर सरोही और पोलाष्ट में राज समन यह क्रम से हैं, तो सबसे कम बच्चे जैसल मेर के अंदर, देखे, आपको पता है, जैसल मेर मेर पाये, फिर बूंदी के अंदर फिर स्रोही और फिर रासमन नए क्वेश्चन देखें जनगर्णा दोज गारेक के अनुसार राइस्थान में आयू वर्ग 0-6 वर्च यानि बालवर्ग का नियूंतम जनजंक्या प्रतिसत किस जिले में हैं। सबसे कम जनजंक्या बालवर्ग के किस जिले में हैं तो वह आपका स्री गंगा नगर हैं जहां केवल 12.97 प्रतिसत बालवर्ग के लोग हैं। नए क्वेश्चन देखें। सरवादिक महीला जनजंक्या कितने प्रतिसत हैं। हमारे टूटल पूरे राईस्थान के अंदर जब जनगर्णा 2011 होई थी तो राईस्थान में जो महीला जनजंक्या वह कितने प्रतिसत हैं। तो ये 48.14 प्रतिसत महीला हैं हमारे देश्चन में। नएक क्योश्चन देखें। जन्गर्णा 2011 के नुशार राइस्थान में सरवाधिक पुरुस जन्शंक्या वाले पांजिले कौन से हैं? यह आपका करम से जैपूर, फिर अलवर, जोथपूर, नागौर और उदैपूर. सबसे पहले आपका जैपूर आता है, फिर अलवर आएगा, फिर जोथपूर, फिर नागौर और फिर उदैपूर. नेक क्वेशन देखें, जन्गर्णा 2011 के नुशार राइस्थान में पुरुस जन्शंक्या कितने प्रतिसत है? टोटल राइस्थान में आपको पता है, महिला प्रतिसत से आप पुरुस जन्शंक्या का प्रतिसत भी निकाल सकते हैं, दोनों से एक भी याद हो तो आपको कितना है? 51.86 यानि 51.86 प्रतिसत आपकी पुरुस जन्शंक्या 2011 के नुशार रही है. नेक क्वेशन, जन्गर्णा 2011 के नुशार राइस्थान में पुरुस वैस्त्री वर्ग में नियूनतम जन्शंक्या वाले 5 जिले कौन से हैं? जन्गर्णा दूसरे नुबर पर सरोही तीसरा, बूंदी चौथा और रासमत पांच वे नुबर पर आता है. नेक क्वेशन, 2001 जन्गर्णा वे 2011 की जन्गर्णा देकि क्वेशन तो वैसे सामने तोर पर आपको 2011 से ही आएंगी, लेकिन जिब कंपरिटिव स्टेडी के क्वेशन कई बार जो दसकी व्रद्धी दर है, मतलब आपको पता है, दस साल में यह हुई है, तो दस साल में जो व्रद्धी दर है, वो कितने प्रितिशत की कमी आई है, हमारे देश में जो है व्रद्धी दर है, उसमें कमी आई है, और 2011 से 2011 के बीच में, तो कितनी कमी आई है, तो देकि यह का 7.1% की कम्याई है 10 के व्रद्धी दर में और 2001 में जो 28.4% था वो 2011 में 21.3% रह गया जो क्या 28.4% था जो आपके व्रद्धी दर थी वो आपके 2011 में 21.3% दर्च की गई है नएक क्वेशन देखें जंगर्णा 2011 के नमसार राइस्थान में सरवादिक व्रद्धी दर्वाले तीन जिले कौन से हैं जंगर्णा 2011 के नमसार राइस्थान में सरवादिक व्रद्धी दर्वाले तीन जिले कौन से हैं तो सबसे ज़्यादा बार्बेर जिसमें 32.5% की व्रद्धी हुई है जैसल में 31.8% की और जोथपुर में सच्थाइए इस 0.7% की यह तो एरिया है यह एक्षवर में कुछ मरुस्तली है या फिर नेश्रली यह ऐसे एरिया है जहां पर निवास आसान नहीं होते हैं जैसे जैसे टेकनोलोजी बढ़ रही है तो निवास स्थान सहूलियत और अनुकूलताय बढ़ती जा रही है और इसी वज़े से यहां पर जीवण यापन की संभावना है बढ़ती जा रही है और प्रोडेक्शन रेट वर्दी दर बढ़ता जा रहा है नेक क्वेशन देखें जन्गर्णा 2011 के अनुसर राइस्थान में नियूंतम विर्दी दर्वाले तीन जिले कौन से हैं तो आपका स्री गंगा नगर जो है उसमें मात्र 10.3 रही जुन जुन में 11.7 पिर्दी सत और पाली के अंदर 11.9 पिर्दी सत दर्च की गई है नेक क्वेशन दोजार एक की जन्गर्णा वे 2011 की जन्गर्णा के अनुसर जन्गर्णत में विर्दी दर्च की गई है तो यह आपका 35 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमेटर की व्रदी दर्च की गई है यानि 2001 में जहाँ पर एक किलोमेटर के अंदर 165 व्यक्ति रहते थे आज 2011 में वहाँ पर 200 व्यक्ति निवास कर रहे हैं तो यहाँ पर 35 व्यक्ति प्रति वर किलोमेटर के हिसाब से व्रदी दर्च की गई है नेक क्वेशन देखिए 2011 जनगना के निवसार राइस्थान में सरवाधिक जनगनतो वाले तीन जिले कौन से है सरवाधिक जनगनतो यानि कम भूमी पर ज़्यादा निवास करने वाले तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा पॉपलेशन कहाँ पर दिखाए देती है हम जानते हैं जयापूर के अंदर क्योंकि वो है आमारे राइस्थान का कैपिटल और जयापूर के अंदर पांसो पिचान में लोग एक किलोमेटर के दारे में रहते हैं दोसे नमर पर भारत पूर का और तीसे नमर पर दौसा का ने कुछ है 2011 ज़्यारे ज़्यादा के अंदर राइस्थान में नियूंतम ज़्यादा वाले तीन जिले कौन से हैं तो यह आपके हैं जैसल में जिसमें मात्र सत्रे व्यक्ति प्रतिवर किलोमेटर रहते हैं विकानेर में 78 और बार मेर में बार मेर तीस तरीके से सबसे कम जणगनत्त वाले कौन से हैं जैसल में पर तंपे ए विकानेर दूसरे नमर पर आता है बार मेर आपका तीसरे नमर पर आता है जणगन्ना 2011 के अंदर ने कुछ्ष Но 2001 की जंगर्णा में 2011 की जंगर्णा के अनुसार लिंगा नुपात में कितनी वर्धी दर्ज की गई है लिंगा नुपात में वर्धी दर्ज की गई है लिंगा नुपात क्या है आपका आपका 1000 पूरुसों पे इस्ट्री की संख्या तो वो क्या है तो देखिए, साथ की व्रद्धी इसमें दर्श कही गई है, 2001 में 921 इस्त्री थे 1000 पुरुसपर, वहीं 2011 में 928 महिलाएं इस्त्री हो गई 1000 पुरुसपर, तो इसमें कितने का डिफ्रेंस आया है, इसमें साथ की व्रद्धी हुई, ठीक है, नेक क्वेशन देखें, 2011 जणगर नाकेमसर राइस्थान में सरवाधिक लिंगानुपात वाले तीन जिले कौन से हैं, डूंगरफूर जिसमें 944 में हैं, रासमन 990 और पाली 987, यह सरवाधिक लिंगानुपात पाया जाता है राइस्थान के अंदर, नेक क्वेशन, 2011 जणगर नाकेमसर राइस्थान में किस जिले में सरवाधिक लिंगानुपात दर्ज किया गया है, सरवाधिक लिंगानुपात किस में दर्ज है, तो आपका जैसल मेर में हैं, जहां 821 से 852 हो गया, पहले कि जहां था, उसका 820 था, और दूसरी बार में क्य जिले में जड़ा जूडगानुपात किस जिले में लिंगानुपात किया हुआ हुआ ओ, तो 2011 जणगर नाकेमसर राइस्थान में किस जिले में लिंगानुपात सरवाधिक कमी दर्ज कि गई है, 2011 जणगनाने के रुषा सरवाधिक राजिस्टान में किस जिले में लिंगानुपात में सरवाधिक कमी दर्श की गई है तो वो आपके डुंगरपूर में की गई है जहां 2022 थी 1000 पूरसों पर लड़किया या इस्तरिया और वो आप 904 आण में देखी गई है काउंटिंग में 2011 जणगना के रुषा राजिस्टान में न्यूंतम लिंगानुपात वाले तीन जिले कौन से हैं तो आपका धौलपूर है जहां मात्र 846 महिलाएं है एक हजार पूरसों पर उसी तरह जसल बेर के अंदर 852 है एक हजार पूरसों पर और उसी तरह करौली में 861 है एक हजार प स्एटपूर है दूसे निरो पर जैसल मेर और तीसे निरो पर करौली नहीं कोशियां देखिए 2001 जणगर्णा वे 2011 की जणगर्णा के अनुसार बाल लिंगानुपाद यानी जो बाल वर्ग का लिंगानुपाद है उसमें कितनी कमी दर्च की गई है तो कितनी कमी है 21 की कमी दर्च की गई है ये काफी ज़्यादा है 2001 में जहां 909 बच्चियां पैदा होती थी 1000 लड़कों पर वहीं पर 2011 में 888 लड़कियां पैदा हो रही है 1000 लड़कों पर तो ये बहुत मिजर लिंगानुपाद दर्च किया गया है जो नेगेटिव है नेख क्वेश्चन देखिए 2011 जणगर्णा के निउसार राइस्थान में सरवाधी के बाले लिंगानुपाद है वो कितीन जिलों में काउंसे है तो बासवाड़ा है जिसमें 934 है प्रताबगाण में 933 और भीलवाड़ा में 928 आपको समझ में आ गया होगा बासवाड़ा प्रताब गर देती है और भीलवड़ा देती है पर नहीं क्वेशन देखी दो हजार ग्यारे जणगर्णा के इनुसार राइस्थान में नियूनतम लिंगानुपाद वाले तीन जिले कौन से हैं जो बालवर्ग आपका आता है आयूवर्ग जीरो से छे वर्ट्स में उसमें न नजरू 837, सीकर 848, और करोली 852, तेके? राइस्थान में नियून्तम वे अधिक ποbn साक्शर्था प्रतिसंत किस जिले में है? Cetakर्ब आ है जले में तो यह आपका सबसे नियूनतम तो थी जालवर में जो 54.9 प्रतिसंत था और अधिक τοम कोटा में पाई गई जिसमें 60.5% साक्षर्था पर्थिसत देखा गया है Next question 2011 जंगर्णा के नुशार रायस्थान में महिला वे पूरुस साक्षर्था कितने पर्थिसत है यह आपका पूरे रायस्थान के अंदर की बात करें तो महिला में 52.1% महिला वे साक्षर है जबकि पूरुस 89.2% साक्षर है यानि 52.1% महिला वे साक्षर है और पूरुस 79.2% Next question 2011 जंगर्णा के अनुशार रायस्थान में सरवाधिक पूरुस साक्षर्था प्रतिसत किस जिले में दर्ज की गई है देखे यह तो questions है यह REIT के हिसाब से थोड़ी से hard है question थोड़ी से हलगे आते हैं REIT में लेकिन इस बार जो paper delay पर डिले हो रहा है तो हो सकता है कि paper का थोड़ा standard high रखा जाए तो India task को आपको याद रखना चाहिए 2011 जड़ना के नुशार राईस्थान में सरवाधिक पूरुसाख चरता प्रतिसत किस जिले में दर्ज किया गया है किसमें गया गया है जुनजुरों में 86.9% जबकि नियूनथम जो है वो प्रताब गड़ में 69.5% था पुरु साक्षरता सरवादिक किस जिले में है चुन जुरू में है जो की 86.9% और जब किसमें है नियुनतम प्रताब गड़ में जिसमें 69.5% यानि 90.5% दर्श की गई है ने कुशन, 2011 जन गर्णा के नुसार राइस्थान में सरवादिक इस्त्री साक्षरता प्रतिसात किस जिले में दर्श की गई है तो आपका जो कोटा है उसमें ही 65.9% जो है सरवादिक इस्त्री साक्षरता दर्श की गई है जब कि नियुनतम जो है जालाओर में जो किवल 38.5% जिसमें साक्षर कही गई है ने कुशन देखिए 2011 जन गर्णा के नुसार राइस्थान में अनुसूची जन जाती की जन जंक्या कितने प्रतिसात है यहां राइस्थान की बात हम कर रहे हैं आपे ने कुशन देखिए जन गर्णा 2011 में राइस्थान में सर्वादिक अनुसूची जन जाती वाला जिला कौन सा है सर्वादिक अनुसूची जन जाती किस जिले में पाईगी तो वह है आपके बासवाड़ा में जिसमें 6.4% प्रतिशत के अगर आधार पर देखा जाए तो सबसे ज़्यादा बासवाड़ा में और संख्या के अधार पर देखा जाए तो उदैपुर में सर्वादिक अनुसूची जन जाती हैं देखने को मिलती हैं बासवाड़ में 6.54% है जिवकि उदैपुर में 15,25,289 की जन जाती के बारे में पूछा जाए तो यह देखा जाए कि किस जिल्ले में सर्वादिक है तो देखे प्रतिशत के अधार पर तो बासवाड़ा में है और चंक्या के अधार पर उदैपुर में है तो यह दोनों ही अलग-अलग चीज़े है नेक क्वेशन देखें 2011 की जन जाती किस जिल्ले में डर्ज की गई है किस जिल्ले में है नियूंतम तो यहां पर भी वही बात है अब प्रतिशत के आधार पर तो नागौर में है जो 0.31 प्रतिशत मात्र अनुसुचि जन जाती के लोग निवास कर नेक क्वेशन 2011 जन गरना के अनुसार राइस्थान में अनुसुचि जाती की जन संक्या कितने प्रतिशत है अनुसुचि जाती के बारे में हमने बात करें अनुसुचि जाती के बारे में तो राइस्थान में कितने प्रतिशत है अनुसुचि जाती 17.8 प्रतिशत की लोग यहाँ पर निवास करते हैं ठीक है ने कोशन दो हजार ग्यारे जंडगरना के अनुसार राइस्थान में सरवाधिक अनुसुचित जाती किस जिले में दर्च की गई है तो किस जिले में हैं सरवाधिक वही बात है कि स्री गंगान अगर में पृतिशत के आधार पर है और अग तरह जैपूर में संख्या के अधार पर दिखा जाए तो सरवाधिक जो अनुसुचित जाती के लोग हैं जैपूर में निवास करते हैं ने कोशन देखें 2011 जन गरना के नुसार रायस्थान में नियून्तम अनुसुचित जाती किस जिले में दर्च की गई है तो आपके डूंगर पूर के अंदर है इसमें अधार पर प्रतिसत के अधार पर देखा जाए या संख्या के आधार पर दोनों ही इस्तिति में यहाँ पान अनुसुचि जाती की जो संभाना है वो सबसे कम है तो यहाँ पर प्रतिसत और संख्या दोनों के आधार पर आंसर क्या होगा दूंगर ठीक है नेक कुशन देखें जन गरना 2011 के अनुसार रायस्थार में सहरी जन संख्या कितने प्रतिसत दर्च की गई है यह कुशन काफी इंपॉर्ट निवास कितने प्रतिसत में है काफी मायने रखता है तो इसी वज़य से यह कौशन भी काफी मायने रखता है कि जन गरना 2011 के अनुसार रायस्थार में सहरी जन संख्या कितने प्रतिसत दर्च की गई है देखे तो इसका आंसर क्या है 24.9% और अगर 100 में से 24.9 रटा दिया क्यार्त है तो बाकी का बचा ग्रामींट परिविय से 75.1% रहते हैं यह जनकरना डुजार गारे के अनुसार रायस्थान में सरवाधिक ग्रामींट पृतिसत में किती सहरी बिवाधियस यह की ब्रतिसत दिले में सर Tucson जादा निवास करने वाले ग्रामिंट च्छय-में पॉटा में रिच voltar साथ परसेंट करते इसी इस पर क्ष्थ बहुत कम लोग निवास करते हैं जब्कि डूंगर्पूर में यह सरस निवास करते हैं और राइस्थान में एक लाग से अधिक जनसंख्या वाले नगर कितने दर्ज किये गए आपको पता है कि आपके राइस्थान में कितने जिले हैं और उनमें से आपके कैसे कितने जिले हैं जिनके अंदर एक लाग से भी अधिक जनसंख्या वाले नगर पाए जाते हैं तो कौन से हैं ये तीस नगर ऐसे हैं जहां पर एक लाग से भी अधिक जन्संक्या वाले नगर के तौर पर इनको दर्ज किया गया है ने कुशन किस समय में राइस्थान में रणात्मक प्रतितर की गई थी देखे हमारी जन्संक्या दिन दूग्मी राजचोग्मी बढ़ती जा रही है रंतर बढ़ती जा रही है लेकिन एक समय ऐसा भी आया था जब रणात्मक प्रतितर यानी जो जिस स्पीड से लोग बढ़ रहे थे जन्संक्या बढ़ रहे थी उसके बतले घटन गई थी और कब हुआ था ऐसा ऐसा हुआ था 1911 से 21 में 1921 के बीच में हुआ था और ये क्या है ये जो काल था ये युद्द के समय के आसपास का काल था तो इस वज़े से यहां पर रिणात्मक व्रधी दर्ज की गई थी नेक क्योशन देखें सरवादिक व्रधी दर्धी जन्संक्या की वो राइसान में किस वर्ध दर्ज की गई है तो यह आपकी 1981 में दर्ज की गई जिसमें 32.78 में प्रतीसत की जनसंक्या वर्दीदर दर्ज की गई नेक क्योशन देखें भारत में राजिस्थान की जनसंक्या कितने प्रतीसत है भारत में जो राजिस्थान की जो टोटल जनसंक्या है तोटल भारत की जिनसंक्या उसमें कितना प्रतिसत योगदान केवल राहिस्तान की जिनसंक्या है तो वो आपका 5.66% है यह नि 5.66% प्रतिसत जिनसंक्या केवल राहिस्तान की है इसमें नेक क्वेशन देखें, जन्गर्णा 2011 के नुसर राहिस्तान में धर्म के आधार पर सरवादिक जिन्शन के आधार पर अगर देखा जाये तो सरवादिक जिन्शन के आधार धर्म कौन चाहे, तो हम जानते हैं इसका आंसर है हिंदू, ये हैं 88.49% जब कि मुस्लिम लोग 9% है कितनी जर्म दर्ज की गई है, कितनी जर्म दर्ज की गई है, तो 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 तरची गयी है नेक क्योशन जंगर्णा दो मिर्ट्यू दर्ज की representations कितनी सीसु मिर्ट्यू दर्ज की गई है तो इसकी टार्च उत प्र तेविन एशान्म्त lives रिक्षा में से 38 आर्चीहि जन्म्त हो जाते हैं तो इसका क्ल्वित हो जाते हैं तो मिर्ट्यू उतर्च हो जाते हैं तो इसकी दर क्या हुई 38 बच्चे 30,000 जन्मिय बच्चे ठीक है नहीं कुशन जंगर्णा दोज और गारेक अनुसा राइसान में कितनी जीवन पृत्यासा दर्ज की गई है व्याद रखिएगा जीवन पृत्यासा क्या है सामने औसत विक्ति के द्वारा निकाले गए जीवन की आयो तो जीवन पृत्यासा कितनी है हमारे राइसान की तो वह है 68.3 वर्स तक एक औसतन जीवन पृत्यासा है हमारे लोगों की राइसना में कौन सी दर? यह काफी इंपोर्टेंट कोश्चन है और इसको थोड़ा से ध्यान से पढ़ियेगा राइसना में कौन सी दर तो ये भी positive है, जनगनत वह बढ़ेगा, तो ये थोड़ा सा negative है, क्योंकि जमी नीशित है और जनगनत औसस से ज़्यादा हो जाता है, तो ये गलत होगा, शाक्षरता बढ़ना भी अच्छी बात है, पुरुशाक्षरता भी अच्छी बात है, इस्त्री साक्षरता भी इतना उचेत नहीं है, क्योंकि ये हमारे लिए ज़्यादा होता जा रहा है, तो जन्षंग के अव्रदी दर ही एक ऐसी मात्र दर है, जो राष्ट्य औससस से, यानि पूरे भारत के अगर औस तन अगर व्रदी दर निकाली जाए, तो उसमें जो औससस जो दर है, उससे भी जादा राष्थान में जन्षंग के अव्रदी दर है, और बाकी चीजियों का अगर औससस निकाला जाए, जैसे भारत का लिंगानुपात क्या है, तो उस औससस ने हमेशा राष्थान का नीचे राए, जनगनत भी नीचे राए, कुल साक्षरता भी नीचे रही है, इसी के साथ आपका चेप्टर होता है समाप, और यह कोशन सामने तोर पे देखा जाएगा, तो इसमें काफी डेटा आपकी बुक से मैस नहीं करेंगे, क्योंकि वो एक्ट्वन में मिस्प्रिंटेड है, तो आप तुससे परिशान मत होईएगा, गफलत में मत आईएगा, या क्लास 10 का चेप्टर नुबर 13 जो है आपका टांस्पोर्टेशन सिस्टम, कोशन नुबर 1 है आपके साथ, पाइपलाइन का प्रकार किस प्रकार के परिवहन के अंतरगत आता है, पाइपलाइन जो होती है, वो किस प्रकार का परिवहन है, वो जल परिवहन है, स्थल पर जगत आती है नहीं क्यूशन देखें कि राइस्थान रोड विजन 2025 से काफू कुशन आते हैं और यह काफ़ी important पॉइंट है तो इसका ध्यान रखेगा राइस्थान रोड विजन 2025 के अनुसार कितने वर्सों में सभी गाओं को सड़कों से जोड़ने का उद्दे से रखा गया है तो आपका 15 वर्स के अंदर ये कारे होने के लिए विजन रखा गया है नेक क्वेशन देखें राइस्थान रोड विजन 2025 के अनुसार कितने वर्सों में फ्लाइ ओवर वेच चार लेन के राजमार्ग बनाने का उद्देश्य रखा गया है तो कितने टाइम में रखा गया है ये आपका मात्र 10 वर्स में रखा गया है नेक क्वेशन देखें भारत में राष्ट्री राजमार्गों की लंबाई कितनी है वो कितने लंबे हैं उनकी टोटल लंबाई अगर ना पी जाए तो कितनी है तो यह आपकी 12,39,709 km लंबाई है इनकी लगबग ने क्वेशन भारत में सटकों की कुल लंबाई कितनी है भारत में चाहे राष्टे राजमार को हो चाहे कोई जिस्टिक हाइवे हो तो यह सब टोटल जो है कितनी लंबाई है इनकी यह आपका 56.03,00,00,00 लंबाई है ने कोईशन राष्टे राजमार कों की कुल लंबाई कितनी है राजिस्टान की अगर केवल बात की जाए तो उसमें राष्टे राजमार कों की कुल लंबाई कितनी है तो वो आपकी 10,725.63 km इसके अंदर के लंबाई बताई गई है 10,725.63 km राष्ट्रे राजमार के लंबाई है हमारे राजिस्थान में नेक क्वेशन देखें राष्ट्रे राजमार किसके नियंतर्ण में होते हैं? राष्ट्रे राजमार्ग जो हमारे देश में बने हुए हैं वो किसके नियंतर्ण सेत्र में हैं तो यह आपके भारतिय राष्ट्रे राजमार्ग प्राधी करण यानि नियंतर्ण अलग चीज है और नियंतर्ण अलग चीज है और निर्माण अलग चीज है निर्मान किसके द्वारा किया जाता है तो इसका निर्मान होता है केंद्री ये लोक निर्मान विभाद CPWD के द्वारा CPWD के द्वारा इसमें निर्मान किया जाता है राष्ट्रे राजमारगों का राष्ट्री राजमार्गों की लंबाई कुल सड़कों का कितना प्रतिसत है जब टोटल राष्ट्री राजमार्गों के बारे में बात की जाती है तो जब और जो सड़के हैं उनसे कितना प्रतिसत है जो राष्ट्री राजमार्ग है तो यह आपका मातर दो प्रतिसत सड़क तो आपको पता है परिवहन के बहुत अन्य साधन भी हैं तो जो आपका राश्टे राजमार्ग द्वारा कितना यात भाग वहन किया जाता है यह आपका संपूर यात यात का 40.35 जो की काफी ज्यादा होता है तो संपूर यात का 40-35 भाग इससे यूज किया जाता है ने कोशन राज्य सड़क नीती भारत में किस राज्य में सरपतम बनाई गई और कब यह हमारे राज्थान के अंदर वनी थी राज्य सड़क विकास अधिनियम किस वर्स लाया गया तो यह आपका 28 अपरेल 2002 के अंदर लाया गया था ने कोशन राज्य सड़क विकास नीती कब आई ती तो यह आपकी 2013 में आई थी ने कोशन रेड़ कॉर का विस्तारित रूप है रेड़ कॉर की फुलकॉम क्या है रेड़ कोर क्या है रोड इंफर स्ट्रेक्ट्टर डवलप्मेंट कोपरेशन ऑफ राजिस्ता लिमिटेट ठीक है तो यह आपका काफी इंपर्टेंट है तो इसको आप याद रखेंगे न सब्सक्राइब को पता है चार रास्ते हैं जिसमें जिल्ली मुंबई चेदने और कोलकता जो महानगर है उनको अपस में जोड़ा गया और यह सब्सक्राइब करने का संकित किया गया था दीके स्वार्णिम चत्रबुज का जो निर्मान किया गया था तो उसमें कितने लैन वाली सड़कों का निर्मान करना था दूसरी बात यह है यह कोशन काफी इंपोर्टेंट है क्योंकि कई बार कोशन आ चुका है तो इस चीज़ को आप याद रखेंगा है श्वार्णिम चत्रबुज के तहट निर्मित सड़कें कितने राज्यों से निकलती है वो कितने राज्यों से निकलती है तो यह आपके तेरे राज्यों हैं जिसमें दिल्ली, हर्याणा, राजितान, गुजरात, महराष, करनाटक, तमिल नाडू, आंधर प्रदेश, श्वार्णिम चत्रबुज योजना है, इन सभी को आपको याद रखना है, यह बहुत ज्यादा इंपोर्टन्ट है, जब आपके से बात की जाए, सबसे बड़ा नेशनल हाईवे कौन सा है, सबसे चोटा नेशनल हाईवे कौन सा है, तो यह हमारी सड़क उजाओं कि कुछ वो मुखे कुशन्स हैं जो बार-बार रिपीट होते रहते हैं, यह किस स्टेट से रिंकलते हैं, कहां से स्टार्ट होते हैं, कहां तक हैं, तो यह चीज़ें काफी इंपोर्टन्ट रखते हैं, तो आप इन राज्यों को निश्यतुर्प से याद रखेंगे, नेक कुशन उत्तर दक्षिन गलियारा, यानि उत्तर भारत से दक्षिन भारत तक के लिए जो सड़क बनाई गीए, उसको उत्तर दक्षिन गलियारे के तोर पे जाना जाता है, उत्तर दक्षिन गलियारे के तहर्ट सड़क निर्मार्ण कहां से कहां तक निर्मित किया गया है, तो यह स ये एनेच फोटी पोर कहलाता है और ये 3717.64 किलो मेटर लंबा है ने कुशन उत्तर दक्षिन कलियारा जो है उसके तह जो निर्मिश सड़क है वो कितने राज्यों से निकलती है कौन-कौन से राज्येस में है इसमें भी 13 राज्ये हैं जमु कश्मीर हिमाचल प्रदेश प्रदेश करनाटक और तमिल्लारू तो ये आपको याद होने चाहिए ने कुशन देखें पूर पश्रम यानि पूरी भारत से पश्रम भारत की तरफ एक सड़क का निर्मान किया गया है जिसको पूर पश्रम गलियारे के तहर्ट जाना जाता है ये कहां से कहां तक बनाए गई है ये काफी इंपर्टेंट है और ये भी कुशन रिपीट हो चुके हैं तो पूर बंदर गुजरास से लेकर ये सिल्चर जो असाम के अंदर है वहां तक इसको बनाया गया है इसको एने सैवन के नाम से जाना जाता है चार हजार एक सो बारा पॉइंट बासट किलो या किस-किस से निकलती है ये तो ये सम से तो स्टार्ट होती है गुजरात तक जाती है तो ये आपके स्टेट पके हैं उसके अलावा पशिम बंगाल, बिहार, उतरप्रदेश, मद्रप्रदेश और राजिस्थान भी वो स्टेट है जिनके अंदर से निकलती है ने कोशन आ कि आदेशात्मक के निशेद्धात्मक क्या होते हैं जिनके अंदर अगर आप उनके पालना ना की जाए तो दुरुगटना का एक बहुत बड़ा कारण बन सकता है और अगर ऐसा नहीं मान कोई उस वक्ति को उसको फॉलो नहीं करता है उन रूल्स को तो उसके उपर कानूनी क कारेवाई की जा सकती है या सजा का प्रावदान है तो जो आदेशात्मक के निशेद्धात्मक सडक चिन जो होते हैं वो किसाकार के सामनेते होते हैं तो सामनेते ये गोला काराकरती के होते हैं और जैसा कि लिखा है उलंगन से दुरुगटना संभव होती है इस वज़े से सजा का प्रावधान इसके अंतरगत होता है सचे तक सड़क चेन सामने तक किस प्रकार के होते हैं? सचे तक जो चेन होते हैं वो आपके त्रकोडांकार होते हैं सामने तोर पर लाल किनारे इसके बनाए जाते हैं खत्रों की इसमें जानकारी दी जाते हैं लेकिन इसके अंदर ऐसा नहीं है, कि अगर कोई विक्तिज का ध्यान ना रखे, तो उसको सहजा का प्रावधान इसके अंतरगत नहीं आता है, ये केवल सचेत करने के लिए बनाएगा चिन है, इसी तरह हमारे जो सडक चिन है, वो सूसनात्मक, सचेतक और निशेत ध्यात्मक भी कहते हैं, सचेतक दूसरे होते हैं, और तीसरे होते हैं सूसनात्मक, जो सूसना देते हैं, वो सूसनात्मक, सचेतक जो किसी खत्रे के पृति बताते हैं, वो आपके सचेतक होते हैं, और जो खत्रे, जहां खत्रा निश्यत होता है, या फिर बहुत ज़्यादा परिशान यह होती है तो वहां आदिशात्मक्त चिन्नकाप्यों किया जाता है ताकि वहां पर रूल अगर फॉलो नहीं किया जाए तो आपको सजा का प्रावदान इसके इंतरगत होता है तो यह तीन प्रकार कें इसकी मैं आपको इसको डेटेल में डाल देता हूं क्योंकि यह डाइग ये आपके सब्द हुआ है। आधिशात्मक चिन हैं। जिनकी अगर अवग्य कि जाए और पालन ना किया जाए। तो इसकी वज़े से सजाका प्रावधान दिया जाता है। दूसरा आपके सचे तक चिन है, सचे तक सड़क चिन आगे जैसे कि दाहिनी और मोरना, बाई और मोर, तो अगर जैसे ये वो सचे तक चिन है जिनका पालन करने से दुरगट्टाओं से बचा जा सकता है, ये किवल सचेत करने के लिए दे जाते हैं, ये सामने तोर पर आप द सूचना देने के लिए बनाए जाते हैं, जैसे कि आगे हस्पिटल है, या आगे टेलिफॉन बूत है, या फिर आगे आपकी पार्किंग है, या आगे टैक्सी है, तो इस टाइप की चीजों के लिए यहाँ पर सूचना देने के लिए के बनाए जाते हैं, तो कोशन जो सब से ज़्यादा आते हैं आपके आदेशात्मक्चिन और सच्छेतात्मक्चिनों के द्वारा ज्यादता तौर पर आते हैं तो उनका आप द्यान रखेगा यह आप एक बार अच्छे से देख लीजिएगा दूसरे बाद हम बात करें तो नहीं जो हाइवेस के नाम है यह नए ज टेबिल को आप अपने साब से एक बार देख लीजिएगा तो यह आपका हाइवेस का जो कोशनिंग जो निकल सकती है वह नहीं के बाहर नहीं जाएंगे अपने शित रूप से रहिए और इसके आगे जो आपका जल परिवेंत अंत्र है और वायू परिवेंत अंत्र है उसक निर्मान में जो भारत में कितना लंबा अंत्रिक जल मार्ग में नौकायन किया जाता है तो कितना है ये 14500 किलोमीटर है कितना है 14500 किलोमीटर नेक क्योशन, भारत के कुल परिवहन में जल परिवहन की कितनी भागीदारी है, भारत में जो टोटल परिवहन होता है, उसमें जल परिवहन की कितनी भागीदारी है, तो आपका जल परिवहन मांत्र एक प्रिटिशत ही वहन कर पाता है, नेक क्योशन, जल मार्गों के निर्म पतनों को कितने प्रकार में वर्गीकरत किया गया है? तीन प्रकार से कौन-कौन से अध्योगिक, वानेजिक और विस्तरत अध्योगिक, वानेजिक और विस्तरत अवस्थिती के आध्यार पर पतनों को कितने प्रकार में वर्गीकरत किया गया है? तो कितने प्रकार में है? अंतरदेशिय पतन और बाहे पतन अंतरदेशिय पतन और बाहे पतन कारे कलापों के आधार पे पतनों को कितने प्रकार हैं? कारे कलापों के आधार पे अगर उनको वर्गी क्रतिया डिफ्रेंसिट किया जाए तो कितने प्रकार हैं उसके? तो यह आपके तेल पतन, आपको इनके नमसी पता चल रहा होगा कि यह किस काम आते हैं, मार्ग और फेरी पतन का उपयोग किस प्रकार के क्रिया कलाप के लिए किया जाता है तो मुझा फेरी पतन है उसमें क्या काम किया जाता है फेरी पतन जो होते हैं छोटी दूरियों को तैक करने में और डाक और यात्री सिवा ही तो उपयोग किया जाते हैं तो फेरी पतन का आपसे पहुंचा भी जा सकता है यह कुशन यह काफी important है उसको याद रखेगा छोटी की दूरियों का तेह करने में फेरी पतन का यूज़ किया जाता है और यातुरिवा की लिए अगर आपको नम लेना है यह प्राइवर्टी पे देना है को बैब chunky आं पर फॉप्योक किस प्रकार की क्रिया क्लाप कि ले किया जाता है लिए को टाइब का पतन है वसंे किस प्रकार का काम किया जाता है तो निर्यात या एककत्रण ही थो वस्तों के संग्रहन के लिए अपर यहांपर क्या होता है य दोक-market में कोई चीज पेसे थे, कांडला बंदर्गाँ आपको पता है, काफि इंप्तांट है, राईस्तान चांङ कांडला अंडर्गा का ना है? क्ञानि यह सब हैं किन राजियों के तर्ट परिस्तित है तो तीनों इक पूर्द में अरब सागर में इस्तित ज्यायन वैंब यह तीनों के तीनों आरब सागर के अंदर इस्थित हैं और एक किस राज्य के निकट है महारास्ट के निकट JLN है करनाटा के निकट New mangalore है और केरल कोची केरल के निकट कोची बंदर्गा है तो आपको यहाध रहेंगे नहयक वश्चन देखें गोवा में इस्थित मर्मूं गोवा बंदर्गा किस नदी से संब्द है न बुक्स में हमारे इसमें इसमें उसमें 12 बंदर्गा दी गए और कुछ टाइम पहले उसकी संक्या तेरे हुई थी और 14 सब्सक्राइब लेकिन आपको यह question नहीं पूछा जाएगा, important नहीं रखता है, क्योंकि यह divided change हो रहा है, इस वज़े से, तो इस type यह question आपको नहीं पूछे जाएगे, तो लेकिन मर्मूगोवा है, यह बहुत latest है, तो इस चीज को आप याद रखेगा, कि मर्मूगोवा जो बंदरगा है, व वो कौन चाह है, तो हम बहुत अच्छे से जानते है, JLN, है न, जवार लाल नहरू जो एरपोर्ट है, सरपोर्ट है आपका, वो आपका सबसे बड़ा कंप्टराइज बंदरगा है, आज की टाइम में, ओके, next question, नहावा सेवा पोर्ट, जिसको आप JLN भी बोल रहे हो, जवार लाल नहरू पोर्ट, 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 जवार लाल नहरू पोर्ट को JLN भी बोलते हैं सरट में, और इसी का नाम है नहावा सेवा प यह कुश्चन अभी हाली किसी एक्जाम में आया था तो इस चीज को आपको याद अखना है इस टैप की कुश्चन से आपको repeat होते हैं ने कुश्चन एन्नोर पोर्ट कहां इस्तित है एन्नोर पोर्ट जो है वो कहां पे है तो एन्नोर पोर्ट जो है आपका कौरबंदल तण में है ठीक है आञे कुश्चन सबसे पुराना बंदरगाह कॉन सा है थो यह आपका चैन्नेज पोर्ट या मदराश पोर्टबी इसको लोग बोलते हैं बाकि आज कल इसको चेनरी पोर्ड के नाम से जाना जाता है, लेकिन मदास पोर्ड के नाम से भी इसको जाना जाता है, तो इसमें से कोई भी नाम आए, तो आपको क्या लिखना है, भारत का जो सबसे पुराना बंदरगा है, वो कौन सा है, चेनरी पोर्ड, नेक क्रेशन, इतने भी बंदरगाओं के बार हम बात करें ही, सारे की सारे major ports हैं, ओके, next question, विसाका पत्नम port, हल्दिया port और पारादी पोर्ट कहां पर इस्तित हैं, तो यह आपके बंगाल की खाड़ी में हैं यह सारे, एक बात तो यह, यह सारे की सारे कहां पर हैं, बंगाल की खाड़ी मे और दूसरा, आंद्रप्रदेश के पास में विसाका पत्नम हैं, उसी तरह हल्दिया जो है, वो कोलकता में हैं, और पारादी port कहां पर, ओरिचिया के तड़ पर इस्तित हैं, ठीक है, next question, किस port को भारत का 13 मुख्य बंदरगा गोसित किया गया है, यानि 13 major port, 13th major port, आपकी RBC से में 12 ही लिखा हैं, लेकिन ये किस के बारे में पूच रहा है, 13 बंदरगा के बारे में पूच रहा है, 13 बंदरगा कौन सा है, इसलिए मैं आपको बताता हूं, एक जून 2010 को port बलेर बंदरगा अंडवान निकोबार दीप समूपर जो इस्तित है, उसको इन्होंने 13 मुख से संब्द है, तो ये आपको उत्तर जक्षिन जाए भारत, रूस और इरान, इन तीनों को जो और में यूज किया गया है, और 12 सितंबर 2000 में सैंट पीट्सपर के एक सम्मेलर में इसकी कोश्टना हुई थी, ठीक है, तो ये इंटरनेशनल मैटर है, तो इस चीज को आपको से याद रखना है, उत्तर जक्षिन जलीय पट है, उतक जो जलिय पत है, वो किंदे से संब्द है भारत, रूस और इरान से, ठीक है, ने क्वूशन, सागर माला परियोजना 2015 में ति, उसका मुख्य उद्दिश क्या है, तो उसका मुख्य उद्दिश है, बन्दर गाउं का सब्सक्राइब करने के लिए इस पर्यूजना का स्टार्टिंग की गई है 2015 में तो यह सागरमाला पर्यूजना के से संब्दित है बंदर का विकास से संब्दित है इस चीज़ को आपको याद रखना है नेक कोशन देखी है भारत सरकार दौरा कौन से 6 मेगा पोर्ट बनाने की उजना बनाई गई है ते शागरदीप जो पश्रिमबंगाल में बनने की बात है पारादीप बाहरी हारबर पारादीप जो बाहरी हारबर है ओडिशा में बनानी किया है सिर्ख जी आपका तमिल लाडो में इनायम तमिल लाडो में बेली केरी तमिल लाडो में और वदावन भी तमिल लाडो में यानि इसमें से चार जो हैं, वो केवल तमिलाडों में हैं, एक औरिशा के अंदर है और एक प्रिशिम बंगाल के अंदर है ठीक है? तो यह आपको याद रहेंगे, इसी के साथ आपका यह वीडियो समाप्त होता है इस वीडियो का है, यह लास्ट कोश्टन और इसके साथ एक टेविल और जो इंपोर्टेट है, वो हम और देख लेते हैं इसमें राश्टे जलमार्ग हैं, जलमार्ग नमबर एक, दो, तीन, चार, पाँच और छे इसमें इनका प्रारणब की स्थाल है, जैसे कि जलमार्ग जो राश्टे जलमार्ग एक है, वो इलाबाद से स्टार्ट होता है और समापन का हैं हल्दिया तक, यह लाबाद से हल्दिया तक है कुलमबाई इसकी 1620 किलोमेटर है, मुख्य मार्ग छेतर में जो आते हैं, पटना आता है इसके रस्ते में, और फरक्का भी आता है संबंदित जल स्रौत कौन जा है, गंगा, भागी रहती और हुगली नदिया हैं, जिनके आधार पे बनाएं इसी तरीके से ही जो हमारे पास 6 राष्ट्री जल मारग हैं, उनके बारे में मैंने यहाँ पर डेटिल दी है, इस टेबिल को आप अच्छे से याद कर लीजेगा, क्योंकि इन से अलग अलग तरीके से कोशन उट कर आते हैं, जो मैंने इस पर कोशन नहीं बनाए हैं, डिरे जो की हमारे परिवहन सिस्टम का काफी एहम हिस्सा है, तो चलіш बिनादेरी के स्टार्ट करते हैं, भारत में वायुयान का प्रारम कब हुआ था, तो यह आपने इपोर्टेंट है, 1911од में हुआ था, इलाबहाज से नयनी के मद्द傑 चलाई गई थी और 10 km की इसमी मात्र र किलो मिटर थी ठीक है फार रात में वायू आन उन्सो ग्यारे स्विम चलाए गया नेक कोशन इंडियन एरलाइन्स में सम्मलित 1947 में कौन सी चार कंपनी वायू परिवयन हितु बनाई गई थी जब इंडियन एरलाइन्स का जब हम इतियास पढ़ते हैं तो 1947 में चार कंपनीया बनाई गई थी वाय परिवयन के नतरर रज़ा तो कौन-कौन सी थी वो तो यह अपटेटी एंडियन नेशनल एरवेस, टाटा सन्स लिमिटेज एय स्ररविशेज उफ इंडिया और डकफान एयरवेस चार कंपनीया कौन-कौन सी थी इंडियन नेशनल एयरवेस नुसरी थ सम्दित 1947 में देखा आपने चार कंपनीयां बनी फिर 1951 में फिर बनी तो 1951 जो चार कंपनीयां थी वह कौन-कौन से थी भारत एयरवेज हिमालेंट, Aviation Limited, Airways India और Kalinga Airlines ये चारों कम्पडियां 1951 वे वनी थी इंडियान एरलाइन का राष्ट्री करन कब किया गया यह कुश्चन आपके रीट के साथ से बहुत इंपोर्टेंट है इंडियान एरलाइन का जो राष्ट्री करन हुआ था या निश्ट्री करन हुआ था वो कब हुआ था 1953 में हुआ था और ये कुश्चन रिपीट हो सकता है क्योंकि ये कुश्चन कई बार आ चुका है तेखे, 1953 में इसका nationalization या राष्ट्रे करण हुआ था, नेक कुशन, Indian Airlines का राष्ट्रे करण करके कौन से दो निगम इस्थापित किये गए, Indian Airlines का जब राष्ट्रे करण हुआ, nationalization हुआ, तो दो निगम स्थापित किये गए, वो कौन से थे, तो आपके दो निगम थे, Air India Limited और इंडिया एरलाइन्स प्राइरम के गई यह भी कुछ लिया जाता है कौन से देश के लिए प्राइरम के गई तो आठ जून लिए फ्राइल है क्या जाता है तो इसमें सबसे बड़ी सर्म कॉन सी है इंडियन एर लाइन से जिसका है एड आफिस डिली में है और यह हमारी घरे लू वायू परिवयन उपलब्द कराने वाली सबसे बड़ी वायू अं कंपनी भी है इसके आप से फुल फॉर्म भी पूछी जा सकती है तो आपको याद अखना है National Aviation Company of India Limited की गठन कब किया हुआ गठन कब किया गया था इसका 24 अगस 2007 में इसका गठन किया गया था और कैसे किया गया था इंडियन एरलाइन जो है और एर इंडिया इन दोनों को विले करके इस कंपनी को बनाया गया था National Aviation Company of India Limited जो थी वो इंडियन एरलाइन और एर इंडिया के विले से बनी थी 24 अगस 2007 ओके नेक क्योच्चन भारतिय विमान पतनम प्राधी करन का गठन कब किया गया भारतिय विमान पतनम प्राधी करन का गठन कब किया गया था तो यह आपका एक अप्रेल 1904 में इस्वी में किया गया था हवाई एटों वे नागरिक टर्मिनलों का प्रबंधन का इसका मुख्य कार्य है इसका में वर्क क्या है हवाई एटे जो भी है उनका और जो नागरिक टर्मिनल्स हैं उन सबका प्रबंधन यानि अद्मिस्टिशन यह देखता है नेक क्वेशन देखें Airport Authority of India द्वारा कितनी विमान पतनों का प्रबंधन किया जाता है सेनेक संचार्ट सेवा है उपलबद हो सकें इस चीज के लिए उतरदा यहोता है ड़े क्वेशन देखें दुर्गमु इंज क्वेशन नहीं पहुंचा जाएट है वहां पर यह कंपनिया में मतबद करती है तो दुर्गम इस्थानों तक सिवा प्रदाता कंपणी कौन सी हवाई कंपणी है तो हम में पता है पावन हंस हेलिकॉप्टर लिमिटेड है और यह जो इस्थापित हुई थी तो यह आपके उननी सो पिच्चासिं में इस्थापित हुई थी यह काफी इंपोर्टेंट है दे भी इसी बात और करेंगे डेकिन जैसे सट्पती सिवाजी अंतराष्टी हवाई अध्ड़ा है आपका कोचिन अंतराष्टी हवाई आपका तो इसको आप देखिएगा मैं कोश्चन देखें पाइप लाइन के बारे में हम बात कर रहे हैं तो पाइपलाइन परिभयन के परिभयन होता है कि इसमें क्या होई कि पाइपलाइन डाल दी जाती है मैंने starting जब हम करते हैं तो का pipeline डालने में बहुत पैसा लगता है देकिन बाद में इसमें जो परव्यपन का साधन है चीजों को transportation सिस्टम होता है बहुत सस्ता हो जाता है क्वाइप से किस चीज तो यह इस काम के लिए आता है यहां प्राइफिक रत को इला और लोहै अब जैसी चीजों को नि द्रवी राजिस्थान से कच्चे तेल हेतु पाइपलाइन कहां कहां से निकलती है। तो यह आपकी सलाया, कोईली, मत्रा, पानी पत और जालंदर से निकलती है। ने कुर्शन देखें, असम के तेल छेत्रों से, असम के जो ऊपरी तेल छेत्र हैं, उनकी बात यहां की जा रही है, तो इसमें जो असम के तेल छेत्र की जो pipeline है, देखो मैं इसमें कुछ समझा देता हूं आपको, यह कुर्शन बहुत जादा deeply नहीं आते हैं, लेकिन थोड़ बढ़ेंगी, definitely, तो असम जो हम अब बुक्स में पढ़ रहे हैं, उससे काफी आगे उसकी progress हो चुकी है, जब असम के तेल छेत्र की हम गुआर्टी से सुली गुड़ी पढ़ रहे हैं, हमारी RBSC की बुक में, जबकि वो fourth phase में जा चुकी है, और यह केवल first phase का matter है, ठीक है लेकिन हमें RBSC की बुक से ही देखना है, हमें ज़्यादा नहीं देखना है, तो असम के तेल छेत्रों से गुआर्टी से सिली गुड़ी, जो इसकी main line है, ठीक है, यह गुआर्टी बरौनी वे इलावाद के रास्ते कानपुर तक जाने वाली pipeline है, जो कितनी साखाओं में व दाल दिया है इसमें, देख लिए आ, दो साखा हैं इसकी, बरौनी से राजवंद तक है और दूसरी राजवंद से मौरी गुराम तक है, ठीक है, दो साखा कौन-कौन सी है, बरौनी से राजवंद तक और राजवंद से मौरी गुराम तक, लेकिन जब असम के तेल छेत्रो यह important है आपके लिए, काफी important है, question इसमें से काफी ज़्यादा संभावना आने की, अन्ता विद्धु सेयंत्र वे सवाई मादोपूर, राजिस्थान में है यह, तो को gas आपूर्ती की जाती है, pipeline की द्वारा, तो किस gas pipeline की द्वारा यह किया जाता है, वो इसमें पूछा गया ह तो अन्ता विद्धु सेयंत्र वे सवाई मादोपूर, राजिस्थान को gas आपूर्ती किस gas pipeline द्वारा की जाती है, तो आप इसका नाम बताएं, यह हजीरा से बीजापूर होते हुए, जगदीशपूर तक जाने वाली pipeline है, और इसको सौर्ट में बोलते हैं, HBJ, H यानी बीजापूर और जगदीशपूर, ठीक है, हजीरा जो गुजरात से है, बीजापूर और जगदीशपूर योपी में है, तक जाने वाली जो pipeline है, जो गेल जा है, अपकी company, उसके द्वारा ये बचाई रही है, तो आपने देखा, अन्ता विद्धु सेयंत्र वे सवाई राज्थान को गैस अपूरती जो की जाती है, गेल के द्वारा की जाती है, और हजीरा, बीजापूर और जगदीशपूर तक जाने वाली एक pipeline है, जिसको HPJ gas sort में कहा जाता है, नेक क्वेशन देखे, जामनगर जो गुजरात में है, जामनगर गुजरात से लोनी, जो यू जामीर और जैपूर के अंदर ही काफी importance रखती है, तीसरा है हरियाना और चौथा दिली और उतरपदेश पांच्वा, ठीक है, गुजरात से लेकर ये कहां जाती है, गुजरात से यूपी के अंदर जाती है, गुजरात आपका first state हो गया, यूपी आपका last हो गया, और सलाया से जालंधर तक जाने वाली कच्छा तेलापूर्ती करने वाली pipeline राइसान के किस जिले से सम्मद्ध है, तो कोटा, ये question मैं आपके पहले भी पूच चुका हूँ, लेकिन घुमा कर दूसरे तरीके से पूचा गया था यही question, तो सलाया से जालंधर तक जाने वाली कच पैपलाइन है, वो आपको याद होनी ही चाहिए, कम से कम मुझके बारे में थोड़ी जानकरी होनी ही चाहिए, ये जो है आपके 10th level तक ये नहीं है, लेकिन फिर भी आपको ये देखना है, दोबारी से उदैपूर जाने वाली जो pipeline है, वो किस पदार्थ के परिवहन से सम् दोबारी से उदैपूर जाने वाली pipeline सीशा और जस्ता के परिवहन से सम्बत है, में question देखें, मंगला जो कवास बाड़मेट से है, सलाया भोगर चामनगर जाने वाली जो pipeline है, pipeline की राइस्थान में कितनी लंबाई है, ये जो pipeline निकल रही है, इसमें राइस्थान के अंदर किती लंबाई में फैली हुई है, वो हमें देखना है, तो ये आपको पता होना चाहिए, 174 km है, और टोटल pipeline की लंबाई कितनी है, तो वो 670 km है, टोटल लंबाई 670 km, राइस्थान के अंदर इसकी लंबाई 154 km, मंगला से सलाया जाती है, और ये कहां से जा रही है, मंगल अंतर देश ये बंदरगाह का नर्मानी की योजना है, ये योजना काफी important है, क्योंकि ये हमारे राइस्थान के डिस्टिक को जोड़ती है, तो भारसरकार द्वारा राइस्थान के किस जिले को मौरी क्रिक को एक चैनल से जोड़कर अंतर देश ये बंदरगाह बनाने का कि यूजना बनाई गई है, तो ये कौन सा है, ये आपका जालाओर है, जहां से इसको connect किया जाने की बात की गई है, अंतर देश ये बंदरगाह यहां बनाने की बात की गई है, ठीक है, बचो हम बात कर रहे थे class 10 के chapter number 13 में, और हमने अभी तक पढ़ा आपका roadways, waterways, airways, pipelines, और आज हम बात करेंगे railway के बारे में, तो रायस्तान में जो प्रिथम railway कहां से कहां तक चलाए गई, पहला question आपके सामने यह है, 68 question हमारे हो चुके है, 69 question, तो चली बिना दिरी के start करते हैं, आपने पता होगा, प्रिथम rail कहां से कहां तक चलाए गई थी रायस्तान में, आ तो उत्तर पश्यमी जो रेलवे जॉन है उसके अंतरगत कितने मंडल समय लेते हैं तो उत्तर पश्यमी जो जॉन है उसमें जैपुर, अजमेर, बिकानेर और जोथपुर ये चार मंडल समय लेते हैं जैपर मंडल, अर्जमीर मंडल, भीकानेर मंडल और जोथपूर मंडल ठीक है? एक क्वेशन देखें राहिस्थान का पांचवा मंडल किस रेलवे जौन के अंतरगत आता है? राहिस्थान का जो पांचवा मंडल है वो किस रेलवे जौन के अंतरगत आता है? तो आपका ये जो पांचवों मंदल है वो पश्चिम मध्य रेल्वे जॉन के अंदर गत आता है जिसका है इड़ एश का एज जवल फूर के अंदर, तो ठीकैळ पश्चिम मध्य रेल्वे जॉन जो जवल फूर के अंदर गत आता है, ने question देखें, रेल मार्गों की कि आधार पर भारत के पिर्थम तीन राज्य कौन से हैं सबसे ज़्यादा लंबाई कि सिच्छेत में हैं पिर्थम उत्तर प्रदेश में अदर हैं दूसरा आपका राजिस्थान है और तीसरा महराष्ट यह तीन आपको क्रम से याद रखने हैं ने कोईशन, राइस्थान में पिर्थम रेल बस सेवा का प्रारम की गई थी, तो यह आपकी 2 अक्टोबर 1994 में की गई थी, मेर्टा रोर से मेर्टा सिटी के लिए, ठीक है, कहां से कहां तक, मेर्टा रोर से मेर्टा सिटी के लिए, जो की नागौर में है, और 2 अक्टोबर 1994 म को यह के गई थी नहुटिशन देखिए राइस्थान में जैपूर मेट्रो का प्राइड्रा कब किया गया था तो यह को किया नहीं कोशन देखिए isya में इस्थान में मीटररा सबसे बड़ा रेलवे यार्ड कहां इस्थित है यह आपका फुलेरा जंशन है कौन्शा पुलेरा जंशन um year का सबसे बड़ा railway yard यहां पर है , ने कोईशन देखे, भारत का सबसे बड़ा railway model कक्च कहाँ इस्तित है toda यह आपकी ओदयपूर में है, इसलिए यह काफी important कि राज्थान के ध मातनाग से, और 1965 से प्रिष्षण के प्रिकेंटर के तोर पर जन जाता है और यह उद्रापूर में ने कुछoryक्ज है घ्राइफ विए तर खराय का եारेकस्परेस कहां से कहां तक चलाइः जाती है? तो इन दोनों को जो जोडने वाली है वो थार एक्षपरेस है, तो बार्ड मेर के मुनाबाव से पाकिस्तान में खोकरा पार तक ये जाती है, थार एक्षपरेस, ओके, जैक कुशन देखें, राजिस्तान में चलाई गई परिथम अंतियोदय ट्रेन कहां से कहां तक चलाई ग विलासपुर तक 13 जुलाई 2008 रहे हैं नेक क्यूशन देखिए भारत में रेल परिवैन सरप्रतम कप प्रारम हुआ तो 16 अपरेल 1853 को प्रारम हुआ था और मुंबाई से थाने के बीच में चली थी ये और 33.181 किलोमीटर का ये रूट था तीक है ये रास्ता कितना लंबा था 33.181 किलोमीटर था मुंबाई से थाने के बीच में चली थी 16 अपरेल 1853 में चली थी ये भारत में रेल परिवैन की सरप्रतम थी और जब राजथान की बात की थी तो हमें पता है आगरास से बांदी कुई के बीच में चली थी और जब भारत की बात आती है तो मुंबाई से थाने के बीच पे चली थी, ओके, नेक कोशन देखें, भारत का प्रतम रेलवे मंत्री कौन था, भारत का जो प्रतम रेलवे मंत्री थे, वो कौन था, तो वो जान मता ही थे, जान मता ही जो थे, भारत का प्रतम रेलवे मंत्री थे, नेक कोशन, भारत में कितने रेलवे जान म वरगी करत किया गया है तो यह आपके टोटल 18 जॉन है इसकी टेबिल में ने लास्ट में के देदी है वीडियो के तो आप जरूर देखिए गाउसको 18 जॉन कौन से है इसमें जो जॉन है उनके बीच में बस दो ही चीज आपको देखनी है कि कितने जॉन है और उनके मुख्या कौन हो आपको इतना सा ही याद रखना है और तोटल जॉन के तने 18 जॉन है राइस्थान के बारे में ये आपको पता है कौन saat मढ़न किसम जॉन में है याद को याद रखना है ने है ने कुश्ण देखिए प्रतम यात्तरी गाड़ी कब चलाई गई थी ये पंद्दरा族 12 1854 को चलाई गई थी हावडा से हूगली स्टेशन के मद्द है 15 अगस 1854 में हावडा से हूगली स्टेशन के मद्द है यह प्रिथम यात्री गाड़ी चलाई गई थी नेक क्वेशन देखें, देश में सबसे लंबी दूरी तै करने वाली रेलगाडी कौन सी है? देश में जो सबसे लंबी दूरी तै करने वाली रेलगाडी है वो कौन सी है? तो यह आपका विवेक एक्सप्रेस के नम से है, जो डिब्रूगर से कन्या कुमारी तक जाती है, या दूसरी सबसे लंबी दूरी तैक करने वाली रेल गाड़ी कौनची है? दूसरी जो सबसे लंबी दूरी तैक करती है वो कौनची रेल गाड़ी है? हुआ है हिमसागर एक्सप्रेस जो जम्मोवती से कन्या कुमारी तक जाती है जम्मोवती से कन्या कुमारी तक जाती है और य की जो पहली semi high speed train थी, वो कब और कहां चलाए गई थी, यह 5 April 2016 से नई दिल्ली से आगरा के लिए चलाए गई थी, 5 April 2016 में नई दिल्ली से आगरा के लिए चलाए गई, 160 km प्रति घंटी की speed थी, या फिर miles के अंदर अगर देखा जाए तो 99 miles per hour थी, यानि नियान में मिल प्रति गेज, meter gauge यह questions काफी important हैं क्योंकि यह questions repeat होते हैं और यह बार-बार repeat हो रहे हैं तो यह चीजिए आपको रट लेनी है, definitely आने की पूरी-पूरी संभावना रहती है, तो broad gauge जिसको बड़ी line भी कहा जाता है, उसके बीच में difference क्या है, उसमें rail की पट्रियां होती है, उसके ब broad gauge यानि बड़ी जो line यह होती है railway की, उनकी पट्रियों के बीच में जो दूरी होती है, वो 1.660 meter की रखी जाती है, ओके, next question देखें, meter gauge जो होती है, meter gauge में rail की पट्रियों की दूरी कितनी होती है, meter gauge, broad gauge बड़ी है, meter gauge, middle range वाली gauge है, तो इनके पट्रियों की बीच में दू narrow gauge, narrow gauge सबसे चोटी वाली line है, तो चोटी वाली line में rail की पट्रियों के बीच में दूरी कितनी होती है, यहाँ पर दो तरह की दूरी हैं देखने को मिलती है, एक तो 0.762 meter होता है, और 1.610 meter देखी जाती है, तो इसमें दो प्रकार की दूरियों रखी जाती है, 0.762 meter या फ सामिल भारत का सबसी उचा railway station कौन सा है, तो कौन सा है यह, हम जानते हैं, दार्जेंग हेमाल लेन railway में आता है, उपनाम इसको toy train पा जाता है, न्यू जलपाई गोडी से दार्जेलिंग के बीच में रास्ता जाता है, और 80 km यह लंबा है, तो यह दार्जेलिंग station जो है, व यूनेसको की सुची में जिसे सामिल किया गया था, जिसको हम बोरी बंदर या विक्टोरिया के नाम से भी जानते हैं, तो वो कौन सा railway terminal है, यह आपका छत्रपती सिवाजी terminal है, छत्रपती सिवाजी terminal काफी important है, यह आपको याद होना चाहिए, ठीक है, नेक question देखें, यू यूनेसको की सुची में सामिल छेत रहें, तो इस चीद का याद रखना होगा आपको, यूनेसको सुची में सामिल railway terminal कन्नूर से उदग मंडलम, जो उटी भी कहते हैं, जिसको, तक 46 km को किस नाम से जाना जाता है, इसमें जो terminal है, 46 km का है, और इसको किस नाम से जाना जाता ह तो यह आपको नील गरी mountain railway आ जाता है, क्या का जाता है इसको, नील गरी mountain railway, नाम से जाना जाता है बारत का एक मात्र ऐसा राज्जी长 जो रेल से नहीं जुड़ा है भारत में जित्ते भी राज्जे आओ किसी तऱ किसी तरह किसी रेल्वे से जुड़े। लेकि भारक का एक ऐसा मांत्र राज्य है जो रेल के नहीं जूड़ा है, वो आपका सिक्किम है, ओके सिक्किम ही एक मांत्र ऐसा राज्य है जो किसी भी प्रकार की रेल सेवा से नहीं जूड़ा है अभी तरू रेल्वेय पुल कहां किनाव पुल है और जहों उत्पादा निकायां उन्हेयां निकाया है श्वकर सामीन में निद्थे 510 banned पंशेह नेक्स्ट नेक्स्ट आपको मुख्य रेल विजो उत्पादा निकाया है उसके जहां रेलवे के काम होते हैं, यह आपकी जिस पॉल इंफर्मिशन डाले गए हैं, इसमें अगर आपके पास टाइम है तो आप इसको याद कीजिएगा, नहीं आपके लिए ज्यादा इंपोर्टेंस नहीं रखते हैं, कपूर थला है, उसमें रेल के डिप्यों का निर्मान होता है, मुझफर नगर में यात्री के कोच बनते हैं, यात्री कोचों की मरमत की जाती है, यहाँ पर क्या होता है, मरमत की जाती है, इसी तरह एसिया का जो सबसे पूराना रेल वरक्शॉप है, वो कौन सा है, जमालपूर में है, जो 1862 में खोला गया था, ग्वालियर के अंदर या इनने ही सावारी डिब्बे का निर्मान जो पैरामबूर में होता है, डीजल विद लोकोमेटिव इंजन का निर्मान तिरू चुन्नापली में किया जाता है, यह कुछ प्रडक्शन होच है, यहाँ उत्पादा निकाईया है, रेलवे की मुक्चे है, इसी कि नेक्स जब हम देखने हैं, तो यह 18 वो जौन है, जो जिसमें हमारे भारत के जो रेलवे डिपार्टमेंट है, उसने 18 जौन में विवक्त किया इसको, और यह कौन-कौन जैसे उत्तर रेलवे है, और इसका मुकालिका आए दिल्ली में है, उत्तर मद्ध्य रेलवे है, यह इलाबाद में ह मद्ध्य रेलवे मुंबई सेंटल में है, जक्षिनी पर्षिम रेलवे हुबली, उत्तर पर्षिमी रेलवे जैपुर में है, यह कुछ जो राइस्तान से जब मत देते हैं, वो आपको डेफिनेटली देखने है, तो जक्षिन मद्ध्य रेलवे सिकंद्राबाद, पूर मद कोलकता में हैं, इसका हैड अफिस कोलकता में ही है, दक्षिन तर्टी रेलवे विसाका पर्टन में, तो इस तरह यह टोटल अठारा जौन हैं जहां पर और उनके साथ में उनके मुख्याले भी दिये हुए हैं, तो बच्चों इसी के साथ आपके टैंथ क्लास की जा रहे हैं, हम केवल और केवल टैंथ पढ़ रहे हैं, टैंथ से एक सब्द फालतों नहीं दिया गया है, तो बिलना टैंशन के आप इनको याद करिए और अच्छे नमबर लाइए, बेस्ट आफ लग बच्चों, थैंक यू, मिलते हैं नेक्ट वीडियो में